नवस्कार दोस्तों तो चलिए अब लोग बात कर रहे थे NCEIT बुक्स के बारे में और याद रखें कक्छा चटवी से लेकर वैसे तो आपको कक्छा बारवी तक की सभी बुक्स पढ़ ले अगर आप से विल सर्विस की तयारी कर रहे हैं या पर किसी स्टेट PCS की तयारी कर तो बहतर है आपके कि कक्छा चटवी से कक्छा बारवी तक की बढ़ ले और फिर अगर आपके पास टाइम नहीं है तो कक्छा नौवी से बारवी तक की तो आपको बुक्स पढ़ नहीं है और बहतर रहेगा कक्छा चटवी से पढ़ ले क्योंकि आपका पता होना चाहिए कि कच्छा चटवी से आठ तक की जो भी वुक्स हैं बहुत ही सब्दों में लिखी गई हैं वैसे तो आपकी सभी वुक्स सब्दों में लिखी गई हैं आपको किसी की मदद की जरूर नहीं पढ़ेगी अगर इन्हें पढ़ रहे हैं एक कहानी का रोप देकर समझाया गया आठ भी तक की आप एक सब्दा में खतम कर सकते हैं आराम से अगर आप अच्छे से मन लगा कर बैठ जाएं तो आराम से खतम कर सकते हैं तो अभी तक हम बताएं कि आपको जो जरूरी है वुक्स वो सभी टेलिग्राम पर डाल दिए हैं और एक बात कि हम लोगोंने कच्छा चटवी से लकर कच्छा नौवी तक की सभी वुक्स कंप्लेट कर चुके हैं कच्छा दस की दो बुक्स कंप्लेट कर चुके हैं लोगतांतरिक राजनीती सेकंड और समकालीन भारत सेकंड के नाम से जो बुक्स हैं इन दो वो कबर कर चुके हैं यह तीसरी बुक्स है हमारी इसके बाद दो books और बश्चती हैं तो आज हम बात करेंगे आर्थिक विकास की समझ ये आपकी अर्थविवस्ता यानि की economist की book ये कप्चा 10B की और जैसे ही आप लोग खरीदेंगे या कहीं से आप लोग डाउनलोड करेंगे तो उसके book page पर, man page पर आर्थिक विकास की समझ लिखा रहेगा और कप्चा 10B के लिए सामाज ये विज्ञान की पाट पोस्तक इस तरह से friend रहेगा ठीक है शुरू मैं ही याद रखी या आप लोग पढ़ लीजे पीडिया डाल दिये हैं वही तो अच्छे से डाउनलोड करके यहाँ आपको पढ़ने लाखियों है कुछ सिख चक है तो कुछ परिचाय परिचात्मत बातें या फुस्तक भारती अर्द्वश्ता की विकास पिक्रिया के सली के तुरूप से परचे कराती है अर्थ सास्ति से मैं हम पराथ विकास को बस दूँँ उसे वाँ के उत्पातर या फिर वोगताओं की रूम में लोगों के आर्थिक जीवन में परिवतन की विक्रिया के रूम में देखते हैं कभी-कभी विकास का अध्यन मुक्ता एक परिघटना के रूम में किया जाता है जिसे केवल आधुनी कुद्धों की सब्विता की सम्विद्धी के साथ महत प्राप्त होता है इसलिए किया गया है किया जाता है क्योंकि किसी देश का विकास यानि कि अलप विकास या अकसर योद्धों विजयों के पेड़ाम पर एवं एक देश द्वारा दूसरे देश के ओपनेवेसी कर्ण सोशन पर निर्वात रहा है परन्तु इस कुछ तक में हम वाहे कारकों पर बल नहीं दिया है हमने विकास पिक्रिया के लंबे परिदेश को लिया है इस पिक्रिया को किसी वाहे कारकों के हस्तचे या उसके वादित होने से पहले आरम हो चुका है विकास के पिक्रिया ऐसी बादाओं के बाद भी पुनाहा आरंब हो सकती है और पराधिमता की समापती के बाद सुतंत रोप से जारी रह सकती है अपने देश बहारत का विकास इसी पिक्रिया द्वारा हुआ है एक बात आप लोग भुमेसा याद रखिए मुझे नहीं लगता है कि किसी पर्टिकुलर समूर के लिए आपकी अर्ध दास्त की बुक्स बनाई गए है जैसे देखिया आप लोग राजनीती की कोई भी बुक्स है तो वो किसी ऐसा नहीं लिखा गया है कहीं आपको जो भी टेक्स बुक भी है आपकी आगे एसी कहीं भी आपको नहीं लिखा गया होगा कि ए आजियस या फिर सिविल सर्विस की या फिर इस्टेट पीसीएस की जो तैयारी करें उनी के लिए के वल बुक्त है मैं तो कहता हूं भारत में जो भी रह रहा है उसे अपना भोगोले की स्तिती जानी चाहिए पॉलिटीकल यानि की राजनीती की स्तिती जानी चाहिए अर्थविस्था की राजनीती जानी चाहिए अर्थविस्था का एक और फायदा है आपको कि आप अपनी देनिक जिन्दगी जो भी रहती है किसी भी चेत्र में आप वेहित्तर जो भी काम कर रहे होगे उसे बहतर ढंग से कर पाएगे अगर आप ज़र्विवस्था को समझ गई तो समझ रहे हैं इस पुष्टक में सरपिथम देश की विकास की सुरुवाद को अर्द्वरस्था की तीन चेत्रों, किर्सी, वीनिरबाड और सेवा की उधाई की रूम में देखते हैं, हमने आर्थिक विकास को पितक रूप से रूम में नहीं, बलकि मानव विकास की सामान रवधरना, जिसमें स्वास्क, सिछा, लोगों की जीवन की, गुर्वत्ता को व् देख की तरक्कित हैं यह आनि कि देख की विकासदर को बढ़ाना है, उस देख में रहने वाले लोगों की जिन्दिगी को सुधारना है, तो आपको तीन काम करना होगे, इस सबसे आधार इसकम में किसी भी अर्थिभस्था की आप फिर किसी भी देख के आंगे बढ़ने की सिक्षा, स्वास्त और लोगों को बहतर मतलब रोजगार मिन जाए आप सोची अगर आप कोई आप हैं जैसे आपको लेगे लिए और किसी बस्ती में रहने वाले गरीब बच्चे को जो पढ़ने हैं लायक नहीं है इस्तिती में उसके घरवाले पढ़ा नहीं सकते हैं आप भी आईप इसकूल में पढ़ते हैं आगे आप लोग कंप्यूटर इंजीनियर या फिर किसी भी तरह से आप लोग डिगरी ले लेते हैं तो आप मालूँ चलेगा कि आप डेड़ से दूलाक रोपी महीने का वा रहे हैं और वो लड़का जिसे सिक्षा नहीं दी गई है वो किसी के यहां 2-3,000 रुपी, 4-5,000 बहुत से बहुत 10-15,000 रुपी कमा रहा होगा तो इसमें आपको फरक पता चला है क्योंकि आपको सिक्षा दे गई है स्वास्त की वेवस्था रही है इसलिए आप आमे बढ़ गए है और उसे यह सुविधाय नहीं दी गई है लेकिन आपने देखा है कि किस तरह से पूरी तरह से एकता से कह सकते हैं कि बरभाद हो जाता है कोई परमाडू अबला जिरता है आपने सुना होगा बोपाल गैस ट्राक्ती 1984 में हुई आपके मदव देश में उसमें आपने देखा है कि अभी तक उसका प्रभाव दीखा जाता है तो आप समझे कि छोटी सी इत्राफदी थी एक्यस की, और उहां देखिए परमाडू बंग गिराये गया था, तो आप समझ सकते हैं कि इस्तिती क्या बन गई होगी, फिर भी आते हैं कि जामान बिक्सित देशों की साड़ी में जा खड़ा हुआ है, तो कुछ तो काम है, अभ बारे आका जो भी नाग रिखे, वो 5 घंटे अपने बारे में सोचता है, तो एक घंटे देश के बारे में भी सोचता है, अगर वो 6 घंटे देश के अपने लिए काम कर रहा है, तो एक घंटे देश के लिए भी काम करता है, और सबसे बड़ी वहां मानव पूंची है, उनक Kilo Looi से आप समझजिए कि कम से कम 100 चापू निकल आती हैं और 10-10 रूपे की ही वेंशते आप लो तो किस तरह से कितने रूपे आएंगे आप समझ सकते हैं कि एक मतलब 25 रूपे का या 20 रूपे का आप समझ सकते हैं कि हजारों रूपे में बदल जाती है समय रहें, यह स्थिती मतलब हुमें देखनी होगी अगर आपके पास भी बहतर मानो पूंजी होती, टेकनिक, टेकनोलोजी होती तो आप भी तो यह काम कर सकते थे, लेकिन नहीं हम देखिए आज आप लोग देखिए सबसे पहले हमारे जीरो का विश्कार का होगा भारत में और आपना देखा होगा कि भारत बस उसी को लेकर मतलब एक तरह का गुरूर करते लए भारत के लोग उसी जीरो को लेकर अमेरिका रूस बाकी देशों को देखिए पूरा आप उन्होंने यूझ करके साइवर वर्ल खढा कर दिया इक तरह से आप कह सकते हैं देखिए YouTube देख लीजे Google देख लीजे Twitter देख लीजे WhatsApp देख लीजे इस तरह से कहीं आप देख सकते हैं जो software platform उन्होंने दिये social video पर और हम अपने देखिए हमारे पास कुछ नहीं है इस तरह है कि सुधार चाइना को देख लिए चाइना अपने हां का YouTube अपना YouTube अपनी Facebook अपना जो भी Wikipedia सभी अपना बनाया हुए एक फायदा रहता है इससे क्या रहता है कि अगर हमारे हां cyber attack होता ह cyber, हमला तो उससे भी हम सुरक्षा कर सकते हैं क्योंकि हमारे पास तो आठी रहे हमें मालुक तो रहेगा कि किस तरह से चोरी हो सकती है लेकिन बाहर सेव होता है हमारा data तो हम इसका भी डर बना रहता है तो कहीं ना कहीं हमारे नीतियों में फैलियर रही है और आप देख सकत हमारा हम और और में रुश्त है मैं माता हूँ, मैं २वह करने की वजए बाहर बैठी विकारी को दस रुपए दे सकता या फिर हो सकता है कि मैं गरही चलत स अगर किसी को जरूर्त है तो उसकी मदद करना है मैं हमें खुश Twi मिलती है दान करने की वज़ए कि यह हैंने वरोसा है, लेकिन वहाँ जो मतलब काम करने वाले हैं, जो ठेके दार हैं, उन पर मुझे बिल्कुल भी वरोसा नहीं है, अब देश की राजनीते पर सम्मिधान पर सबको वरोसा है, लेकिन सम्मिधान मतलब आप सोच सकते हैं, नेताओं पर किसी को वरोसा नहीं है, और कभी आप सोचें कि धरम के नाम पर बोट लेकर या फिर अलग अलग से मुखों में माट कर देश को तरक्की मिल जाए ऐसा कभी नहीं हुआ है जापान का एक और सक्सिजोने का उधारन है क्योंकि वहां जाती हुआ में नहीं बटा हुआ है जापान कि आध यह जाती का पिदान मंतरी बनेगा एसा होगा वैसा हो गांग हमारे अदिकतर आज देखते हैं कि इसी नाम पर मढ़ते करते रहते और लोग इसी में अपनी जिं आपका केरल, स्वास्त, सिक्षा और रोजगार की मांग करा था यानि कि चुनाओ उसी पर हो रहे थे इन तीनों चारों मुद्दे पर आज आप देख सकते हैं कि केरल मैं सिक्षा की विवस्ता देख लीजे पर चाहे स्वास्त की विवस्ता देख लीजे महलाओ की स्थिती द मतलब उनके यहां कोई कमी नहीं है, फिर भी वो भी फिरी का लेना चाहे रहे हैं, अभी भी देखते हैं कि कई होस्पीटल में गरीबों के इलाज से ज्यादा जो अच्छे माहौल में हैं, यानि कि जिनकी आर्थिक इस्तिती ठीक है, वो भी फिरी में इलाज करवाते हैं, त अभी कुछी दिन पहले रजट आया हुगा है, आप देख सकते हैं कि 97-98% स्कोर कर रहे हैं सरकारी स्कूल के बच्चे, तो आप समझ सकते हैं कि मतलब कितनी बहतर सिक्छा हुए, कि प्राइवेट स्कूलों की बज़ए सरकारी स्कूल उन्चाई पर पहुंच चुके हैं, तो अगर देश में ये पूरी विवस्ता फैल जाए, तो आप समझेए कि देश कहां पहुंच सकता है, हमें किती कि मदद नहीं करनी पड़ेगी, कि मतलब हमने ये उजनाय ले आके देनी, कि लिए ये फिरी का खाईए ऐसा करिए, उन्हें सिक्छा दीजे, वो अपने आप पैर पर खड़ें जाएंगे, वो अपनी तरक्की तो करेंगे, साथ में देश की भी तरक्की में योगदान देंगे, तो आपको समझना हो गए ने, ठीक है, पितम अध्याय में हम अध्याय करेंगे कि लोग बास्तों में विकास किया उधाना को कैसे समझते हैं, इसका माप समझते हैं, एक पिकिरिया के रूम में विकास की सुरुआत संभावता अतीत में कुछ पहले हुई, विकास को हम जिस अरत में समझते हैं, वो सारत में साथ किसी भी देश को विक्सित नहीं किया, नहीं कहा जा सकता है, विकास पिकिरिया की सुरुआत संभावता मानाव बस जैसे की शुरुवात वोई और किसी गत क्रियाओं का विकास आरंभ हुआ तो सम्होता अन्प्राथिक उत्पादों जैसे खने जैसकों की निसकर्शन की भी शुरुआत हैं, पत्थरों एवं अन्निखनयों की गोपराप्त करने की इस पिक क्रिया को उत्खनन करते हैं, यानि उत्पादों जैसे पेडों से लगड़ी कच्छे माल के रूम में उत्खन से प्राप्त खनीजों का उपयोग करना सीखा एपिता माना और निर्वित उत्पाद थे जिनने सिल्प की तियाग कहा जाता है याद रखिए सिल्पी उन्हें कहा जाता है कि जो काम करने वाले होते ह सामन अब आप कई बार आप देखते हैं कि कुमार जो होते हैं घड़ा बनाते हैं उन्हें भी सिल्पी कह देते हैं अर्थ सास्त्री किर्सी उत्खनन सहित जिसमें फाल चावल खने जैसे सोध्य प्राक्तिक उत्पादों का संग्रण खेती या पर निसकर्शन सामेले से अंतर करने के लिए सिल्प्रितिया बनाने के पिक्रिया को बीनिर्मार कहते हैं बीनिर्मार का मतलब यह है कि आप समझे कि बीनिर्मार आप एक तरह से कह सकते हैं कि गहूं आया एक देखिए उधारन कोई भी लीजिया बस आपको समझ में होना चाहिए चाहिए वो कहीं से भी उधारन लीजिया मैं हमें सा कहता हूं कि समझ में आना चाहिए आपने खेती फसल हुई, यहू निकला, उसके बाद आपने आटा बनाया, उसके बाद आपने देखा है बिस्किट बनता है, बरेड बनता है उससे, तो ए क्या हो गया, बी निर्माड, यह आपकी मतलब प्राथमिक चित में आपकी किरसी आगे, और दुतियक चित में क्या बनाया जा रहे है उससे, तो ए है आपका बी निर्माड, उत्खनस है किरसी जिसमें आपका प्राथमिक चित रख भी सामिल है, बी निर्माड जिसमें दुतियक चित है, भी कहते हैं हम लोग, प्राथमिक चित किसी कहते हैं, जिसमें बिल्कुल निचले का आप समझ सकते है कि दूध हो गया पसुपालन आप सोचिए किर्शी हो गया समझ रहें यह सभी प्रात्मिक चित्मे यानि की सबसे निचले इस तरब फर बी निर्माड में आप कुछ और आगे बढ़ जाएंगे वहां आप लोग तरह तरह की आपको टेक्निक की टेक्नोलोजी की जरूरत होग यह नाम अर्थ साथ के जनम जनक एडम स्मित द्वारा दिया गया इस्पिक्रिया के संचिप्त ब्याक्या नीचे की गई है अभी मैंने कई जगे पढ़ा है ऐसा कि देखिए मैं इतना मतलब घ्याता तो नहीं हूँ लेकिन मैंने पढ़ा है वही बता रहा हूँ कि अभी पढ़ रहा था कि हम लोगों ने क्या किया कि प्रात्मिक छेत तो हमारा ठीक है किरसी पर आप देखते हैं कि कई राज जैसे भी जा 70 से 75 और 80 परसेंट तक जनसंगिया किरसी पर निर्भर करती है लेकिन किरसी पर वही लोग हमारे हाँ निर्भर हैं जो कम पढ़े लिखें जो अनपढ़ है आप देख रहे होंगे कि पढ़ने वाली कमी खेती करते हैं और दुतियक छेत में वो लोग आते हैं जो मीडियम बढ़के होते हैं, यानि कि पढ़े लेके जागरूख होते हैं. तो हम लोगों ने क्या किया कि दुतियक चित पर हम लोगों ने जादा ध्यान नहीं दिया. और सबसे जादा आप जानते हैं कि दुतियक्षित ही जो होता है यही आपका रोजगार पैदा करता है तो इसी का हम लोग फायदा नहीं उठा पाए, हम लोगों ने दुतियक्षित में कम युकदान देते हुए, तितियक्षित में, यानि कि सर्वेस सेक्टर में कम्प्यूटर की जानकारी होनी चाहिए उसे हर चीज की इस तरह से सरफपितम एक बैक्ति या कम से कम एक परिवार के सदस संभुता सभी कार स्वयन करते थे उसके बाद कहीं कहीं सरंबे भाजन का लाब महसूस किया गया मानों ने अन्मों के साथ पाया कि जब कुछ लोगों बिकार का विकास ही है इसके बाद विसेसर्गों का उदाय हुआ और जो स्वयन वस्तुओं का बिल्कुल उत्पादन नहीं करते थे परन्तु दूसरों को यह बताने कि मैं विसेसर्ग थे कि बेतर टंग से उत्पादन कैसे किया जा जो डॉक्टर थे बिगायलबा बीमार पड़े लोगों का उचार करते थे इस विकास रम विभाजन से सोता सोभा होता सभी लोगों भी उत्पादक्ता में विद्धिल और आर्थ विवस्ता का भी विकास हुआ है एक तरह से आप ले सकते हैं विकास आज की बात नहीं है हड़ा पस अब जोड़ कर देख सकते हैं फल फूल और मास पर निर्वह रहते थे फिर विकास हुआ तो उन्होंने क्या किया कि खेती करने लगे बस्त पहल लगे बहतर मतलब एक तरह से कह सकते हैं आप लोग बहतर अग से सिकार करने लगे चोटे पक्चियों को भी मार के खाने लगे जानी कि आप बहतर मतलब विक जासी तो वो रहा है उसकी पिक्रियार, देख सकते हैं आप लोग, फिर दूसरे अध्याय में हम उस तरीक एक अगध्यन करेंगे, जिसके दायत आधुनीक अर्द्वरस्ता में, आर्थिक गतिविदियों के वर्गीकर्ण प्रात्मिक तुतियक और तितियक चित्रों के धाच संगटित और आसंगटित और सारुजनेक और निजी चेत्रों की भी चर्चा की गए, आधुनीक भारती अर्द्विस्ता की, चुनोतियों को समझ में, बर्गीकर्ण के अनरूपों की प्रासिंगीकता, की विस्तित ब्याक्या, वास्तमिक जीवन के उधार्णों, और संदर अध्यनों के माध्यम से की गए, एक ना कह सकता हूं कि आप सोचिए, अगर हमारे देश में सिक्षा सब लोगों को मिलने लगे, स्वास्त मिलने लगे, तो मुझे नहीं लगता है कि हमारा देश कभी पिछड़ा रहेगा, हम कुछी पलों में देखेंगे किस तरह से हमारा तरिश करेगा, तिती अध्यम, हम लोग तीसरे अध्यम में मुद्रा संसार में ले जाता है, जहां आधुनी करद वरस्ता में इसकी भूमिका, इसके पेकार एवं अनेक संस्ता ओं जैसे बैंकों से सम्मन्द की चर्चा है, इस अध्यम में लोगों को साब उपलब्द करान वाली अन्रस्ताओं और बैंकों की भूमिका पर चर्चा की गए चर्चा में साख के जिन मुद्दों पर बल दिया गया है बेहें जलस्यक्या के एक बड़े भाग के वीच साख की उपलवता भारत में अनुपचारिक साख की बहुलता और उत्पाद उत्पादक निवेस उच जीवान इस्तर पर कास सौपोसिस सूचक तथा अध्रड गरश्टता निर्धंता निर्धंता की बिट्डी में साहिद कर्द जाल दुष्चक की निर्मान में साख की भूलता यह सभी अवधायन आए संदरब अध्यनों के माध्यम से पिस्पूद की गई है उसके बाद हम लोग वैस भी करण एक मत्फूद पर इगटना जिसमें अविकास पिक्रिया और इसके लोगों को एक को कई तरह से प्रभावित किया है चतुर्त यानि की चौत्रे अध्या में आपनों वैस भी करण की एक बिसेस आर्थिकाया उत्पादन की जटिल ताने बाने पर के अंदरे थे इसमें अभ्याक्या की गई है कि केंदरी ये बहुराश्टी ये कंपनी अभ्यापार उन्यवीश के जरिये वैस भी करण में मद मुल्यांकर भी करेंगे आप जान देंगी कई बार आपका मैंस में भी इस तरह के कुश्चन्स बन जाते हैं कि बैस्वीकर्ण से आप क्या समझते हैं इनके सकारात्मक और नकारात्मक कारक बताईए मुल्य अंकन कीजिए एक तरह से आप देखते मुल्य अंकन करने में बैस्पीकन क्या है इसका मुल्य अंकन कीजिए इसमें आपका सामिल हो जाता है कि इसके सही राखते क्या है यानि कि इसके फायदे क्या रहे हैं और हानिया क्या रहे हैं वो सभी आपको कि विवें ने चेत्रकों में केबल उत्पादन स्तर की विद्धी में मदद नहीं करती बल्कि इसके उच्छ नकारतमक पच्छ भी है इस अध्या में दिये गए उधारन और संद्रव अध्यान या परीच्छन करने का पेर्दन करते हैं कि विकास कल आप सभी लोगों छोटे बड़े उत्पाद को संगठित और आसंगठित चेत्रक के स्यमिकों सभी आयवरक के उभ्वोगता हों पुरुस एबं महलाओं को मिल ला है या कुछ सुविधा है सुविधा पराप्त लोगों तक ही सिमेते हैं यानि कि कहने का मतलब सब में सब लोगों को बराबर हर चीज का फायदा मिला है या कोई छूटा हुए ऐसे अंतिमध्या यानि की पांकवध्या में एक प्रहसंगी कधिन फिस्तुत करता है कि कैसे और कि सीमा तक हम उभ्वोगता के रूम में नागरिकों के अधिकारों की सुरक्षा कर सकते हैं तीब व सब्सक्ति हा सिकता की पहिचान के साथ वास्तवित जीवन के अनेक देश्टांतों के माध्यम से अध्याय पर्षों से विक्सित विषिनकरः लाईति होतल दीण करता है यह अध्याय विश्थित विवर्ण देता है कि कष्ट पर खर्ची ली और अधिक समय लेने वाली वडमान याई क्रिया से अलग हटकर संचालित संचालित विशिय सवभोकता दालतों से लोग कैसे उत्र केन्ध कम खर्च पर अपने अधिकारों का दावा कर सकते ही वगोतान काकृत सच्छन आधिनियम संसोधन अधिनियम 2019 हुआ है उसे अभी कजी पर सौम लोगों ने वहता घंस समझाया हुआ था एक पूरा आइटीकल था उसमें बताया गया था कि क्या फायदे होगे, क्या नुकसान है, किस तरह से विवस्का की गई है तो आप लोग देखते रही है और एक बात मैं हमेसा बोलता हूं कि मत देखिए अगर आपको अच्छा लगता है, मैंने आज तक देखिए कभी भी आपको किसी लेक्चर में यह नहीं मिलेगा, कि मैंने बुला होगी मुझसे जुड़िए या फिर ऐसा किजिए, वैसा आपको अच्छा लगता है, तो उससे जुड़िए, और नहीं लगता है, तो आप छोड़ कर जा सकते हैं, बस एक बार गलेलेश्ट सूची जरूर देख लिया करें, उसमें कई ऐसे लेक्चर बनाए गए हैं, जो आपके लिए उपयोगी हो सकते हैं, पाठ पुस्तक की इसमें अनेक उधारन और संदरब अध्यानों का उपयोग किया है, संपूर उद्धिस को ध्यान में रखते हुए, इन्हें पढ़कर उपयोग किया जाना चाहिए, आप समझेए कि उधारनों की जरिये आपको समझाया जाएगा, अध्या सिक्छक के निर्देश से पैरम हो से समंधित अत्रिक्त जानकारी के सरोत के बेवरन, सभी अध्याओं में पिते खंड के बाद, आओ इन पर विचार करें कि अंतरगत अनिक अभ्यास भी दिये गए हैं, यारी को गुश्चन्स ही है, उन्हें भी आप लोग पढ़ सकते हैं, इसमें खंड की पुनर रेक्चन के लिए कुछ पिसन है, और कुछ खुले परिणाम बाले पिसन और कारकलाफ हैं, जिन्हें कच्छाओं में या कच्छाओं से बाहर किया जा सकता है, कुछ अभ्यासों को की परिंचंचा के मात्यम से किया जाना चाहिए, छात इन पर समूह में चंचा कर सकते हैं, उनके नि इसका अभीप्यार पहली की तुन्ना में चात्रों की बीच अधिक पारसपरी और सहयोग में मदद करना है लेकिन इसकी कोई तहसुदा विदी नहीं है पितेग सिक्षक को स्वेब अपने पढ़ाने का धंग विक्सित करना होगा और हमें उनकी चम्ता पर विश्वास करना हो यहां मैं एक बात ही कहूँगा कि अगर आप सिविल सर्वेस या परिकिस्टरी स्टेट PCS की तैयार ही कर रहे हैं तो इस तरह कि कईया जो किरिया कलाब होते हैं जो प्रेवक सालाओं की बात की जाती है उन्हें आपको बिलकोल भी नहीं करना है उन्हें एक से दो बार पढ समंग को देने का प्रयासकी है हाल के बरसों की प्रवाडिक सभी समंग उपलब्द नहीं थोड़ी से बरसों में सभी आर्थिक प्रिवितियों में परिवत्तन भी नहीं होते हैं अधूनिक तम समंग समंग की चिंता किये विना आप यह बताएं कि अउधाना वेसे इसको उ लेकिन आपको समझना है कुछ जान्दा दिमाग नहीं लगाना है कि पुराने आकड़े हैं कि नए आकड़े क्या हैं कुछ नहीं आपका एक बेस मजबूत हो जाए उसके बाद आप लोग करेंट अपेस से जोड़े रहें और आप जानते हैं कि अगर से तैयारी कर रहें त जनकारी बाकर संगर्टारना की रिपोर्टों को भीसामिट किया गया है कुछ का उल्लेक की ल्ये नइड़े of पुस्तक के और समाचारबत्रों की संगरी में दिए गया है लिंगत वर हो पॉल पेपर डिस्पली प्रदर्शन वह साधी के रूम में पित उत्तर और रचनात्मक अभीवक्ति के लिए भी मुल्यांकर कर सकते हैं इसका मुल्यांकर लाश्ट में देखें एक तरह से आप इसे कह सकते हैं कि यह आपका आंसर राइटिंग हो गई क्योंकि आप जानते हैं कि किसी भी अगर बेस्फ़ीकर दीद के वारे में भी लिखने को आ रहा है तो पहले आप लोग एक पडस्वीकरिद की प्रिवासा देदेगे उसके बाद क्या करेंगे इसके लाब क्या है या फिर हानी क्या है पहले लाब लिखें तो बहतर रहेगा पहले लाब क्या है उसे यानि कि सकारात्मक परिडाम रहे क्या रहे इसे भी लिख सकते हैं उसके बाद नकारात्मक परिडाम क्या रहे उसे लिखिए और लाश्ट में सकते हैं कि आखिर आपका बीच का रास्ता क्या है आपकी सोच क्या है वे तो आप ने बता दिया है देख कि इसमंगे सही क्या हुआ क्या हुए लाश्ट में लेकिन आपका दिमाग क्या कहता है उसे आप लोग एक लिख सकते बैलेंस बना कर सिक्षा में सुधार की अवस्रिक्ता पर ध्यान देती हुए राष्टी पार्ट चर्चा रोप रेखा 2005 और परिक्षा सुधारों पर राष्टी ये फोकस समुख इस्तिधी पत्र ने परिक्षाओं में पूछे जाने बाले पिसनों के तरीकों में बदलाव के लिए अपील किये इस पुस्तर में पूछे के पिसन रटने को बढ़ावा देने वाली मुल्यांकर पिणाली से हट कर पार्टों की रचनादमक सोच कल उपना सिलता पिते उत्तर ओपिसलेशन चमता को धालदार बनाने वाली पिणाली अपनाई है यहां दिये गए उधारों की आधार पस एक छग अत्रिक्ष पिसनों को भी तेयार कर सकते हैं कि इसमें रटके कभी कोई पास नहीं हो सकता है इसमें अगर आपके सोचने की संथा नहीं आपका दिमाद तो आप मत करें आप बेंटर रहे आपके लिए कि आप किसी one day क्याम की तैयारी करें जिसमें रखने से काम चल रहें क्योंगि इसमें आप में देखा है कि अधिक तरबार आपको अपना अपने दिमाग का उपयोग करेते हुए उसके बारे में बताना होगा और फिर इंटर्वीव देख सकते हैं आप लोग आप से किसी भी तरह के सवाज मूझ सकते हैं कि इस पर आपका क्या विचार है जब आपके पास विचार नहीं होगा तो आप क्या कहींगे Animals कुछ लेगा कि ये चेंश में जो धारं के नाम पर इसे चरहएं इस स्जिब प्हाल सोचना है अगर आप कहें कि आफ का सोचना है तो आप ढाया में यवाब देंगे, निकाल दिया जाएगा, तो आपकी सोच विक्सित होना चाहिए, यह आपके questions दिये गए हैं, देखते रही हैं आप लोग, उसके बाद इसे भी देख लिए यह भारत का समिधान, उसके बाद हम लोग पार्ट करम पर चलते हैं, इसमें आकर इस वस्तक में कि पढ़ रहा हैं, उद्देश ही का, इसे वैसा तो मुझे लगता है कि रट गई होगी आपको, क्योंकि इतने बार हम लोग देख चुके हैं से, कि याद हो जाने चाहिए, पूरा समिधान इसी पर आपका गुमता हुए आसपास, हम भारत की लोग, भारत को एक संपून, प् विश्वास धरम और उपासना की स्तोतंता, पितिष्ठा और अवसर की संता प्राप्त कराने के लिए, तथा उन सम्में ब्यक्ती की गरिमा, राष्ट की देखता और अखंडता सुनिश्चित करने वाली बंदूता बढाने के लिए, दर्ड संकर्ट होकर अपनी समिधान कुछ प्रावधानों के साथ समिधान लागू कर दिया गया था, लेकिन पूरी तरह से अस्तित में आया 26 जर्मरी 1950 को, इस तरह के लिए आप लोग पॉइंट याद रखिए, बाकी इस पुस्तक को आप लोग अच्छे से बैठ कर जब भी आपको टाइम मिले पढ़ते रहे तो या आपकी विषय समगवочка है, इसमें क्या क्या पढ़ना है? पहला अध्याय आपका विकास से संब्वंदित है? दूसरे अधियाय में बात करेंगे है हम लोग भारती अर्थhand वरस्ता के चेत्रक देखेंगे, यानि कि चसकी चेत्रक देखेंगे, पर बात करेंगे पॉटल पांच अध्याय रहेंगे इसमें चलिए तुम लोग बात कर रहे थे NCEIT कट्छा दस्भी की जो आर्थिक विकास की समझ है इसके बारे में हम लोग जान रहे थे तो एक कलास में हम लोग इसके विसायवस्तु जान चुके हैं कि आखिर इस किताब में हम लोग क्या प पहले अध्याय के बारे में पढ़ेंगे पहला अध्याय आपका है विकास और याद रखिए अगर आप सिविल सर्विस की तयारी कर रहे हैं और इस्टेट PCS की तो आप समय रहते हुए इन सभी बुक्स को पढ़ लें क्योंकि बहुत जरूरी है आपके लिए इनका कोई द खीक है और सभी बुक्स की जो भी टेली पेडियाप है वो टेली ग्राम पर डली हुई है विकास की कई पहलू है इस अध्याय का उद्धिश विद्ध्यार्तियों को यह विचार समझाना है कि उनके लिए यह समझना आवस्ता की कि लोगों की विकास की बारे में अलग-अल हमने ऐसे विसलेशन भी किये हैं जिनकी प्रक्किती से जांदा जटिल और बेहाद हैं दूसरा पिसन है है कि देसों और राज्यों की तुला में चैनित विकास सुचकांकों की आदार पर कैसी की जा सकती है इस अध्याय में बेध्यार्ति इसका अध्यान भी करेंगे इक रूप से कितना पिछड़ा हुआ है आप समझ रहें तो इन से भी आप लोग विकास की अनुमान लगा लेते हैं याग भी आय के द्वारा विकास मापने की विधी उपय हुई है इसके कुछ दोस्त भी है इसलिए हमें दीवन की गडवत्ता और पर्यावन की धायनेता जैसे नए सूचकामकों के प्रेयुब करने की आवस्तकता भी है आपके लिए अवेख्षा करना आवस्त है कि विध्यार्थी ओक्यप बिषया पर कक्चा में सक्रे बिदीकिरिया दिखाएं इस पर बिध्यार्थियों की राय में काफी अंतर हो सकता है वो इस पर विवाद होना भी संभव हो है, विध्यार्तियों को अपने दिर्ष्टी कोंड रखने दीजिए, हर खंड के अंत में कुछ पिसन और किरिया कलावत दिये गये हैं, इनका दोहरा उद्धिय से, पहला वे इस भाग में चर्चित विचारों को संचिप्त में बताते हैं, दूसरा वे विध्यार्तियों को उनकी बास्तिविक जीवन परिस्तिती के निकटला कर, इन विशें को बहतर तरीके से समझने की एउग बनाते हैं, सीधा सा काहिने का मतलब यह है, कि जो आपके कुष्टेन से लाट में दे दिये जाते हैं, उसे पढ़कर आपको पता चल जाता है कि इ आपको समझ में ना आए, क्योंकि इसके जो भी चैप्टर लेके गए हैं, बहुत ही साधान सब्दों में लिखी गए, जहां समझाने की बात की गई हैं, तो वहां कहानी का रूप दे कर उसे समझाए गया है, अगर आप पच्चे मन से धहर रखकर पढ़ते हैं, तो एक से इस दूबार में आराम से आखकर जो पढ़ने का उत्तिय से वो पूरा हो सकता है, बस आपको धहर रखकर खढ़ना होगा, इस अध्याय में कुछ सब्दों का प्रयोग किया गया है, जिनका इश्पट्टी कहन आवस सके हैं, जैसे कि प्रिते बैक्ति आय, साख्चर्त दर, सिसु मित्यु दर, उपस्तिती दर, जीबन कत्यास्ता, सकल नामांकन उपात और मानौविकास सूचकाम, इन सब्दों से सम्मधित आंकड़े दिये गये हैं, तथा इने पूर रूप से समझने के लिए इनका विस्तार से अध्यान आवस सके, आपको क्रह सकती छम्ता की आए की गड़ना के लिए प्रियोग किया गया है, यह आवस सके कि इन सब्दों का प्रियोग चर्चा में सहाइक के लिए किया जाये, ना कि उनके कंटरस्ट करने के लिए, एक बात आप लोगोंने देखे होगे, कि जब आप लोग टेक्स्ट बुक पढ़ते हैं, जो इसमे दिया जाता है, अब यहाँ आपको बता दी जाएगा कि पिती बेक्ती आय क्या होती है, साक्षरता दर क्या होती है, सिसु मित्ती दर क्या होती है, उपस्तित दर क्या होती है, जीवन पित्यासा क्या होता है, सकल नामांकर अनपात क्या होता है, मानव विकास सूचकां क्या रहा जाता है कि आप NCEIT कम से कम 2-3 बार तो पढ़ी लें जब भी आपको समय मिलता है पढ़ लिए या ऐसा भी कर सकते हैं कच्छा 8 भी तक की चटवी से कच्छा 8 भी तक की आप लोग 1-2 बार पढ़ लें उसके बाद आप लोग 2-3 बार आप लोग कम से कम 9-12 की पढ़ लें और भारती अग्यवस्ता पर सांगी की हैंडवोग 12 सरकार द्वारा पिकासित आर्टिक सर्वेक चंड याद रखिए बजट और आर्टिक सर्वेक चंड जिस साल आप पेपल दे रहे हूं उस साल आप लोग बहुत अच्छे से इसे पढ़ लिया करिएगा स्युक्त राष्ठ सांगी विकास कारिक्रम के मानो विकास रेपोर्ट और विस्वेंग विकास सूच खांग द्वारा पिकासित रेपोर्टों के लिए से लिए इसमें जो भी आप ले रहते हैं और ये रेपोर्ट हर वर्स पिकासित किये जाते हैं इनी से आपके लिये गय ठीक है आगड़े चली अब हम मैंट पर चलते हैं विकास अक्त्वा प्रग्यति की धायना हमेशा से हमारे साथ है हमारी आकान चायें और एक चायें कि हम क्या करना चाहते हैं और अपना जीवन कैसे जीना चाहते हैं इसी तरह हम विचार रखते हैं कि कौन देश कैसा होना चा क्या सभी का जीवन बहतर हो सकता है, लोग मिल जूर कर कैसे रह सकते हैं, क्या और अधिक समानता हो सकती है, विकास इन सभी पिसनों पर विचार करने और इन लक्षों को प्राप्ट करने के उपायों से जुड़ा है, यह काम जटल है, वो इस अध्याय में हम विकास को समझने की पिक्रिया शुरू करेंगे। आप उच्छ कप्छाओं में इन मुद्दों को और अधिक गहराई से यानि कि आगे की कप्छाओं में और बेटर तरीके से समझ पाएंगे आप लोग। इसके अतरिक ऐसे बहुत से पिसनों के उत्तर आपको अर्थसास्क में ही नहीं बलकि इतिहास और राजनीती विध्यान के पाठकरम में भी मिलेंगे। ऐसलिए कि हम जो जीवन जी रहें वह अतीत से प्रभावित हैं यानि कि आप इतिहास किसी कहते हैं एक तरह से जो बीच चुका है हमारा जैसे आज हम लोग काम कर रहे हैं जो भी आप करेंगी एक दिन इति करेगा आज आप जो भी करते हैं वो इतिहास पर डिपेंड़ यानि कि इतिहास बनेगा अगर आपका कुछ नाम रहता है तब ही आपकी इतिहास में जगह दी जाएगी वरना आप समझ सकते हैं कि 35 से 40 करोड़ जंसन क्या हो चुकी है हर किसी को थोड़ी ही याद रखा जात है आज से भी पहले 1000 करोणों लोग हुआ करते थे क्या उन सब को याद रखा जा रहा है नहीं ना तो आपके जीवन पर निर्वा करता है कि आपकी सुत्ते से जीते हैं कैसे जीते हैं हम इसे जाने बिना बदलाव पीच्छा नहीं रख सकते हैं इस तरह हम केबल एक लोगत क्रिamm बिकास नहीं हो सकता है देख रहा है साधन सभिधाएं टीवी विकास को ein Cristize अपकटरिया आफ लोग सीधा सब्सक्राइब के अ उसी तरह से आप कह सकते हैं कि यहीं तो बिकास है, विकास क्या वादा करता है, विमिन बैक्ति विमिन लग्च, यादि हम कलपना करने का प्रयास करें की तालिका 1.1 में, एक दसंबलोग एक में दी गई लोगों के लिए विकास का क्या रत को सकता है उनकी क्या आकांचा है आप देखें कि कुछ इस्तम अधूरे बरे हुए है इस तालिका को पूरा करने की कौसिस कीजिए आप चाहें तो किनी और सेंडी हिवेक्टियों को जोड सकते हैं एक काल तुम एक काल चाहते हूं अभी द पढ़के निकल जाईएगा कुछ जाना इसमें दिमाग मत खबाना भूमीहीन गरामीट मजदूर विकास की लच्चिन की बात करेंगा आकांचा है काम करने की अधिक दिनों और बेहतर मजदूरी इस्थानी स्कूल अनेक बच्चों को सिक्षा पैदान करने में सक्षम कोई पैसामनाजिक भेदभाव नहीं और गाउं में वे भी नेता बन सकते हैं कहने का मतलब यह है कि जो भूमीहीन गरामीट मजदूर हैं उनकी क्या लालता होई यानि कि उनकी क्या आकांचाय होगी यही आकांचाय कि उनके बच्चों को बेहतर स्वास्त की सुज़ा मिले बेह कर सकते हैं कि पंजाब की समर्द किसान, किसानों को उनकी उपच के लिए जान्दा समर्थनमूल और महंतरी और रस्ति मजदूर द्वारा उच्चे परिवारिक आयस उनिश्चित करना थाकि वे अपने बच्चों को विदेशों में बसा सके, एक तर ऐसे आप वजिज कह सक किसान जो हमारे देश में समर्द किसान हैं, उनकी आखांचाहें और बढ़ जाती हैं, किसान जो खेती के लिए केबल वर्सा पर निर्वार हैं, उनकी आखांचाहें क्या हो सकती हैं, उनकी आखांचाहें यही हो सकती हैं कि आप उनके लिए बेहतर से चाही की सुधा हो जा उनकी इससे जाद़ कुछ आगांचाएं नहीं होगी, क्योंकि आप देखते हैं कि आपकी खेती जो होती है फिरसी को मानसून का जुगा कहा जाता है, यानि कि अगर बरसा अच्छी हुई मानसून अच्छा रहा तो खेती बढ़िया होगी, अगर नहीं हुआ तो आप समझ सकते हैं, भू स्वामी परिवार की एक ग्रामीड महिला, भू स्वामी परिवार की एक ग्रामीड महिला, यानि कि आप समझ सकते हैं कि जो कोई आप एक तरह से जागीदार माने लिजिए, या गाओं का जो जिसके पास भूमी काफी है, उसमें उस परिबार की एक महिला की क्या एक्चा हुई, कि बहतर जिंदिगी रहे, वो अपना मतलब आगे बढ़ पाए, लेकिन अधिक तर आप देखते हैं कि अभी सहरी बेरोजगार युबाओं की बात करें हम लो, तो इनकी आकांचाहें क्या हो सकती हैं, कि ने उस बेहतर रोजगार मिली हैं, समझाएं, नॉर्मल सी बात है कि मतलब सहरी बेरोजगार क्या सोचेंगे हुआ, कि उनके रहन सहन की सुगधा हो जाए, और इतना आय होने लगी है, कि उनका काम चलने लेगे, सहरी के अमीर परिबार का एक लड़का, उसकी और आकंचाहें बढ़ जाती हैं, बहरता जिंदगी हो, बहतर मतलब आप समझतकते हैं बिदेश जाने की इक्षा, सहर के अमीर परिबार की एक लड़की है, उसे अपने भाई के जैसी आजानी मिली, वह अपने फैसले खुद कर सकती है, वह अपनी इतनी उनकी पास खुद्धा नहीं रहती कि वह अपने बच्चों को भी पढ़ा सकें बेद तरीके से, तो यही सिक्चा, स्वास्त, रोजगान, खाने पीने के विवस्था हो सकें, देखें, मुझे लगता है कि जहां तक कि हर बैक्ती की आकंचाहें अपनी अलग-अलग है समझ रहे हैं आप दो, एक छोटा अनमी होगा, गरीवी में जीरा होगा, तो उसके लिए छोटी आकंचाहें होगा, और एक, मुझे लगता है यह उसी तरह से, जैसे आपने देखा होगा कि परियावण को सबसे जाना नुकसान कौन पहुंचाता है, देखिए परियावण पर सबका अधिका रह उतना ही, पर चाहे किसी आप जानमर का लेख सकते हैं, खर्षी का लेख सकते हैं, इंसान का bends, लेकिन पर जानमर कोई हो, उसकी आकांचाहें कम हैं, उसका पेट भरता है और वो अपना काम जिंदगी धर्म अपना निवाती रहती है, गाय को आप ले लीजे ना उधारन के रूम में, कुत्ते को ले लीजे आप लोग, कुत्ते का पेट भरना चाहिए, वो यतना तो नहीं कहता है कि उसे जोड के रखना है कि आने वारी पेड़े के लिए होना चाहिए, लेकिन एक इंसान को आप देख सकते हैं, कि उसकी आकांचाएं और होना है, तो आपकी आकांचाहिए रहती है कि एक बड़ा फोन हो, एपल का फोन हो, ए हो, गाड़ी हो, वी आईपी हो, समझ रहने तो वह ही हाल है, मेरा मानना यही है कि आसाय रखना अच्छी बात है, लेकिन खुस उसी में रहिए, जो अभी आपके बरत्मान में, जो आप के पास है, क्योंकि कुछ जादा ही आकांचाहिए अगर हुँ जीमन में रखने लगते हैं, तो दुख होने लगता है, तालिका एक दसम लोग एक को भरने के बाद, अब इसका निरिक्षण करें, क्या इन सभी लोगों की विकास या परगती के बारे में एक तेसा बिल्चा है, बिल्कुल है, संभावता नहीं है, इन में से हर एक अलग-अलग चीज़ें पाना चाहता है, बे ऐसी चीज़ें चाहते हैं, जो इसके लिए सरवादिक मात हुँ है, अर्था बे चीज़ें जो उनकी आकांचाहों और एक्षाओं को पूरा कर सकें, वास्ताओं में कई दो बैक्ति या फिर दो गुट, ऐसी चीज़ें चाहते हैं, जिनमें परसपर बिरूत हो सकता है, एक लड़की अपने भाई की समकच आजादी और आउसर मिलने हैं, और भाई भी घर के कामकारी में हाथ बटाएगा, कि आसा रखती है, हो सकता है कि भाई को यह पसंद ना ह इसी तरह अधिक बिजली पाने के लिए उद्दोग पती जादा बात बात चाहते हैं, लेकिन इससे जमीन जल बगन हो सकती है, उन लोगों का जीवन अस्त वेस्ट हो सकता है, जो बेगर हो जाएंगे, जैसे कि आदिवासिस में आते हैं, बेस का विरोध कर सकते हैं, हो सकत है कि भी अपने खेतों के सचाहि के लिए केबल छोटे चैग बांध या भिलताला पसंद करते हैं, इस तरह दो बात साफ है कि एक अलग लग लोगों के विकास के लक्च भिन भिन न हो सकते हैं, दूसरा एक के लिए जो विकास है वह दूसरे के लिए विकास ना हो, यहां तक कि वह दूसरे के लिए बिनासकारी भी हो सकता है, एक बात अब लोग उन्हें देखा हुआ, क्या देखा हुआ, कि एक बच्चा जनम लेता है, एक से दो साल का होता है, जब उसकी सोच इतनी बिक्सिक नहीं होती है, वो समय उसके सामने एक आप लोग 10 लाग रुपेर एक खिलोना रख लीए, रख दीजी, वो क्या उठाएगा, खिलोना, क्योंकि उसकी मतलब सोचने कि अलग अलग आप अंचाहें, यानि कि उसकी आथाएं अलग लग हैं, समझ रहे हैं, और आप होंगी तो आप लालच अपना समझते हैं, अब इस तरह भी आप देख सकते ह आप समझा करिएगा, ये भी कई बार आपके देखा होगा, बचपन में भी आप लोग देखते रहते हैं, कि चित देते देते हैं, उस पर आपका अपना विच्छा रखना होता था, इनका क्या सपना है, आकांचाहें कि इनके पास एक कार हो, लेकिन यहां देख रहे होंग आप लोग, ये क्या दुमा छोड़ रही है, इस तरह के लोग विक्सित होना नहीं चाहते हैं, आप सोचे एक बात कि इनका जो आकांचाहें हैं, और इनकी जो आकांचाहें, दोनों बेरोधावासी हैं, ये परेवालन से बचने के लिए काम कर रहे हैं, और ये आप समझ सक करते हैं, आगे, तरह आए और अनलक्च, आए और अनलक्च, आप अगर एक बार फिल तालिका एक दसंबल एक में देखें, तो एक बार समान पाएंगे कि लोग चाहते हैं कि उन्हें नेमित काम बेहतर मजदूरी और अपनी उपज अधवा अन उत्पादों के लिए अच् किसी किसान का रेड़ माफ करने की जरूरत नहीं है, किसानों को बहतर आप लोग भी युपलवद करा दीजें, उनकी मिट्टी का हल समय चेक होती रहे, मतलब उसकी जाच होती रहेगी, उसमें क्या कभी है, उसमें क्या जरूरत है, आप सोचिए बहतर उनके जो भी कीमत हो और किसी को देखिये, सिख्षा मिनती रहे, स्वास्त मिलता रहे, इससे जादा उनकी आकांचाएं क्या हो सकती है, उनका काम इससे चल सकता है, और बहतर जिन्तिगी अपनी बना सकते हैं, लेकिन आप देखते हैं कि किस तरह से हमारी रोटी सिख्ती आई है, 17 साल से हमारे आपको देखने हैं, हुआ है विकास, यह नहीं कह सकते हैं कि पुरी तरह से विकास नहीं हुआ है, लेकिन हुआ है, लेकिन आप देख सकते हैं कि कही चित्रों में बस रोटी सिख्ने का काम किया है, एक गरीवी के मामले में आपने खुद देखा है, कि 70 साल से हर कोई चलात और रहा है इस पर कई नेता रोटी से चछ पर चले गए और कई नेता रोटी से आ रहे हैं लेकिन गरीब ही का वही हाल है गरीबू का वही हाल है है समझथ मैं किसी उख म 맞ते हैं ब्लकी कुछ मामलों में ये अधिक आय हए और अधिक उब्योग से आधिक मत्फून हो सकते हैं क्योंकि जीने के लिए के बहुत दिक बस्तूओं ही परयाप्त नहीं है आप अभी भी देखते हैं कि जो बेदभाव का है आप सूचिए उननी सो बचपन में एक अधिनियमाता है उसके बाद उननी सो चेतर में उसमें संसोधन होता ह उसके बाद आप 1993 में देखते हैं 1995 में देखते हैं अभी भी आप देखते हैं कि कई जगे आधिवासियों को गोडी पर चड़ने नहीं दिया जबता है साथी में इस तरह का बेदभाव आप अभी भी देखते रहते हैं मतलब सोचिए कि सतर साल के बाद भी हमारी सोच वहीं रुकी की रुकी हुई है अभी भी आप कैसी कर सकते हैं कि महलाओं को बराबर के अधिकार में ले हुए हैं आप ही सोच लिए ये कि आपके यहां सांसत के बात केवल लोकसभा सदसों की बात कर रहा हूं, बाकी को छोड़ दीजे, मैं बाकी हूँ, पर कभी नहीं जा रहा हूं, केवल 78 महलाएं चुनी जाती हैं पास्तों 45 में से, आप समझ सकते हैं कि कितनी बुरी इस्तिती हो सकती है कि मतलब आदी आवादी है मैलाओं की, फिर भी 78 केवल महलाएं चुनी जाते हैं, एक दूसरी तरह आप देख सकते हैं कि पिदान मंतरी में अभी तक, मतलब 70 साल में आपका पिदान मंतरी 1947 से अभी तक, एक पिदान मंतरी इंद्रा गांदी शिर्फ दी गई हैं, मतलब महल महिला की रूम में उन्हीं ने काम किया है बाकी पुरुसर है तो एक तरह से आप कह सकते हैं कि पुरुस पिधान आपका देश है दूसरी तरफ आप राश्ट्रपदी में देखिए तो पितवा पार्टिस स्थाफ बस उन्हीं एक ही महिला चुनी गई अभी तक के तो यह आसम निर्वर है लेकिन हमारा बेहतर जीवन ऊपर लिखी आवधिक बस्तूओं पर ही निर्वर करता है अगर आपको यह बात इस फ़स्ट नहीं लगती है तो अपने जीवन में अपने मित्रों की भूमिक्या के बारे में जरा सोचिए आपको उनकी वित्ता की इच्छा हो सकती इस तरह और भी बहुत सीची है जिनने आसानी से मापा नहीं जा सकता है लेकिन उनका हमारे जीवन में महुत मात होता है इनकी परहा उपेक चक्र दी जाती है लेकिन यह निसकर्स निकालना गलत होगा जिसे मापा नहीं जा सकता है वह मात नहीं रखता है एक बात आप लोगों ने देखा होगा कि आज से कुछ सालों पहले क्या होगा करता था कि कहा जाता था कि गोरे और काले बन का बड़ा मतलब भेध होगा करता था कि मतलब कोई आप सोची कि गोरे को मात दिया जाता हूँ और काले को मात दिया जाता हूँ तो जो काला होगा बेक्ति, जिसका सहावला यार रंग होगा, जिसका काला रंग होगा, उसके दिमार्ग में क्या होगा? अपने आपको नीचा समझने लगेगा, नॉर्मल सी बात है आप सोचेंगे, अगर आप सोचेंगे कि मत भेद रहे, आपका मतलब एक समाज के साथ लिए तो ये बिलकुल नहीं है, नर्वदा नदीबर सरदार सरोबर बांध की उचाई में बिद्धी किया जाने कि बिरुद्य पिदर्शन है, नर्वदा नदीबर आपने जो सरदार सरोबर बांध की बात की जा रही है, इसी की बात की जा रही है, इससे क्या हो रहा था कि उ तूर दराज के इलाके में नौकरी मिलती है, तो उसे सुईकार करने से पहले आप आए की अतरिक्त बहुत से कारों पर विचार करेंगे। जैसे कि आपके परिवार के लिए क्या सुईधाय उफलब्द होंगे, काम करने का बातारों कैसा होगा, या सीखने के क्या आउसर होगे। कि कहीं भी आपको अगर जॉब दी जाती है, तो अगर आप सूचिए कि किरहे गिरामिक शेत्र में आपको 10,000 की मिल रही है, और अगर अगर आपको दिल्ली जाकर 20,000 की जॉब मिल रही है, तो आप मुझे लगता है कि आप बहतर अपने गाउं में ही 10,000 की जॉब करना चा कि अतनी आया आपकी suitable नहीं रहेगे, तो दूसरे कई तरह कि आप लोग देखते हैं कि सुविधा आपके परिवार के रहने के लिए आपके स्वास्त की ब्यवस्ता है, इस तरह से कई आप फैक्टर देखते हैं, ठीक है, और सबसे ज्यादा मुझे लगता है कि वहाँ आप इसी तरह विकास के लिए लोग मिले जुले लक्षों को देखते हैं, यह सच है कि यदि महिलाएं बेतन भोगी कारती हैं, तो घर और समाज में उनका आधर बढ़ता है, तदा पी यह भी सच है कि अगर महिलाओं के लिए आतर है, तो घर में उनके कामकार में जाना हाथ बहतार आय के ही नहीं होते हैं, बलकि जीवन में अनमात्पून चीजों के बारे में भी होते हैं, एक बात आप लोगों को याद दला देता हूं, सायद आप जाते होंगे, तो कितने 6-7 गंटे, 8 गंटे काम करते होंगे, लेकिन घर में एक महिला को कभी देखिए, चाहे अ आप में कोई सवाल सॉल्व ना हो रहा हो, तो उस बैक्ती की जगे अपने आपको लख लिया करेगा, मुझे लगता है कि बहतर हम परस्तितियों को समझभाते हैं, अभी कई, अभी लॉकडाउन के समय, कई लड़कों को देखा, मैंने बच्चों को देखा, कि बड़े बद कई उनी से पूछा कि उनकी जगे अपनी माबा बहन को देख के, एक मैला रोड पर अपने बच्चे को जनम देती थी, उसकी जगे आपकी मा होती तो आप क्या बोलते सरकार के बारे में, क्या आपका वरोसा रहता सरकार पा, क्या उन जो रेलवे की पटली के नीचे आये हम किसी की परस्तिती को नहीं समझते हैं, वो कावत है ना कि दूसरे के दुखों, दुख हमें सरे मजाख लगते हैं, लेकिन जब हमारे उपर खुद दुख बीथते हैं, तब हमें पता चलता है कि आखिर ये भी दुख होता है, तो यही महला रोड पस्तिती है, क्या है महल कि उस अपनी बीवी या अपनी माँ बहन बेटी किसी कोई भी हो उसकी जगए अपने आपको देखिए सुगय मुझे लगता है चार से पांच बजे उठे जाती है उसके बाद देखिए आप लोग की दस बजे के पहले नहीं सुएंगे दिन भर काम में लगे रहेंगी कुछ कुछ काम करती रहेंगी और एक देन का उनका काम नहीं है आप देखें कि साल में मुझे लगता है कि हल समय बुबैस्ती बनी रहती है आप से जागा मेहनत करती है लेकिन आप से कम उन्हें सुविधाग दी जाती है आप से कम उनके सम्मार किया जाता है अगर कोई महला बाह राष्टी विकास के बारे में किसके राष्टी विकास जैसा कि आमने ऊपर देखा है कि यदि लोगों के लक्ष भिन है यानि कि अलगल है तो उनकी राष्टी विकास के बारे में धार्णा भी अलग-अलग ही होगी आप पस्त में इस बिसेरे पर चर्चा कीजिए कि भारत को लिए क्या करना चाहिए संभावी काक्षा के बिमेन विद्यारी के अलग अलग उत्तर दियों हो कि हो सकता है आपने स्वrowsक Azmi किसनों के बहुत से दूसरे एंगल से आप लोग अच्छा उसे बता रहे हैं, कोई दूसरा होगा आपका दोस्त होगा या आपका कोई भी मेंबर होगा, वो क्या करेगा कि दूसरे नजरीय से उसे देखेगा, कहेगा इस हिसाब से विकास सील्डे से, समझ रहे हैं, लेकिन क्या सभी विचारों क क्या कार करने का कोई वेतर तरीका है, क्या इस विचार से बहुत से लोगों को लाब होगा या कुछ को हो, कि राश्टी विकास का अभी प्यार, इन सब भी सब पिसनों पर विचार करना है, आओ इन पर भी विचार कर लेतें हम लोग, निमलिकित इस्तिदियों उपर मैंने कहा ना कि इस तरह के चित आपने देखा होगा कि कहीं जगे आपको दे दिये जाते हैं इनके बारे में विच्छाल लिखने के लिए कहा जाता है इससे क्या होता है आपकी सोच विक्सित होती है एक तरफ आपको देखा जा रहा है कि यह BIP मल्टी बनी होई है यानि कि 2- 3-4-5-6 कई 10-10-15-15 मंजे मकान उसके बाद आप देखेंगी एक तरफ आपकी जोपडी यह वही हाल है कि मुंबई में आपने देखा होगा कि एक तरफ तो बड़े-बड़े माइल खड़े हुए और दूसरी तरफ खाने के लिए नहीं और जोपडी में बंचे देखने को म आप लोग कभी इन तरह की जोपडीयों की तरफ भी जाकर देखलिया करेगा बहुतर समझ में आएगागा तो इनके लिए विखास का आधर क्या होगा जो नीचे के उद्द hazard में ईनके लिए दया जिन्दिकी जो भी पानी की आ आप समझ सकते हैं या पानी की बीविशता ब वीडभाड मिली, उन्हें मतलब अगर टरफ कहीं अपने काम से जा रहे हैं, तो टरफ भी कम रहे हैं, बेदेशों में जाने की अच्छी सुविधार है, तो एक तरह से आप उसी तरह से लिख सकते हैं, कि आपकी ज़ूरतें अलग हैं, और अगर आप इस महलों की सोच रहे है में आप इस महें रह रहे हैं, तो अगर अगर अपने आपको यहां से रह रही हैं, जोपरियों में तो कभी अपने आपको यहां देखिय का आपको अपकी चाहरतें बढ़ जाएंगी, एक जहार ने 500 तन तरल जहरीले अवसेस एक सहर की दूसरे खुले घर और आसपास की समुद्र में डाल दिये या अफीका देश के आईवरी कोश्टर में अभी अवित जान सहर में हुआ इन खतरनाग जहरीले अवसेसों से निकलने वाले दूहों से लोगों ने जी मितलाना, चमड़ी पर ददोरे पढ़ना या खोड़े पढ़ना, बेहोस होना दस्त लगना इत्यादी की सिकायद की एक महिने के बाद साथ लोग मारे गए बीस अथ बताल में भरती हो विसाखतता के कारण 26,000 लोगों का इलाज किया गया पैटॉल और दातों से संबंदित एक बहुराश्टी कमपणी ने आईवरी कोष्ट की एक इस्थानी कमपणी को अपने जहास के जहरे लिपदा ठेकने के ये ठेका दिया था आप लोगोंने कऊ कई साउथ की मूवी ये देखे होगी उसमें क्या होता है कि कई electronic सामान होते हैं और कई विदूसरकारी सामान होते हैं जो आपने देखा होगा कि विदेशी क्या करते हैं उसमें ले आते हैं एक मूवी से आप समझ सकते हैं और वो डंप ले आते हैं वहा तो निश्चित रूप से विकास तरीकों में भी भिननेता हो सकती है अगर आप ऐसी किसी विवास से परचेत हैं तो आप विविन्र व्यक्तियों के तर्क जानने का परियास कीजिए यह आप लोगों से बाचीत करने करके या फिर अखवारों टेलीविजन के मात्रिम से जान स जो भी इस तरह के क्रिया कलाव होते हैं अगर एक बार में आपको समझ में आ रहा है तो आ रहा है वरना ठीक है फड़के निकल जाये गरिएगा मैं यही बोलता है हूँ कि हमेशा आप से कि आपको एंथी इजियाटी पढ़ रहे तो एक बार आप पढ़ेंगे तो आपको नॉर्मल पता चलेगा दूसरी बार आप चपढ़ेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि क्या सब्दा के लिए जरूए है आपको समझना है आपको अपना बेस बनाना है आपको आप सोचें कि आपको कच्छादस की गुक्स पढ़ के पेपर नहीं देना है इसी कि कच्छादस की पूरी रट के आपको पेपर आए उसमें लिखना है नहीं आपको एक मजबूत बेस बन जाए औहांगे जब भी आपका मेंस लिखते ह तो वहां इतनी आपकी सोचने की संता हो जाए कि आप वहां पहतर आंसर लिख सकें, यही आपका उप्दिस रहता है, विविन्य देशों या राज्यों की तुलना कैसे की जाए, आप पूछ सकते हैं कि अगर विकास का अर्थ अलग-अलग हो सकता है, तो फिर कुछ देशों क विक्सित और कुछ को आविक्सित कह सकते हैं, कैसे कहा जा सकता है, इससे पहले कि हम इस बिसाय पर आये, एक अन्ड पिसनी के बारे में सोचते हैं, जब हम विन्य-विन्य चीजों की तुलना करते हैं, तो उसमें सम्मानता हैं और अंतर दोनों ही हो सकते हैं, हम इनकी तु हो सकता है कि सबसे स्वस्त विद्यार्थी सबसे बड़ाकू विद्यार्थी ना हो, सबसे बुद्धिमान विद्यार्थी हो सकता है, मित्यता विवार ना रखता हो, तो हम विद्यार्थी की तुला कैसे कर सकते हैं, हम जो मादधन पर रयोग करेंगे, वह है तुला के प्रगति के बारे में मानक चाहिए तो हम उसे कहते चुनेंगे। सामानता व्यक्तियों की एक या फिर दो मत्पूर विश्च्टता हैं लेकर उनके आधार की तुल्ना करते हैं। तुल्ना के लिए क्या मत्पूर विश्च्टता चुनी जाएं। इस पर मदवेद हो सकते हैं। विद्याद्तियों का मिद्धिता पूर विवार और सहे उभागना। उनकी रचनात्मक और उनकी प्राफ्त अंग। यही बात क्विकास पर भी लागू होती है। देशों की तुल्ना करने के लिए उनकी आये सबसे मत्पूर विश्च्टता समझी आती है। आप समझते नहींते हैं कि विकसित दिल, विकासिले, देश, अलप विकसित देश, तो इनका इसी तरह से तो विभाजन किया जाता है। जिन देशों की आये अधिक हैं, उन्हें कम आये वाली देशों से अधिक विकसित समझा जाता है। जैसे अमेरिका, यह इससे समझ पर आधारत है कि अधिक आये कारत है कि मान भी है, आप सकता होगी सभी वस्तुओं का अधिक होना। जो भी लोगों को पसंद है, जो उनके पास होना चाहिए, बेवन सभी वस्तुओं को अधिक आये के द्वारा प्राप्त कर पाएंगे। इसलिए जानदा आये अपने आप में एक मात्फून लक्ष समझा जाता है, और समझे आप भी सोचिए कि आपके घर में अगर भी बहतर आया है और बहतर इंकम है तो आपकी जो भी जीवन सही होगी वो बहतर समझ पाएंगे। आप अगर कभी मौल में जा रहे हैं और आपका बच्चा अगर कुछ मांगने लगता है तो आपकी अगर बहतर इंकम है तो आप तुरंट दिना देंगे उसकी आप जो भी आकान चाहेंगी अप एक चाहेंगी वो पूरी कर सकते हैं लेकिन आप सोचिए कि आपकी इंकम लो हमतब्य है यहा रही कि कहने का मतलब है कि आप एक परिवार की आये कैसे क्रसकते हैं एक देश एक परिवार ही समझ लीजे न लेकिन देशों के वीच्ट तुलना करने के लिए कुल आय इतना उपयुः उप माफ नहीं है क्योंकि देशों की जन सं Cashham अलग-लग होती है कुछ आय की तुलना करने सिर्ए हमसे या ज्याद मुझे एक बात समझमें नहीं आती है, आप सोचिए, कि कई देसे एं अमेरिका की जन संख्या हमसे बहुत कम है, समझ दें, और हमारे देस की जन संख्या बहुत जाना है और अगर आप सोचिए कि आपके हां जो भी औस अउसत आय निकालेगे, तो आप सोचिए कि औस आय तो कि निकल आए चलिए 20,000-50,000 जितनी भी लिख ली हो 20,000 मान लीजिए आप तो कम से लगए मान रहा हूं या मतलब कोई कि लिए रहां किड़े नहीं रख रहा हूं 20,000 हो गई आप कहेंगे कि हमारे देश के पिती व्यक्ति आए 20,000 है क्या आपको लगता है कि सभी व्यक्तियों की आए 20,000 है आपको कई ऐसे भी मिलेंगे जो 2,000-3,000 रुपी कमा रहेंगी कई बेरोजगार बैठी हुएं कई दूसरे पर डेपेंड हो रहते हैं तो इसमें भ 12,056 डॉलर पिती वर्स या फिर उससे अधिक है उससे संभड़ देश और बेड़ देश जिनकी पिती बेखती आए 995 डॉलर यानि कि अमेरिकी डॉलर पिती वर्स है उससे कमें उन्हें निम्ना आयवाली देश कहा ज़ता है कहा गया है यानि कि कहने का मतलब है कि जिसकी 12,056 डॉलर अमेरिकी डॉलर है उसे क्या कहेंगे संभड़ देश यानि कि विक से देश और जो 995 से कम है अगर 995 डॉलर से कम तो उन्हें निम्ना आयवाली देशों में रखा जाता है भारत की अगर इस्तिती की बात करें तो मद्दा आयवाली देशों में भारत को रखा जाता है यानि कि विकासी देशों की सेंडी में क्योंकि उसकी पिती ब्यक्ती आये 2017 में के बल 1820 1820 अमेरिकी डॉलर पिती वर्ष थी समर्द्य देश हों जिनमें मतपूर के देश और कुछ अन देश चोटे देश सामिल नहीं है को आम तोर पर विक्सित देश कहा जाता है अमेरिका को आप लेख सकते हैं विक्सित और वाके आप देखते हैं नमालिया ये हो गए सभी आपके अल्ब विक्सित और भारत हो गया है इसे आप कहे सकते हैं विक्सित ठीक ओसट आये एक भी ओसट आये तुलना के लिए उपए होगी है फिर भी ये आसमानत्य चुपा देती है उधारण के लिए दो देस का और खा पर विचार करते हैं सलता के लिए हम मानते हैं कि कि पित एक देस में पांच निवासी हैं तालिका में एक दसम्मलों पांथ दिए गए आकड़ों के इनुसाद दोनों देसों की औस्त आयर निकालना है यह आप हम भी जानते हैं, आप भी जानते हैं, कि एक देश की पांच निवासी, यारी की पांच लोग जनसंख्या नहीं हो सकती है, यह बस हमें मानना है, हमें समझने के लिए बताए जा रहा है, दोनों देशों की तुलना की अगर बात करें हम लो, तो 2012 में आंगरोकों की मा से क्या है, यानि की महिने की आहीं, रूपिय में दी गए हैं की, यह देश का हूग गया, और यह देश खा हूग गया, यह एक ब्यक्ती हो गया, दूसरा, तीसरा, चोत्रा, पांच है, आप देखेंगे यहां की, जो एक की है, इसकी 9200, दूसरे की 10500, और तीसरे की 9800, दू खाकी बात करें तो पांच सो पांच सो पांच सो एक दो तीन चार की और जो पांच बाव यक्ती है ए अर्तारिस हजार रुपे है इसकी इस तरह से ओसत आय निकालेंगे तो आपको एक अच्छी खासी इंकम दिखेगी लेकिन आप सोचिए कि इन लोगों के बारे में सोचिए पांच पांच सो आय वाले तो एक समय आप समग सकते हैं कि मुखे सम्मानी को आप रख देजिए या इस तरह कि जो भी बड़े आदमी हैं उन्हें रख दीजिए और एक आप जुगी जोपड़ी वाले को रखिए जब औस आय आप निकालते हैं तो सब को जोड़के निकाल पाहिती है क्या आप इन दोनों देशों ने रहे कर समाण रूप से सुखी होंगी क्या दोनों देश बराबरद विख्षत हैं साइध हम में से कुछ कुछ लोग देश खाँ में रहना पसंद करेंगे अगर हमें यह अस्वासन हो कि हम उस देश की पांच पे नागरिक तो सायद हम में से जाना लोग देश का में रहना पसंद करेंगे। ऐसा इसलिए क्योंकि अग़िपी दोनों देशों की ओसताय का एक समान है। देश का की लोग ना तो बहुत हमीर हैं और ना ही गरीब हैं। और एक बहुत हमीर है। इसलिए अग़िपी ओसताय तुल्ला के लिए उपयोगी है। लेकिन इसमें यह पता नहीं चलता है कि आए लोगों में किस पेकार विद्धित है। आप अपने देश की ले लीजे ना इस्तिति। आप भी अपने परिवार के मेमरों भी देख लीजे। और आपके आज पास जो जोबडी में लोग रहती हैं उनकी भी देख लीजे। तो इससे आप लोग बेहतर समझ पाए। गरीब भीहीन तथा अमीर भीहीन व्यक्तियों का देश हमने कुर्सियों को बनाया तथा उनका उपयोग करते हैं। गरीब तथा अमीर व्यक्तियों के देश हमने कुर्सियों को बनाया तथा उसने ले दिया। यानि कि कहने के मतलब इन लोगों ने बनाया इसने किस तरह से कपजा कर दिया। और इन ही ने बनाया इन यही उपयोग कर रहे हैं। इसने संबंदीर भी questions दिये गए, नहीं आप देख सकते हैं। अब बात करते हैं हम लोग AI और UN मापदन्ड देखते हैं। जब हमने व्यक्तिगस आगंचाओं और लक्षों को देखा तो पाया कि लोग केबल बहतर, AI के बारे में ही नहीं सोचते बलगी बे अपनी सुरक्षा दूसरों से आदर और समानता का वेवार पाना। आजादी इत्यादी जैसी लक्षों के बारे में भी सोचते हैं। अब आप से ही कह दिया जाए, आप ही सोची है। आप से कह दिया जाए कि आपको एक अलाक रुप्य महिने का महिना दे रहा हूं। आप पाकिस्तान में रहने लगिए। आप उसलाके में रहने लगेए अफदालिस्तान में जहाँ आतंकीयों का मतलब साया चाया रहता है, आपको सुवह को भी मालूँ नहीं है, कि आपको सुवह आप जिंदा मिलेंगे या नहीं, आपको कैई अलाखे ऐसे भी हैं, कि आपको यह भी पता नहीं है, कि आप आप या आपको अपनी लिए इसी पेकाल जब हम किसी देश या छेत के बारे में सोचते हैं तो हम वह सताय के अतरिक्त अनमात्पून लख्चरों के बारे में भी सोचते हैं एक विसेशथाय क्या हो सकती हैं इंका निरुक्चन हम एक उधारन के दवारन करते हैं तालीका एक दसम्दों तीन में हर्याना केरल और विहार की पिति बेक्ति आये, पिति बेक्ति आये, तरसाती है, बास्तों में ये आकरी वर्स 2015-16 की, वारत्मान कीमतों पर पिति बेक्ति निवल राज्ची गहरेलू उत्पात के हैं, अभी हम इस जटल सब्द का क्या देते हैं, मौटी तोर पर हम इसे राज्ची की पिति बेक्ति आये माल सकते हैं, हमें देखते हैं कि इन तीनों राज्चों में हर्यार्णा की पिति बेक्ति आये सबसे अधिक है, और विहार सबसे पीछे है, इसका अर्थ है कि ओस्तन हर्यार्णा में एक बेक्ति एक बर्स में हर्याडा सबसे अधिक और विहार सबसे कम बिक से राज माना जाएगा अब हम इन तीनों राज्यों के कुछ और आकडियों पर नज़र डालते हैं जो की तारिका एक दसमलोग चार में दिये हैं यहाँ आप पहले देख लिए हर्याडा की कितनी है याद रखिए यह आकड एक लाग चालीस अजार एक सो नफ़े विहार की आप देखेंगे एक तीस अजार चार सो चंवाट और याद रखिए आपका बजट आता है तो उससे पहले आपके जैसे अब 21 का बजट आया तो 20-21 का बजट आया लेकिन जो आर्थिक सर्वेक्षन होगे वो 19-20 के होगे य हर्याणा केरल और विहार की कुछ तुल्नात्म काकड़ों की बात करें हम लोग ए राज जोग है सिसु मित्यवदर पिती एक जार ब्यक्तियों पर 2016 की बात है साफचरत दर 2011 की निवल उबस्तिती अनुपाद पिती व्यक्ति एक जार सो ब्यक्ति उच्चेतर यानि की आयू केरल की बात करेंगे तो सिसु मित्यवदर एक हजार ब्यक्ति यानि कि आप देख सकते हैं कि सो दस यानि की केरल बहतर itorsल्टिति में है शिक्चा करें में आप केरल को बहतर देख सकते हैं और यहां निवल उपस्तिति इनौपात उच्च्चितर त्रे सका है थैरा सी सः त पात में 43, यानि कि इसमें भी पीछे है आपका, इस तालिका में प्रयूप किये गए सब्दों की व्याक्या, सित्यू मित्यदर, किसी बरस में पैदा हुए 1000 जीवित बच्चों में से, एक बरस की आईव से कम से पहरे मर जाने वाले बच्चों की अन्पात होता है, यानि कि आप देखिए कि हर्याणा में 1000 बच्ची एक बरस में पैदा हो रहे हैं, माल लीजिए 1000, इससे होती तो जाना है, तो उसमें एक साल की बीतर, कितने बच्चों की मित्ती हो जाती है, तो उनकी हो जाती है 33, 1000 पर बात कर रहा हूँ, ठीक है, वहीं केरल में 10, केरल में 20, साक् जनसंक्या का अनपात होता है, यानि कि साक्षर लोगों में उन्हें जुड़ा जाता है, जो 7 वर्स या उससे अधिक आयू के लोग होते हैं, तो इन्हें देखेंगे तो आप देखेंगे कि हर्याणा में 82 पितिसत लोग साक्षर हैं, केरल में 94 पितिसत, बिहार में आपका जा रहे हैं, 14 से 15 वर्स की आयू के, तो आप देखेंगे किरल में सबसे जाना, और उसके बाद हर्याणा में, और बिहार में सबसे कम, इसलिए मैं बोलता हूँ ना कि आप देखेंगे किरल हर मामली में सबसे बहतर है, स्वास्त में देख लीजे आप लोग, और बिहार में आप समझे रहें, सिसु मित्ती उदर क्यों जादा हैं, क्योंकि आप सोचिए स्वास्त की विवस्था नहीं होगी, जब भी बच्चे को जनम दे रही हो कोई महला, तो उस समय अगर बहतर सुगधाय ना मिलती हो, तो आप उनकी स्थी समझे, और साख्षर्दा का मतलब यह है कि आप सोचिए कि जब पड़े लिखे बच्चे नहीं होगी, तो आप गरीवी देखेंगे, आप बेरोजगारी देखेंगे, आप राजी का हाल देख सकते हैं, यह तालिका क्या दरसाती ही कि तालिका का पहला इस्तम दिखाता है कि केरल्व है, एक हजार जीवत पैदा हु कोई बच्चों में से, 12 बच्चे एक बर्स की आयूग तब पहुंचने से पहले ही मर जाते हैं, लेकिन हर्याणा में अनपात और बुरा है, 36 जो केरल की तुल्ला में दो बुना से भी जाता है, दूसरी और हर्याणा की पिति व्यक्ति आए केबल केरल से जाता है, जैसा कि एक दसमलो तीन तालिका में दर्सा आए गया, जर्णा सोचिए कि हमने माता-पिता के लिए आप कितने प्यार हैं, या सोचिए कि सब लोग कितना पिसन होते हैं, जब कोई बच्चा जनम लेता है, अब ऐसे माता-पिताओं के बारे में सोचिए जिनके बच्चे अपने पह के हैं, 2016 के हैं, तो हम बहुत पुराने समय की बात नहीं कर रहे हैं, या हमारी सुतनता के 70 वर्ष बात की बात हैं, जब हमारे देश के बड़े सहर उची-उची एमारतों खरीदारों खरीदारी के लिए सौपिंग मॉल से भरे हुए हैं, समस्या सिसु मित्य उधर पर समाप नहीं होता थी हैं, तालिका का अंतिम इस्तम दिखाता है कि बिहार के लगबग आधे बच्चे कच्चा अटबी की बात इस्कूल नहीं जा रहे हैं, अर्था तेदी आप बेहार की इस्कूल में पढ़ते होते हैं, तो आपकी प्यारमी क कच्चा के लगबग आधे से अधिक बच्चे गायव होते हैं, जिर बच्चों को इस्कूल में होना चाहिए था, बेवाह नहीं हैं, अगर ये आपके साथ होता तो आप अभी या समना पढ़ बाते हैं, जो पढ़ रहे हैं, आप ही सुचिए कि आप अगर कच्चा चटवी या आटवी में अपना स्कूल छोड़ दे थे, तो क्या आप लोग कच्चा दस्वी की विताफ पढ़ रहे होते हैं, नहीं कभी नहीं हैं, अधिकाल सिस्वों को बन्यादी सुविधाय भी नहीं मिल पाती हैं, यानि कि उन्हें जो भी सुविधाय होती हैं, स्वास्त केरल के उसद ब्यक्ति की आए से अधिक है, यानि कि जो हर्याणा में एक ब्यक्ति की आए है, केरल के एक ब्यक्ति की आए से अधिक है, मतलग पती ब्यक्ति आए से, लेकिन इन महत्पूर छित्रों में होगा केरल से पीछे हैं, लेकिन बाकी आप देख रहे हैं, फिर चाह आपका जो बच्चों की मौत में देख लिए उसमें केजल से पीछे आई इसका कारण यह है कि आए आवस्यक नहीं है कि जेव में रखा रुप्या बे सबही बस्तुएं और सिवाएं खरी सके जिनकी आपको एक वेटर जीवन के लिए आवस्यक्ता हो सकती है नागरिक कितनी भौतिक बस्तुएं और सेवाएं प्रेयोग कर सकते हैं इसके लिए आए अपने आप में संपूर रोप से परयात सूचक नहीं है वो धारन के लिए सामनता आपका दर्ब आपके लिए पीदूसर मुक्त बातावर नहीं करीच सकता या बिना मिलावट की दवा आपको नहीं दिला सकता है जब तक आप ऐसे समदाय में ही जाकर नहीं रहने लग जाते जहां यह सुगधाय पहले इससे ही उपलग है दर्ब आपको संकरमक बीमारियों से भी नहीं बचा सकता है जब तक कि आपका पूरा समदाय इनके बचाओ के लिए कदम नहीं उठाता आप उसी तरह से ले सकते हैं आप लोग कि आपके पास पैसा है इसमें कोई सक नहीं है लेकिन आपके पास हरतरह से सुगधाय नहीं हो सकती है अब आप पैसा बचा के रखे रहे हैं आपके नहीं हमारा पैसा रखे रहे हैं यह हमारे पास आया इंकम जादा है ना तो आप ना ही आप लोग VIP घर बनवाएं और ना ही आप लोग काल खरीदें और आप जब भी जाए आप टेक्सी का सहारा लें तो आपका वो पैसा रखा है ना भली हर्याणा से लेकिन वो अपनी स्वास्त वेवस्थाओं पर ध्यान देते हैं हर्याणा की लोगों की आप देखेंगे कि इनकम अंदिक है लेकिन इसे उस लोग पर हम एंग खर्च नहीं करते हैं बास्तों में जीवन में बहुत सी महत्पूर चीज़ों के लिए सबसे अच्छा और सस्ता तरीका इन बस्तूंओं सिवाओं को सामयिक रूप से उपलद कराना है जरा सोचिए किसी इस्थानीय इलाकी के लिए सामूहिक सुरख्चा बिदान करना अधिक सस्ता है अत्वा हर घर के लिए अलग-लग सुरख्चा गाड रखना है आप क्या करते हैं अगर आपके गाउं या इलाके में आपके अत्रिक्त कोई और पढ़ने में रूची नहीं रखता है क्या तुम पढ़ पा हुए साइद तब तक नहीं जब तक कि तुहारे माता पिता तुम्हें कहीं और निजी इसकूल में पढ़ने बेजने की चमतार ना रखते हूं आप इसलिए पढ़ रहे हो क्योंकि बहुत से अन्डबच्चे पढ़ना चाहते हैं और बहुत से लोग यह मानते हैं कि सरकार स्कूल सरकार को स्कूल खोलने चाहिए और अन्य पेकार की सुविधाये उपलब्द करानी चाहिए जिस से सभी बच्चों को अपन पढ़ने का उसर में लिए और अभी भी बहुत से चेत्रों में बच्चे मुक्रोग से लड़किया कुछ बिध्य लए सिक्षा भी नहीं ले पाती हैं क्योंकि सरकार समाज इनके लिए परयाप्ट सुविधाये उपलब्द नहीं कराती है या सीधा से कहने का मतलब यह है कि आप कुए भी किसी व्यक्ती के अगर वो बच्चों के लिए उपलब्द कराती हैं चाहे फिर लड़कियों का हो या पर किसी गरीब तक लेके बच्चों का, क्योंकि आपने देखा है, ठीक है, आपके पांच भी गप्चा तक तो आपके स्कूल की सुविधा आपके गाउं में ही करवा दी गए, लेकिन उससे आंगे की जो सिख्चा होती है, उससे आप देखि चित चोटे हुए है हमारे देश में, ठीक है, और लड़कियों को बहुत जानदा पाबंदी लगाई जाती है, तब ही आप देखते हैं कि कप्चा पांच भी जब तक स्कूल है, आट भी तक आपका है, या दस भी तक है, तब तक आराम से लड़कियां पढ़ती रहती है, आप लोग देखते हैं कि उनकी संख्या में बहुत बड़ी मात्रा में आपका गिरावट देखी जाती है, केरल में सिसु मित्ती दर्ग कमें क्योंकि यहां स्वास्त और सिख्चा की मौलिक्स होगिदा है, परयाप्त मात्रा में उपलाते हैं, इसी पिकार कुछ राज्यों में सारवजी ने एक बितरन पिराली ठीक पिकार करती है, ऐसे राज्यों में लोगों की स्वास्त और पोसर रिस्ता है, निश्चित रोप से बेतर होनने की संभावना है, अभी कुछी तरह पहले मैंने एक आर्टीकल पढ़ा था कहीं, कि बुद्दिल खंड में आप देख आंगनबाड़ी में य Qian서 combine की सोविधार र यानि पोस्टि कहा हाथ जो भी आता है तो उसमसे अधिक जो आप का कार करता है यह अंगनबाड़ी का बोड़ करता हो चला जाता है, और आप समझ सकते हैं जब इस्तितीट ठीक नहीं रहेगी तो आउगी केसे बढ़ पाएगा तो मुझे लगता है कि जन्ता को जागरूप होने की आवर सकता है यहां इससे सम्मंदित एक कुश्चन्स दिये गए नए भी आप देख सकते हैं कारिकला तालिका 1.5 को देयान से बध्यन कीजिए और निम्न अनुशेदों में रेक्तिस्तानों को भरिये हो सकता है कि इसके लिए आपको तालिका की आधार को कुछ गड़ना करनी पड़े कुछ गरामीट जन्संख्या की संसरेट दर की बात करें तो प्रोसों में चेतर और महलाओं में आपका 5000 पिचले में दस से चौदर वर्स की ग्रामीड बच्चों में साक्षरता की बात करें तो 90 पितिसत और महलाओं में अगर बात करें लड़कियों में तो यहां का 82 सब्सक्राइब ग्रामीड पुर्सों के लिए आपका 76 पितिसती और ग्रामीड महलाओं के लिए इसमें आपका चमण पितिसती यही नहीं कि बहुत से वाइस कर इसकूल ही नहीं जा सकता है वल्कि इस समय स्कूल में नहीं है यानि कि इसमें से कह सकते हैं आप लोग कि बहुत से बच्चे ऐसे भी होते हैं जो इसकूल नहीं जा पाए और इनमें से अधिकतर इसकूल में छोड़ देते हैं कुछ समय पर इस तालिका से स्पष्ट है कि 30 ग्रामीर लड़कियां यानि कि कहने का मतलब यह है कि 87 ग्रामीर लड़कियां और और आपका 90-30 ग्रामीर लड़कियां इसकूल नहीं जा रहे हैं सौरी माप करिए यह आपका यहां दिया गया है सौरी माप करना यहां यहां आपका देखिए आप लोग 90-30 जा रहे हैं बच्चे ग्रामीर लड़कियां और आपके 10-30 ग्रामीर लड़कियां और आपके 10-30 ग्रामीर लड़कियां इसकूल नहीं जा रहे हैं चोड़े से 10-14 वर्स की आयू के बच्चों में से आपके 13-30 ग्रामीर लड़कियां और 10-30 ग्रामीर लड़कियां निरक्षर यानि की साक्षर नहीं होंगे मुझे लगा यहां की साख्षरों की बात कि यह रहे हैं हमारी सतंता के 68 वर्सों के बाद भी आयू के बर्ग में इस तरकी निरच्छा तिंचा जनक है, यानि कि 10 से 14 वर्स की आयू की, बहुत से अनराज्जों में भी 14 वर्स की आयू तक कि सभी बच्चों को निस्कोल, निसोल्क तथा अनिवार, सिख्छा प्रदान करने के संविध उसके बाद भी 2-4-10-50 साल तब तक भी नहीं करता है पूरा, तो यह तो हमारी अच्छा गया लिजज, फिर चाहिए हमारे नेताओं की महांता करें लिगी, कि अगर हम लोग गरीवी घटाने का अभी भी अगर दोजार भचास करक देना, तब भी गरीवी नहीं अटेगी, इसे देख सकते हैं, और एक बात और याद रखिए, आपका देखिए, दोजार दोब में 86-20 संविधान संसोदन द्वारा, आपको सिख्छा का अधिकार दे दिया गया है, लेकिन सिख्छा का अधिकार स्वास् अब आप सूचिए को आपको इतने बोलने का अधिकार दिया गया है, लेकिन कितने लोग बोलते हैं, और सिख्छा का अधिकार दिया गया है, तो गुडवत्ता पूर्ण सिख्छा नहीं है, आप सरकारी होस्पीटलों का हाल देख सकते हैं, सरकारी जो स्कूल हैं उनका भी तो घर के काम में तो हाथ बटाएगा, इसलिए वो अपने स्कूलों में नहीं बेज़ते हैं बच्चों गो. कार कलाब 3, या गयाद करने के लिए क्या हम उचित पिकार से पोसेते हैं, एक तरीका है जिसे विज्ञानिक्स परीर दिर्मान सूच कांग BMI कहते हैं, इसकी गड़ना करना सरल है, कच्चा में पितेग विद्याती अपना भार और उचाई गयाद करें, पितेग बच्चे का किलोग्राम मिलें, फिर दिवार पर एक पैमाना बना कर सिर्कों सीधा रखते हुए उचाई का सही माप करें, सैंटीमीटर में नापी गई उचाई का सही माप करें, किलोग्राम में बैक्त भार उचाई के बरक के बरक से भाग देदें, यानि कि जितनी उचाई है आपकी उसका बरक करके भाग देदें, आपको जो अंक प्राप्त होगा हुआ है, वही BMI कहलाता है, यानि की कहने का मतलब सरीर विज्ञानिक, विज्ञानिक सरीर द्रमान सुचकान कहलाता है, फिर इस पुस्तक के पेश 90 और 91 पर दी गई, आईउ अनसार BS, BMI, तालिका को देखें, आगे हम लोग बात करेंगे इसके पर, विद्यारिति का BMI सामान से कम या सामान से अधिक हो सकता है, यदि एक विद्यारिति की BMI, 2SD से 3, 2SD से 2SD के बीच हो, यानि कि मैनस 2SD से 2SD के बीच हो, बीच हो तो उससे सामान कहा जाएगा यदि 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 माइनस 2 HD से अधिक है तो वह नियून भारित है उसे अतरिक पोर्षन की आवसकता है उधारन के लिए यदि एक विद्यारिक्ति एक की आयो 14 वर्स और 8 माय है और इसकी BMI 15.2 है तो वह अल्ग पोर्षत है इसी इसी बा बांती यदि एक बांती एक विद्यारिक्ति जिसमें जिसकी BMI 28 और आयो 15 वर्स 6 माय हो तो नियून भारित कहीं उसे विद्यारिक्ति की जीवन परिस्तिती भोजन एवं ब्यायाम सम्मधि आद्थों के बिना किसी की को लचित किये सामन रूप से चल्चा करें एक बात और और हमेजयात रिखी इस तरह ऐसे क्या रहता है कि एन माप्ति रहते हैं और आपकी दिसमें अलग-अलग प्रवाने की कि कौन अलगुशन है किसी कंपो सं मिलना है तो किसी किस तरह है इस तरह से चलता रहता है एक आप लोग सुनते रहते हैं मानो विकास रिपूट हमेशा पर यह विकास की इस तरकुम आपने का परयाप्त मापदन्ड है, तो हम अनमापदन्डों के बारे में सूचने लगेंगे, ऐसे मापदन्डों की सूची लंबी हो सकती है, लेकिन वह इतनी ही उफ्यों भी नहीं रहेगी, हमें अधिक मापदन्ड चीजों की कम संख्या में आ देशक में स्वास्त और सिक्षा सूचकों का आये के साथ ब्यापक इस्तर पर विकास के माप के लिए प्रयोग किया जाने लगा है, उधारन के लिए EU NDP द्वारा विकासित मानव विकास रिपोर्ट देसों की तुलना लोगों के सेक्षडिक इस्तर उनकी स्वास देती और पिती ब्यक्ती आय के आदार पर करती है, बहारत उसके पड़ोसी देसों की 2018 की मानव विकास रिपोर्ट के कुछ संबर्द आगड़े पद्रिष्टी डालना रोची करोगा, यह याद रखिए 2018 के हैं, इसे अपडेट करते रही है, आपका करेंट अपेस अभी जो घटना पूरी कंप्लीट की हुई थे, उसमें आपका पूरा कंप्लीट की जा हुए है, उसे भी आपके काफी कुछिन्स करेंट से समझ जाते हैं, तो इसमें सबसे बड़ी बात यह नहीं बद लेंगी, मानव विकास रिपोर्ट को तयार करते वक्त, क्या किया याद रखा जाता ह है, तो लोगों की सेक्षेक इस तर भी याद रखा जाता है, उनकी स्वास्तित्ति और पिती बेक्ती आयके आधार पर भी इनकी यही रिपोर्ट तयार की जाती है, कई बार कुछ चैस बन चुका है, कि मानव विकास रिपोर्ट को तयार करती समय, किन-किन बातों का देहन जाता है, तो इन्हें अच्छे से याद रखिए, बस 2017 के लिए भारत वो उसके बड़ोसी दिसों के कुछ हांक्रे दिये गए हैं, सिर्य लंका की देखेंगे आप लोग, तो सकल राष्टी या इति बेक्ती अमेरिकी डॉलर में है, 2011 की क्राय सक्ति चम्धा किन सार, जनम की समय संभावित आयू, 2017 केंसार, विद्यालाई उसत आयू, 25 बर या उससे अधिक, 2017 केंसार, विस्समानव विकास सुचकांग क्यान्याई की, HDI का किर्मान्थ, आपका HID, HDI का किर्मान्थ हो गया, 2016 का है, स्री लंका की अगर हम लोग बात करें, तो स्री लंका की बात करें, तो इसकी क्राट जो सकल राष्टी आया है, वह आपकी 11,311,000, 312,000, 326 डॉलर, अमेर की डॉलर, और जनम की समय संभावित आयू, 75 बरस, 75 बरस, और विद्यालाई उसत आयू, 25 बरस वया उससे अधिक, 10.9 बरस, और आपका 76 बरस बात करें, तो 6,353,000, अमेरिकी डॉलर में है, पितिवेक्ती, अमेरिकी डॉलर में आया है, शकल राष्टी है, आया है, और इसका जो अगर हम लोग जनम की समय संभावित आयू की बात करें, तो यह आपकी 68 बरस आयू, और विद्ध्यालाई आयू, 25 बरस आयू, 6.4 और 130 बर पढ़ें, इसके बारे में मैं बता देता हूँ कि 2019 के जो रहे आक्रिती, इसमें भारत को 129 बरस थान में लाग रहा है, ठीक है, यादर की, बाकी आप देख सकते हैं कि नैपाल और भारत आपसे बहुत नीचे, ठीक, हैं कि HDI के अर्थ होता है, मानोविकास सुचकांग उपर दीगी इतालिका में, HDI सुचकांग किरमांग कुल 189 देशों में से है, यानि कि कहने का मतलब है कि 100 जो इसकी जनगरना होती है, मानोविकास सुचकांग की, इसमें 189 देश सामिल किए गये थे, उन में से आपके भ गयर नाम सेइसपष्ट है, भैक्ति की जनम के समय, उसताईप की संभावना दर्साई घी पिती, आईकि गरना सभी देश के लिए डौलर में की जाती है, ताकि उसकी तुल्ना की जा सके, या इस तरीक हिसे भी किजाती है, कि एक डौलर किसी भी देश सामान मात्रा में बस् स्रिलंका के रुपय की अलग जो भी करेंशी होगि, उसकी अलग होगी। पाकिस्तान की अलग होगी। बागी अलग देशों फानी होगी। तो इसलिए क्या किया जाता है GPU कि अपने आके जितना डॉलर की कीमत होती है अपने आके डॉलर से इसे कमपरव pressing कर लेते हैं तुल न तो डॉलर अगर 70 में है अभी, तो आपका 70 में आपकी हाई मिल रहा होगा, अमेरिका में भी उतना ही में, अगर रुपे में हम बदलना चाहें, और आप सुचिए, वहाँ भी इसी तरह आप देखेंगे कि, जो स्री लंका की करेंसी होगी, वो अपने हिसाब से एक डॉलर हो, लेकिन डॉलर डॉलर रहे गाए, हो सकता है कि आपकी जो मुद्रा है, इसकी क्रेस्ट समता नीचे हो, इस पर डेपेंड नहीं करता है, ठीक है, क्या यह आफ्चे जनक नहीं है कि हमारे बडोस का एक छोटा साथे स्री लंका हरविसय में भारत से आंगे, और हमारे जिसे ब हरत से आहिम सम्मावित में पीछे नहीं है, HDI के परी कलन के लिए बहुत से सुधारों का सुझाओ दिया गया है, मानों विकास रिपूर्ट में बहुत से एक नए गटक जोड़े गए, लेकिन मानों के विकास से पहले यह बात इसपरश्ट कर दी गई, कि विकास महत्पू है, लोगों का स्वास तो उनका कल्याण सबसे अधिक जरूरी है, एक बात और हमें से याद रखिए, आप चाइना को यह आप ले लेगे, चाइना आपके दो साल बाद आजाद होता है, आप 1947 में आजाद हो जाते हैं, चाइना उननचास में जाकर आजाद होता है, फिर भी अभी इंडेक्स, जितने भी इंडेक्स आते हैं, लगवख लगवख उनमें सभी में आपका चाइना हमसे आगे ही रहता है, और एक और बात याद रखिए, आप लोग की, हम लोग देखिए कि GDP के मामले में चाइना कहा जा रहा है कि अमेरिका को भी पीछे छोड़कर अभी का हटता है, चीन अपना दबदबा ठोब देता है, विकास की दाडियता की बात करेंगे हैं हम लोग, तो हमने विज़ की को अपने पुरवजों से उत्र अधिकार में पराप्त नहीं किया है, हमने इसे अपने बच्चों से उधा लिया है, कहने का यहां सिधा सा है कि आप अगर पर्याबन का उपयोग कर रहे हैं, जल का उपयोग कर रहे हैं, पर्याबन को नुकसान पहुंचा रहे हैं, तो इस एसाब से उसका उपयोग करिए, कि ऐसा नहीं कि हमारे आने वाली पीडी इसके लिए तरस जाए, तो हमें इस तरह से उपयोग करना कि हम लोग जब किसी से रिड़ लेते हैं तो बड़ी बच्चा-बच्चा के वैसा खरज करते हैं उसी तरह से हमें सोचना चाहिए कि हम अपने बच्चेयों आने वाली बच्चों से उधार लिया हुए हम विकास की कुछ जिस तरह की तरह भी परिभासित करें अभी के लिए म लेकिन 20-20 सदी के उत्रायड से बहुत से बिग्जानिक यह चेरतावनी देते आ रहे हैं कि विकास का वर्तमान पिकार उच्चत धार्णी है नहीं है यानि कि विकास आपके आने वाली पिडियों के लिए अच्छा नहीं है क्योंकि आप देख रहे हैं जिस तरह से भागी महादीपों के वारे में सूफ सकते हैं कि क्या इस्तिती बन सकती है उधारन के लिए एक समझेए भारत में भूमीगत जल स्थर है हाल के पेमाडों से पता चलता है कि देश के कई भागों में भूमीगत जल के अतिदू उपयों होने का गंबी संकट है तीन सो जलों से सूचना मिली है कि वहाँ पिछले 20 सालों में पानी के इस्तर में 4 मीटर से अधिक की गिरावट आई है देश का लगबग एक तयाई बाग भूमीगत जल बंडारों का अतिदू उपयों करा है यदि इस साधन के प्रेयों करने का वर्दमान तरीका जारी रह तो अंगले 25 बरसों में देश का 60-30 सालों बाग इस सालन का ती उपयोग करा है बूमीगत जल का अतिदू उपयोग विसेश रूप से पंजाब और पश्चिमी उतर पिदेश के किरसी की दिरिष्टी से संबर्द चेत्रों मद्द और दस्चिन बारत के चट्टानी पठार पठारी चेत्रों कुछ तैट वर्थी चेत्रों और तेजी से विक्सित होती सहरी वर्थियों में पाया जाता है एक बात आप लोगों ने देखे होगे यह आपकी 267 के करीब की आप सोची उस समय आप लोग होंगे अच्छे से समझिया है होंगी मतलब कई लोग आपकी का जाबरूख भी होंगे तो कुछ समय पहले आपने देखा है कि हुआ इतने भर जाया करते थे कि आप हांसे उससे पानी निकाल सकते थे और आज इस्तिति देखिए कि आप लोग कितने गहराई कि अगरते जारे हैं कुए होगी पर भी पानी नहीं है तो क्या है कि हम लोगों ने देखिए पानी उतना ही है बारिस होती है उस पानी को अगर सिंचे मतलब एकटा करके अगर धर्ती में ना जाने तो धर्ती की जो जन धारन चमता होती हो पिरती जाएगी यही हो रहा है आप उसे भी देख सकते हैं कि जब तालाग जहां बनाओ वहां कुवों का हल देख सकते हैं आप लोग कि वहां देखेंगे कि कुवे मुए से भरे रहते हैं फोल भरे रहते हैं क्योंकि वहां पानी धर्ती ने पीलिय पूरति परक्यती करती है. लेकिन यहां भी हम इन साद्नों का अती उपЬयोग कर रहे हैं। उदालिंक्ति नी भूमी का जल यदि वरसाद द्वारा हो रहे ही पूर drownatsー पूरति से अधिक प्रयोग करती हैं। तो हम इस साद्नों का अती उप्योग कर रहे हैं। अब देखिए बरसा हो रही है लेकिन हम क्या देख रहे हैं कि सहरों में आपने देखा है कि पक्की सड़के मन चुकी हैं तो यह क्या होता है कि बहते हुए जल नाली-नाली से होते हुए नदियों के द्वारे यह महासाग्रों में चला जाता है समझे रहे हैं अगर हम लोग इन्हें रोक देए एक जगे बांग बना दें तो धर्ती में जो ही पानी होगा वो चला जाएगा धर्ती में रिसकत और आपकी धर्ती की भूमी गज़त जलोगा वो उसका इस्तर ठीक बने रहेगा गयर नभी करणी है साधन वो है जो बरसों से प्रयोग के पश्चाथ समझत हो जाते हैं जैसे कोईला ले सकते हैं कच्चा तेल पर डॉलियम ले सकते हैं यह एक समय के बाद ख़तम हो जाएगे और नभी करणी का मतलब हो गया हवा हो गई यानि कि यह कभी नहीं ख़तम हो जब तक आपका जीवन रहेगा, तब तक तो यह संभाव रहेगा, जैसे सूर का पिकास हो गया, जल हो गया, आप लोगों ने अभी एक सब्सक्राइब हो गया, यानि कि आप इस पर जोड दिया जा रहा है, क्योंकि आपको पता है कि एक समय के बाद कोईला खतम हो जाएगा, फिर हम पूर्जा कहां से लाएगे, तो इसके लिए आपका नभी कंडिये साधनों पर जोड दिया जा रहा है, कि इन से अगर हम लोग कूर्जा पराप्त करने लगे हैं, आपने सोलर पार्ट सुना होगा, एमपी रिवा में भी सबसे बड़ा बनाए गया है, तो उसके बा लोग कुईला यूच कर रहे हैं, यह लाखों साल पहले का है, इसे बनने में हजारों लाखों साल लगे, उसके बाद आज हम लोग यूच कर रहे हैं, कभी-कभी हम हमें ऐसे नए साधन मिल जाते हैं, जिनके बारे में हमें पहले कोई जानकारी नहीं थी, नए स्रोष जिसके बारे में हमें पहले जानकारी ना हो, इसके लिए हर समय खोज चलती रहती है, और नीचे दी गई तालिका को देखिए, प्राक्तिक संसादनों का दुहन, कच्छे तेल के लिए निम्नापरों को देखिए, तालिका एक दसंबलाव साथ कच्छे तेल की अतरिक्त भंड साथ, यहाँका बैटल, हजार मिलियन बैटल में, इस सत्तर बर्स तक चलेगा, सेवतराज अमेरिका पच्छास हजार मिलियन बैटल, यहाँका दसंबलाव, पांच साल चलने की उम्मीच दर्स हो, और विस्टो में आपका यह 1696, यहाँका पच्छास दसंबलाव, पांच बर्स चलने का है, यह तालिका कच्छे तेल के बंडारों के अनुपमान कुदर साती है, अधिक मात्कूर यह है कि यह बताती है कि यदि कच्छे तेल का परियोग बर्तमांदर पर चालू रहे, तो यह बंडार कितने बर्स चलेंगी, यह संपूर विस्ट के लिए किन्तु अलग-अलग देशों की अलग-अलग इस्तियां यह बंडार केवल 50 बर्सों में समाप्त हो जाएगी, बारत जैसे देश इसके आयात पर निर्वर है, जिसके पास तेल की परियाप्त बंडार नहीं है, हमारी बाहरत ता आपने सुना होगा कि हम लोग 70-80% कच्छा तेल आय भंडार तो कम हैं, लेकिन भी इसे सैन और अर्थिक सकती के द्वारा पाना चाहते हैं, विकास की धार्णियता का विसन इसकी प्रक्यती और पिक्रिया के बारे में कई अन्मूल नई विसे खड़े कर देता है, अब आपने देश ऐसे भी हैं जो तेल की निर्यात पर निर् जान रहे हैं, वो भी जान रहे हैं कि एक समय के बाद तेल कितम हो जाएगा, तो उन्हें देश को चलाने के लिए कोई दूसरा रास्ता तो चुनना होगा, परियावण में गिरावण की परिडाम राष्टी है, और राज्य सीमाओं का ख्याल नहीं करते हैं, यह एक्छेत या देश्गत बिसाय नहीं रहे गया है, हम सब का भविस्पर जुड़ा हुआ है, विकास की दायनीता तुलांतमक इस्तर पर ग्यान का नयाद छेत है, जिसमें विज्ञानिक अर्थ सास्तिरी दार्षने को और अन सामाजी विज्ञानिक मिल जूर कर काम कर रहे हैं, विका जाना चाहते हैं, हमें क्या बनना चाहते हैं, और हमाला लक्ष क्या है, इसलिए विकास पर बहस जा रही है, और एक बने रहेगी, इसी अध्याय से संबंदिती आप पुस्टर्स दिये गए हैं, यह आप लोग देखते रहे हैं, और एक से दो बार आप बुक्स पढ़िए आराम से समझ में आजाएगा, क्योंकि इसमें ऐसा कुछ नहीं मिलता है, जो समझ में ना है, ठीक है, बहुत अच्छी विक्स लिकी लिए, तो दूसरे लिप्टर में हम लोग मिलते हैं, भारती अर्थवस्ता की छिद देखेंगे हम लोग उसमें, चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे, NCEIT, कक्छा दस्वी की अर्थ सर्थ है, यानि की एकोनोमिक्स के बारे में पढ़ रहे थे, जब भी आप इसे खरीदेंगे, तो इसके मुक पेश्ट पर लिखा रहेगा, मैंपेज पर, आर्थ एक विकास की समझ कक्छा दस्वी के लिए, ठीक है, तो इसमें हम लोग एक चैप्टर आपका खतम कर चुगे थे, विकास देख चुके थे, आज बात करेंगे, हम लोग भारतीय अर्द्रवस्था की शेक्तर देखेंगे, कुछ निर्देश दिये गए, यसे पढ़ लेते हैं, उसके बाद हम लोग आगी चलते हैं, याद रखिए अगर इसकी तैजारी कर रहा हैं, तो इन्हें पढ़ ले, बहतर स्कूर कर पाएंगे, अभी कल ही में कही इंटर्व्यू देख रहा है किसी का, तो वहां कोई बता रहा था कि बिना NCEIT पढ़े, इसका सेलेक्शन हो गया, उसका सेलेक्शन हो गया, देखिए हो गया हो गया, उसने हो सकता है, समझे रहे, लेके हम लोगों अगर आप किसी बोर से है, फिर चाहिए MP बोर हो गया, यूप बोर हो गया, भी हार्पी बोर हो गया, तो इसके लिए क्या रहता है कि बेस बनाने के लिए बहुत ही ज़रूरी रहती है, और आप जानते हैं कि आप टेंट तक जो भी से तभी समझ सकते हैं, जब इसके घटकों या फिर चेत्रों का अध्यन करते हैं, चेत्रण वर्गिकेंड अनेक मापदनों के आधारपत किया जा सकता है, इस अध्याय में तीन पेकार के वर्गिकेंड की चर्चा की गई है, प्रात्मिक दूतियत और तितियत, संगठित आ से बल देना आवर सकें, सेवा छेत्र की तीब समझ्दी की और चात्रों का ध्यान आखिर्चित करते हुए, पुनाहा इन पर प्रिकास डाला जाह सकता है, इस अध्याय में पिस्तो धारणाओं की विस्तार से व्याक्या करते समझ, चात्रों को कुछ मोली का धारणा है, जै के इस अध्याय में दिये गए हैं, किसी बैक्ति के कार्यों को कैसे प्रात्मिन दूतिय और तितियत, या पर संगठित या आसंगठित, और सार्वनिक या निजी छेत्रक्ण में रखा जा सकता है, आख छात्रों को उनके आसपास के कामकाजी लोगों, दुकान के मालिक, आ जानकारियों के आदार पर आतिक गतिवधियों का स्वाम बरीकर्ट करने के लिए छात्रों को प्रोसाइब किया जाना चालिए, एक बात आप लोगों को बता देता हूं, कि मुझे नहीं लगता है कि अगर आप एक से दो बार पढ़ते हैं, तो आपको इस बुक्स में कोई कि ऐसा सब्स मिले जो आपको समझ में ना है, क्योंकि आपने देखा है एक मतलब पैक्टिकल एक कहानी का पूरा रूप समझाया गया है, रूप देकर, अगर आप एंतर तरीकी सिधार रख कर पढ़ते हैं, तो सब कुछ समझ में आ सकता है, छेतकों की भूमिका में परिव और उद्धोगों एवं सेवाओं के वर्ति मत को चात्रों के दलिक जीवन की अनवहों के लिए किये गए अधिकारी कुदाहणों से जोड़ा जाना चाहिए, इसके लिए संचान माद्धे मों द्वारां प्राप्त सुझना उपर इस्तिमाल किया जा सकता है, आप चात्रों आप चात्रों को आसंगटिक चेत्रक की लोगों तता उद्वों के पास जाकर उनकी वास्तिविक जीवन परिस्तितियों का साक्षात अनुभा प्राप्त करने के लिए कुरोसायत कर सकते हैं, एक बात और बता दूं आप लोगों को, कि रोजग्यार आप देख रहे हैंगी कि वेरोईगारी अभी बहुत चर्चित हैं बारत में क्योंकि जनसंख्या बढ़ रही है, आप देखते थे एक समय आपकी फसल पर मतलब क्रिसी चेत्र पर एक बड़ी जनसंख्या निर्पर रहती थी, लेकिन आप देखने हैंगी उस पर कम दी जा रही है, उद्दोग और करती जा रही है, तो इन ही सभी का हम लोग अग्दियन करेंगे आज, इसमें आपने देखा होगा इस जो भी एक बुक्स लिए गई है, इस अत्या में सकल गरेलू उत्पाद के आंक्रों उत्दों के उत्पादन लागत पर सकल लिए रहेल, सकल गरेलू उत्पाद से का की याद रखी, आपको यह नहीं समझना है कि यह नए है आगड़े या पुना नहीं, क्योंकि आप जब भी पेपर दे रहे होंगे तो आप बजट भी पढ़ रहे होगे, आज तेक सर्वेक्षर भी पढ़ रहे होंगे बहतर तरीके से, अभी आपको केबल समझना है, एक होती का है, क्या है, पिधम सेक्टर क्या है, दोतिय सेक्टर क्या है, तितिय सेक्टर है क्या, आखरे है क्या, आप कोई नहीं सबकी परिभासा जानने है, जैससे क्या हो कि आँगे आप लोग जब भी जाएं तो आपको सहूलियत हो, समझ रहे हैं, आप उसी समझ समझ सकते ह से एक नी भरी जाती है कि आगे जो भी आप मकाल बनाए वो मजबूर खड़ा rin इसलिए नी भरी जाती है बर्ना पकाल तो आप धर्तीसे बिना नी भरे इंटे रख की बना सकते हैं लेकिन वो जाना दिन तक तक नहीं सकता है हो सकता है आज मनाए कल गर जाए तो यही हाल है आपका आर्थिक कारेओं की चित्रकों की बात करें तो निम्ले चित्रों को देखें आप लोगों को विमिन आर्थिक गतिविधियों में कारगरत पाहेंगे इन में से कुछ गतिविधियां बस्तूओं का उत्पादन करते किछ मात्पूम मापदन्नों की आदार पर इन्हें kita कर दिया इस ऀन सब को चैतरग महात्पूम मापदन्न की आदार पर इन्हें अनेक तरीकों में बर गीकित किया किए जा सकता है आप कि एक तरह से सर्विस सेट का कां कर रहाए है सर्वेस सेक्टर का कि प्रुवाइड करा रहा है ए गुम्मा एटा देखिए अब विवन पेकार की अधिविदियों से प्यार्म करते हैं प्राक्तिक संसादनों की पित्यक्ष उब्योग पर आधारित अनेग गतिव दिया जैसे कपास की खेती यह एक मौसमी फसल है कपास की पौधों की बिद्धी के लिए हम मौकता ना की पूरता प्राक्तिक कारकों जैसे वर्सा सूर का पिकास और जलवाई पर निर्वर है अता कपास की प्राक्तिक उत्पाद है इस पिकार डेरी उत्पादन में हम पसुख की जैविक विक्रिया है पिक्रिया एवन चारा आधी को उपलब दिता पर निर्वर होते हैं अता इसका उत्पाद दूद भी एक प्राक्तिक उत्पाद है इसे पिकार खनेज और आईसक भी प्राक्तिक उत्पाद है जब हम प्राक्ति संसादरों का उप्यव करते हैं किसी बफ्तू का उत्पादन करते हैं तो उसे प्रात्मिक चित्रक की गति विदी में कहा जाता है प्रात्मिक क्यों क्योंकि उन सभी उत्पादों का आधार जिन्हें हम किरमसा निर्मेत करते हैं चुकि हम अधिकास प्राक्तिक उत्पादों किरसी डेरी मत से वबनों से प्राप्त करते हैं इसलिए इस चित्र को किरसी एवं साइट चित्र भी कहा जाता है प्रात्मिक चित् प्रक्किती पर पूरी तरह से निर्वर क्या है, निर्वर तो हर कोई है, लेकिन मैन आधार उसका क्या है, आप सोचेंगे कि आप पनीर बनाएगी, सोची, तो दूद पर आप निर्वर है, समझ रहे हैं, लेकिन दूद कहां से निकालेगी, ये तो आप प्रक्किती पर निर् गया है, समझ रहे हैं, गाय, कोल, यानि कि कोईला प्राक्ति बस्तु में उत्पादित करता है, यह सभी ज़िए, फिर आपका दुतियक छित्त है, दुतियक छित्त की गतिविधियों के अंतरगत प्राक्तिक उत्पादों को बी निर्माड परणाली के जरी अन रूम में परि पीक्रिया ही, यह पिक्रिया किसी कारकावें, किसी कारसाला या धर में हो सकती है, जैसाथ कपास के बाधी से प्राप्त Reisaka उपयोग कर हम सूoud खाते हैं, कपड़ा पुनते हैं, गन्रे को गच्चा माल के रूम में उपयोग कर हम चीनी और गुर्ट तेयार करते हैं, हम मिटी से इंट बनाते हैं, और इंट से घर और भवन का निर्मार करते हैं, चुकि यह है, चित, करमसा, संबलदीत, विभिन पेकार के उद्धोगों से जुड़ा है, इसलिए इसे उद्धोगिक चित रख भी कहा जाता है किसे दुथिये सेक्टर को, अब आप देख रहे होंगे, दुथिये सेक्टर, ए, सैट, बाकी, कुर्सी दे, काल, जूता, देख रहे हैं से, भी निर्मेद बस्तूगों को तपादे, लास्ट में मैं बताता हूं, तीनों में क्या से आप फराख कर सकते हैं, पहले हम लोग कि दुथिये सेक्टर को, देख रहे हि अधरित, आरती गदियों की yen विदिये सेक्टर के अंतरगत आती हैं, इगति विदिया सुथा बस्तूगों का अतपादन नहीं करती हैं, बलकि उतपादन पे क्रिया में सहयोग या फिर मदत करती हैं, परात्मे को दूतियक्स चित्रक द्वारा उत्पादित बस्तूं को थोक या पुद्राविक्रताओं को बैचने के लिए ट्रोकों ट्रेनों का परिवाहन करने की जरूरत होती है कभी-कभी बस्तूं को गोदामों में भंडारित करने की आवसकता होती है हमें उत्पादन वो ब्यापार में सहुलियत के लिए टेलीफोन पर दूसरों से वार्टालाब करने या पत्ताचार सम्माद या बैंकों से करज लेने की भी आवसकता होती है कि परिवाहन बंदारण संचार बेंक सेवाएं ब्यापार टितियक गतिविदियों के उस्च को परियाव मुझे सेवा गलाता है देख रहे हैं एल सीव किस चितर है प्रात्रमिक शितं सेवम साहचितं कहला तिविधीक चितं कहल HEY इसी आंगक तिख्यांग को आपको फैल्सिवा चितंu अब यहां आप लोगों को तीनों में फरक बता दो, सीधा सा आप लोग उन्हों ने गहूं देखा है, गहूं के स्चित में आता है, प्रात्मिक में, जब आटा से आप लोग उसे आप समझते हैं, आटा बनाएंगे, आटा से जो भी पिक्रिया होगी, आप फिर बरेडर ले या फिर कुछ और सामान बिस्केट ले लीजे, आप लोग यह बनाएंगे, यह कहां बनेगा, दुतियक चित में, फिर तितियक चित में क्या रखेंगी आप लोग, इसका आपने देखा होगा कि बे अक्चा जा रहा है, यानि कि सेबा दी जा रही है, आपके घर तक पहुं सब्द जहां भी जाए, उसका मतलब वी निर्माट जहां भी हो, यानि कि उसका बेहतर पिक्रिया बदली जाया, दूद को आप समझिए कि किस तरह से चॉकलेट में बदलेंगे, वो पिक्रिया कहा होगी, वो सभी, ओ दो भी चेत में, यानि कि दुतियक सेक्टर में, अब इस चॉकलेट को घर तक या फिर कहीं तक पहुंचाना है आपको, तो कौन पहुंचाएगा, सेवा के दुआना, यानि कि एक जगे से दूसरी जगे जो ले जाएगा, वो तितियक शेक्टर होगा, इसमें आप परिवार्ण देख सकते हैं, फिर जाही एक जगे से दूसरी या फिर आप तक पहुंचाने की बात की जाए, या फिर आप तक पहुंचाने की बात की जाए, इस अभी तितियक शेक्टर में आते हैं, ठीक है? केवं लेखा कार, कार करने वाले टोगों की आवस्ता होती है, वर्टमा समय में सुचना परोदगी की पर, आधार कुछ नभीन सेवा है, जैसे इंटरनेट कहके, ATM, बूत, कॉल सेंटर, सॉप्ट्वेयर कंपनी, इत्यादी भी आपकी ये सभी भी सेवा चेत में आती है, आ आई को देखिए, मोची को देखिए, बक्तिली को देखिए, आपको कुछ सलाय दे रहा है, यानि कि आपको कुछ डिलेवर कर रहा है, यह आपका सर्वेस सेक्टर यानि कि दीती है, चेत में आ गया है, सेवा चेत में, यक्पी आर्थिक गतिविदियों तीन विवेन तो क्या होता है, मिल बन्द हो जाएगी, या दुतिया उद्धोंगिक चित्रक का ऊधार्ड, जो प्रात्मिक चित्रक पर पूरी तरह से निर्बरेन, यानि कि कहने का मतला है, गण्ना किस चेत्र में आ रहा है, प्रात्मिक चित्र में, और आप सोची इस पर कौन निर्भर हैं? दुतिये चेत्र, जो सेकेंडरी सेक्टर है, वो पूरी तरह से गन्ने पर निर्भर है, यानि कि इसके चीनी के लिए बात कराओ, आप सोची अगर वो गन्ना ही ना दे, या गन्ना भी फसल ही ना, तो चीने कहाँ सी बना पाएंगे आप लोगे, कल पुना करें के कम्पनिया भारती बाजार से कपास नहीं करिए और अन्य देसों से कपास आयाद करने का नेड़ा करती है, तो कपास की खेती का क्या होटे दा? भारत में कपास की खेती कम लाबकारी रह जाएगी वैदी के साथ सीखता से अन्य फसलों की और उनमुक नहीं होते तो बिदलवालिया भी हो सकते हैं तो कपास की कीमत गिर सकती है यह आपका पितम सेक्टर को संदर्वीत करना है अब सोचिए इसे छोड़िया आप लो कपास क यह तो आपको समझ में आ गया है तो दूद को ही ले लीजे आप तो कि आपके हां दूद अच्छा हो रहा है कापी और कोई खरीदने बाला ना हो तो आपकी किस चित्वर विभाव पढ़ेगा प्रात्मिक चित्वर किसान टेक्टर पंप सेट बिजली किट ना सक और प्रात्मिक चित्वर आपको यह फिर्वाव देखने को मिलेगा चलिए आगे बरते हैं हम लोग आपके पुश्चन्स दिये गया है ने भी आप देखते रहे हैं अब बात करते हैं तीन चेत्रों की तुल्ना करते हैं तीनों चेत्रों की प्रात्मिक दुतियक उतित्यक की परात्मिक दुतिया को तितियक चेत्रक की विवेद उत्पादन कारेयों से काफी अधिक मात्रा में बस्तूओं और सेवाओं का उत्पादन होता है। साथ ही इन चेत्रकों में काफी अधिक संख्या में लोग बस्तूओं सेवाओं के उत्पादन के लिए काम करते हैं। इसलिए अंगलिक चैनल में लोग यह देखना है कि पितेक चेतरक में कितनी बस्तुवें सेवाय उत्पादित होती हैं और कितने लोग उस चेतरक में काम करते हैं किसी अर्थव्यवस्ता में कुल उत्पादन और रोजगार कि दृष्टी से एक यायदिक चेतरक प्रधान होते हैं जबकि अन्ड चेतरक अफेक्चा पे छोटे होते हैं पितेक चेतरक की विविद बस्तूओं और सेवाओं की हम गणना कैसे कर सकते हैं उत्पादन को कैसे चाहते हैं आईए नीचे देखते हैं आप सोचते होंगी कि हजारों की संख्या में उत्पादि बस्तूओं सेवाओं की गणना असंभाव कारें यह ना केबल बेहतकार हैं बलकि आप आश्चे चकित भी होंगी कि हम कारों, कंप्यूटरों, कीलों और फर्णीचरों की फर्णीचरों की संख्या का युप्फल कैसे कर सकते हैं यह एक अतिन्त बितुकी बात है लेकिन मुझे इससे देख लिपी रहाँ लेकिन मुझे इस गयंगू का पूरा मूल प्राक्त होगा ना चाहिए जिसका मैंने उत्पादर किया है आप बिल्कुल सही सोचते हैं इस समस्या की समादान के लिए अरत सास्क्रियों का सुजाओ है कि बस्तुओं सेवाओं की बास्तविक संख्या का योग करने के स्थान पर उनके मूल का पयोग किया जाना चाहिए जैसे यदि 10,000 किलोग्राम गयंगू 8 रुपे पिती किलोग्राम की दर से बैचा जाता है तो गयंगू का मूल होगा 80,000 कितना 80,000 रुपे होगा 10 रुपे पिती नारियल कि दर से 5000 नारियल का मूल 50,000 रुपे होगा इस पेकार तीनों चेत्रों के बस्तुओं और सेवाओं के मूल की गढ़ना की जाती है उसके बाद एउप्भल प्राफ्त करते हैं याद रखेए अब ऐसा नहीं है कि आपके कि चेजों को गिनके बैचा जाने लगे है by दसो carrot इंकर यह जा सकता है जिन की आसानी हो उगशनी दिटین को आप समझनेमे आपमिदे रहे हैं , अप सोचेहिंग कि बेढ वक्रियों को ठीक है गिनके बैचेंगे यह आप लो देखके एक एक करके ठीक लेकिन आप सोचें कि सक्कर या पर कोई और इस तरह की चीजु पानी को आप कहेंगी या डीजल को कहेंगी आप गिन के वीचे नहीं इनके लिए एक मापक बना दिया गया है किलोग्राम में आप देखा है सक्कर को बैशते हैं डीजल प की गणना करने की जरूवत नहीं है केबल अंतिम बस्तों हैं और सेवाओं की गणना का ही उच्छत है जैसे एक किसान किसी आठा मिल को आट रोपे पिती किलोग्राम की दर से जहों बैचता है मिल में गेम की पिसाई होती है और विस्कुट कंपणी को आठा 10 रोपे पिती किलोग्राम दर में बैचा जाता है बिस्कुट कंपणी आठा के साथ चीनी और देल जैसी चीजों का उपयोग करती है और विस्कुट के चार पैकेट बनाती है वह बाजान में वो भोगताओं को 60 रोपे में कितना 60 रोपे में यारी की 15 रोपे पिती पैकेट बिस्कु करिया जाएगा ऐसा नहीं कि आपको 10 रोपे पहले 8 आप से गयंके ले लें फिर 10 रोपे उसके ले ले फे 15 रे ले नहीं लाट में जो होगी वहीं याद रखिये जैसे ही यह दुदिय पहरातमिक चेत्र में बस्तू की कीमत कम होती है जैसे आगे चेत्र में चलेंगे सेकें इसलिए आप देखते हैं कि कई चेत्रों में आप देखते हैं प्रात्मिक चेत्र का युगदान अधिक रहता है तर सेकंडरी का और जो थैड होता है उसका और अधिक होता है केबल अंतिम बस्तू हों सेवाओं की ही गढ़ना क्यों की जाती है दिये गया उधार में अंतिम अंतिम बस्तू के मूल में मदवर्थी बस्तू का मूल पहले से ही सामिल होता है बिस्किट अंतिम बस्तू के मूल का साड़ रुके में पहले से आटा का मूल दस रुके सामिल है इसी पिकार अन सभी मदवर्थी बस्तू का मूल भी सामिल होता है अता ग्यमू और आटा के तो मोल की कई ही वार गरना करते हैं, अब आपने गाड़ी खरीदने जाते हैं, आप लोग कार खरीदी माल दीजिए आपने, आपसे तो नहीं कहता है कि बैटरी का अलग से चार चाहिए, मैं टायर का अलग से चार चाहिए, ट्यू का अलग से चार चाहिए, क्योंकि ये आप स में जुड़ जाता है जो आपको चाल लाट में जो भी कीमत बताई जा रही है उसमें पूरा उसका उत्पाददन की जानकारी प्राफ्ट करता है तीनों चित्रोकों की उत्पाद एक उत्पाद के योगखल को देश का सकल गरे लूँ उत्पाद के यहने कि D0 के तो किसी विसेस वर्ष में उत्पादे सभी अंतिम बस्तों और सेवाओं का मूल है यानि कि सकल गाने लू उत्पाद वर्षता की विसलता विदासित करती है याद रखिए अंतिम मूल क्या कहा जा रहा है किसी भी तीनों सेक्टर का अंतिम मूल यानि कि जो लाश्ट में है तो आपका आज गाड़ी की कीमत बता दी जाए, और पिर आप सोचीए कि कल दूसरे को बेंचर है, उसे भी बता दी जाए, नहीं, जो लाश्ट में आएगा आःगा आप टायथ दूसरी कंपैनी से करीदे है, है और जी इस्ट्रेंग दूसरी कप्पणी से करीद रहे है लास्ट जो उसकी कीमत होगी उस बस्तू की उसी ही को जोड़ा जाएगा ठीक है और यहां देख्या आपने की कितने सर्द सब्धों में आपको सकल घरयलू उत्वात की परिभासा बता दीगे तीनों चित रुखों तो तीनों के वह सेक्टर जिसमें सिवाया आती है तो तीनों का जो अंतिम, जो भी मूल होता है उसका यूंछल का, देश का सकल घरयलू उत्वात कहते थे हैं और याद रखिते उस उस क fraction मतलब अंदर यानि कि आपके देश के अंदर जो भी उत्पादन हो रहा है फिर बिचाब बिदेशी कंपिनियों द्वारा हो रहा हो या अपनी कंपिनियों द्वारा हो रहा है तो इसे जोड़ा आता है देश के अंदर सीमा के अंदर जो भी हो रहा है ठीक है या आपका सकल गयरेलू जाल्द मापन जैसा कठी निकार कें सरकार के मंतरालाय द्वारा किया जाता है यह मंतरा लाय राज्यों केंदेशान से छेत्रों के विभन सरकारी विवागों की साहिता से बस्तूमों और सेवाओं की कुल संख्या और उनके मुल से संबंधित सूचनाय 31 करता है तब GDP कानुमा करता है। चेत्रों में इतियातिक परिबत्त। सामाने अद्ता अधिकास बिखसित देसों की इतियात में यह देखा गया है कि विकास की पहरमक्षक अवस्थाओं में प्रात्मिक चेत्रक की आर्थिक सब्क्रेइता का सबसें महत्पूर्ण चेत्रक रहा है। यानि कि कोई भी देश आज आप विक्सित देशों को देख लिए चापिकास किल फिल अल्ब विक्सित। सभी की पिक्रिया सुरुम होती है प्रात्मिक चेत्रसित। पर एक समय के बाद दुतियक चिता आता है, हम बताती हैं कि आपने हमारे देश में कहां समस्या हुए, हम लोग कहां पिछड़ गए आकिर, उस पर ही हम लोग बात करते हैं, जैसे जैसे किरसी पिडाली परिवर्थित होती गई, किरसी चेतरक समध्ध होता गया, वैसे वैसे पहले की तुला में अपिक्चक्वित अधिक उत्पादन होने लगा, अब अनेक लोग दूसरी कार करने लगी, और सिल्पियों और व्यापारियों की संख्या में पिद्धी होने लगी, किरय विक्रय की गतिविधिया कही गुना बढ़ गई, और इसके अतरिक्त अनेक अधिकास उत्पादित बस्तु में प्राक्तिक उत्पाद थी, जो प्रात्मिक चेतरक में आती थी, और अधिकास लोग इसी चेतरक में रोजगार करती थी, लंबे समय सौ वर्सों से अधिक की बाद, विशिसकर वी निर्मान की नवीन पेडाली की पिछलंग से कार खाने इस्तित में आई और उनका पिसार होने लगा, जो लोग पहले खेतों में काम करते थे, उनमें से बहुत अधिक लोग अफकार खाने में काम करने लगे, इने कार खानों में काम करने के लिए मजबूर किया गया, जैसा कि आपने इतियास में पढ़ा भी है, कार खानों में सस का मात परिवर्तित होने लगा। विगत सौ बर्समाओं में विखसित देशों में दुतियक और चेत्रक से तित्यक चेत्रक की और पुना बदला हुआ। कुलतपादन की द्रष्टी से सिवा चेत्रक का महत बढ़ गया है। अधिकाल सरम जी भी लोग सिवा चेत्रक में ही नेवजित है। विखसित देशों में यही सामान लक्षम देख हुए। भारत में तीनों चेत्रों का कुलोतपादन रोजगार के तना है। विखत बर्समें जितना मेरी चमता है उतना मैं समझा सब्सक्र जोचे, जटना में समझा सब्सक्रांग, अब आप देखिए, प्रात्मिक्चेत नहीं न स्टेय कोnd काम कर सकते हैं, आप कों करेगा जो कम पढ़ा लिख होगा। अकसर हम विदेशों की बात नहीं कर रहा हो, हाँ, समझ सकते हूँ कि कई ऐसे पढ़े लिए के बड़े-बड़े आई-आई-आई-टी एनवे हैं कि जो खेटी कर रहे हैं, बेहतर कर रहे हैं, नहीं मैं उनकी बात नहीं कर रहा हूँ, आपने भारत की अधिकांस चंसक्या की बात कर रहा हूँ जो आपने देखा होगा जानदा पड़े रहते हैं तो एक बंदिलकंड में कहा बात है कि कम पड़े सो घर से गए और जानदा पड़े सो हर से गए उनका कहने का मतलब यही होता है कि अगर उनका बच्चा थोड़ा ब पड़े लिके हैं वहीं लोग खेती में काम करते हैं ठीक है और आप चांदे थे एक समय तक खेती पर अधिक जल्सक्या हमारी कई राज्यों में आपने दिखा है कि 80% तक जल्सक्या हुआ निर्वर करती थी कैसी पर पूरी तरह से दूथी एक सेक्टर में क्या हुआ कि और फिर तितियक खेत में कौन आएगा जो सबसे जांदा पड़ा लिखा हुगा जो जागरूख हुगा कंप्यूटर का नौलिज होना चाहिए उससे आप समझ रहे हैं इस तरह से जागरूख बहुत पड़ा लिखा ये तितियक खेत में तो हमारी समस्या आकिर कहां रहे ग हो गई तो प्रात्मिक खेत की दसा हमारे देश में ठीक रही इसमें कोई कमी नहीं रही लेकिन हम लोगों ने क्या किया कि दुतियक खेत को ना संभलते हुए कम जोड़ देती हुए हम लोग डारेक्ट दुतियक खेत में पहुंच चुके और आप समस्कते हैं कि आप सोचि कि हम लोगोंने नई नई टेक्निक नहीं बनाई यानि कि नई नई टेक्नोलोजी का उपयोग नहीं किया आज आप रफेल की बात कर रहे हैं रफेल बिमान आप लोग प्रांस से खरीद रहे हैं हम लोग खुसी मना रहे हैं आप सोचिए कि हम लोग 5 अगर खरीद रहे हैं 5 5-10-16 आपकी देश में जितमें भी आते हैं, एक बात आप लोग दिमाग जोड डाल के देखिए, क्या प्रहाँ से पूरी दुनिया डरती है, हम लोग कह रहे हैं कि 5-16, जितने भी आप लोग कुम कि 5 आ रहे हैं पहले, फिर उसके बाद 16 तक आएगे, तो आप सोचिए क्या ह हम से दुनिया डरने लगीगी, अगर हम लोग रफेल खरी लेते हैं, बिल्कुल नहीं, अगर ऐसा होता तो आप सोचिए, फ्रांस से पूरी दुनिया डर रही होती है, हमें सबसे जाने खुशी उस दिन होनी चाहिए, जब रफेल जैसे विमान हमारे देश में बनाया काना चाहिए, कि हर चीज हम अपने देश में प्रोडेक्शन करें, तब ही हम लोग आत्मिरवार हो सकते हैं, आज हम लोग 4-5% मतलब आप देखिये कि अगर आप ये देश में 5 पौन बेकरें हैं माल लीजे, तो उन में से 4 पौन आपके Chinese कंपनियों के, तो हम आत्मिरवार कहां से हो सकते हैं, आज समझे हैं, आज जो रफेल हम लोग खरीद रहे हैं, बड़े खुस हो रहे हैं, मैं खुस नहीं हूँ, खुस उस दिन हूँगा, जिस दिन मतलब हमारी सिक्षा पिडाली इतनी बहतर हो जाएगी कि हमारी आज इतने अच्छे इंजीनियर हो जाएग वो भरोसा करता है अपने आप पर, और हम लोग दूसरे जिसों पर निर्मा रहे हैं, समझ रहे हैं तो इसे बनाना होगा, आप सोचिए आज की फ्रास से हम लोग खरीद रहे हैं, और फिर भी खुस दो रहे हैं, इसमें खुस होने वाली कौँसी बात हैं, यह तो वही कि हम मतलब पढ़े लिखे नहीं हैं, फिर भी आप मतलब दूसरा वकीर कील रख लें, उसे पैसे देते रहे हैं, कहने की पढ़ा लिख गए है, अपना काम करवा रहे हैं, ऐसा नहीं है, जब हम खुद पढ़े लिखोंगों, हमां में खुद समझ में हो, समझ ओ, तब हमें कुछी होने की या गमन करने की जरू है तो सकती है और इसके लिए आगे बढ़ने के लिए आप सोचेए कि एक कुश्चस दिये गए और इसके लिए आप समझेए कि इस सिक्षा वेबस्ता हो बहतर बनाना होगा ठीक है आज हम लोग अगर दूसरे देशों पर निर्भार हैं तो उसे कम करने के लिए अपने हाग इंजिनेर आप देखते हैं कि वहतर जो भी आपके इंजिनेर होते हैं जो आपके देश के अर्थ बेहतर डॉक्टर होते हैं, बेहतर जो आपके देश के अर्थ साथ्तरी उती, वो बिजिसों में चले जाते हैं, बाग कर, क्योंकि उनके लिए इहाम लोग ब्वस्थाय नहीं दे पा रहे हैं, उतनी अच्छी, तो आप समझते हैं, अब आपने दे इसके हैं हमें अपने देश में रखना चाहिए था ऐसी सोविधा उने के लिए उपलब्द करानी चाहिए थी नहीं करा पाएं यही आकिर पिछड़ने का कारण बना हो गया आत्मिरवर वारत पर चाहे मेक इंडिया कोई भी देखिये सब की दज्जियां औरती रहें जब तक हम लोग आत्मिरवर की बात करें वह एक तरह मम लोग 70-80% तक दूसरे देशाओं पर निरवर हैं सामानों कर तो इसमें आत्मिरवर कहां से पना पाएंगे हम लोग 70% को 0% पर लाना एक बहुत बड़ी बात हुजाती है समझ में आया आपको आदेखें तीनों चेत्रों को द्वारा उत्पादित बस्तूम और सेवाओं को दिखाता है यह दो वर्सों 1934 और 2013 चोदे के उत्पादन को दिखाता है आप देख सकते हैं कि 40 वर्सों में कुल उत्पादन में कितने प्रमिरदी हुई है यह आपका प्रात्मिक चेत्थे 2.36 और 3.36 आप देखिए यह आपकी 1934 की बात है समझ रहे हैं आपको देखिए एक आपको समझ में आ रहा है रुपे करोड में हैं यह आपका ठीक है यह आपका प्रात्म एक्षित है, थोड़ा रेड दिख रहा है, यह आपका दुति एक्षित है, तिति एक्षित है, अब हम चलते हैं कि 2013-2014 में, ठीक है, तो प्रात्मेक्षित भी बढ़ा है, ऐसा नहीं कि प्रात्मेक्षित घट गया है बिलकुल, दुतियक्षित भी बढ़ा है, देखिए, लेकिन सबसे जान्दा आपने विद्धी किसमें देखिए, तितियक्षित में, किसमें, तितियक्षित में, और तितिय ये दुतियक्षेत्र पूरी तरह से बिगड़ चुका है, हालत इसकी, तो एसी का हम लोग फायदा नहीं उठा पाए है, पहले आपका प्रात्मिक्षेत्र उसके बाद आपको क्या करना चाहिए था कि दुतियक्षेत्र पूरी तरह से ध्यान देना चाहिए था, और अगर प्रात्मिक्षेत्र पूरी तरह से बाद आपको क्या है, तो आप सोचें कि दूसरे देसों में मांग बड़ी रफेल की, तो आपने खरीदे तो उसका तितियक्षेत्र अपने आप समल गया, तो यही हमें करना चाहिए था, लेकिन हम लोगों ने नहीं किया, आप चलते हम तो उत्पादन में तितियक्षेत्रक का बड़ता, यानि कि बड़ते प्रवाव की बात करते हैं, यह तना देखिया, पता है आप लोग जब आपका एकोनुम्स पढ़ते हैं, या फिर कोई और वुक्स पढ़ते हैं, लेकिन साइंस में हम लोगों का इतना मजा नहीं आता ह है, अब देखिये, मैं भूल जाता हूँ, यह बैटरी लोग हो चुकी है, लेक्टॉप की, क्योंकि जब आपका पता है, यह साइंस में क्या है, हम लोगों को मजा आता है, कब आता है मजा, जब हम लोग पैक्टिकल या प्रयुक्साना में बैठ कर वो काम कर रहे होते, लेकिन हम सबसे ज़्यादा बोरेंगे में किसमें होती है, साइंस में, पढ़ने में, क्योंकि वो प्रयुक्साना की माद करता है, और हमारे पास इतना टाइम नहीं है कि हम प्रयुक्साना में जाकर बात करते है, बर्स 1974 और 2013 चगुदा के बीच, 40 बर्सों में सभी चेत्रो उत्फादर में देखी गई, पाइडाम तबर्स 2013-14 में भारत में प्रात्मिक चेत्रक को कि दी स्थाबित करती हुए, तितियक चेत्रक सबसे बड़े उत्फादक चेत्रक की रूम में उबर आया, बारत में तितियक चेत्रक इतना मात्पूर की हो गया है, इसके कई उधार कमपनी इत्यादी की आसरता होती है, यह आपकी दितियक चेत्र में सामिल किये जाते हैं, इन्हें बुनियादी सेवाएं माना जाता है, किसी विकासी देशों में इन सेवाओं के प्रवंदन की जिम्मेदारी सरकार उठाती है, किसके पास सरकार के पास सभी सेवाओं की रह प्रातमे को दृतियक चित्रक का विकास जतना अधिक होगा, ऐसी शिवाओं की मांग उतनी ही अधिक होगी, अब आप आसे कहा थे रहrav察 है, कि अगर हम लोग दृतियक चित्रक पर अधिक ध्यान दे लेते हैं, तो आज हम लोग कहां हों थे हैं, आप सोछ सकते हैं. तित्य अक्षित जैसे जैसे आये बढ़ती है, कुछ लोग अन्य सेवाओं हैं चैसे रिस्तरान, परेटर, सॉपिंग, निजी अस्पताल, निजी विद्याले, बिलसाइट, फिसीक चंटित्यादी की मांग सुरू कर देते हैं, आप नगरों में विशिश कर बड़े नगरों तो आप कम ही, मैं यह नहीं कह रहा हूं कि सही नहीं हुआ, ठीक है, आप माल सकते हैं कि सही हुआ है, विकास हुआ है, लेकिन एक बहतर पिक्रिया में हम लोग चलते, तो मेरा मालना है कि हम लोग भी विक्सत देशों की सहाणी में जाख खड़े हुए होते, सकल गयरे पितिसत में है, ठीक है, आप देख रहे हुए कि यहां परात्मिक चित, 40-30, 1974-1974-1974 की बात कर रहा हूं, दुतियक चित आपका, 50-30 और, सुरी, 50-30 का, 10-30 और दुतियक चित, आपका, 50-30 यहां से जोड़ेंगे ना हम लोग तो प्रात्मिक चित 40-30 और दुतियक चित में 10-30 और बाकी सर्विस सेक्टरों में 50 सेक्टर का युग दान रहा है, अब हम लोग चलते हैं, 2013-2014 में, तो इसमें आपको देखने को मिल रहा होगा कि 10-12 परसेंट आपको प्रात्मिक चित यानि की घटा है, उसके बाद आप दुतियक चित की बात करेंगे तो यहां आपको 20 परसेंट के करीब देखने को लगब मिल रहा है, यानि कि यह भी बढ़ा है, और आप दिती अक्षे तर्की बात करेंगे तो इसमें आपको सबसे जाना बिर्दी देखने को मिली है, यह आपकी 65-68 परसेंट के करीब, याद रखी यह पीछे हम लोगों ने रुपिय में देखी थी बैली हूँ, आज हम लोग 30 में देख रहे हैं इस समय, तो आपको समझना चाहिए, ठीक है? चतोड थे बिगत दर्सकों में, सूचना एवं संचार परदगी पर आधारीत कुछ नवीन सेवाय मात्कून एवं आपरियार हो गए है, इस सेवाओं के उत्पादन में तीप बिद्धी हुई है, और अध्या चार में हम लोग नवीन सेवाओं, यारी कि नई सेवाओं और पर जिसके परसार की कारणों पर चर्चा करेंगी विस्ताल से, अंतता आपको याद रखना चाहिए कि सेवाओं की सभी सेवाओं में समानुप से संब्रदी नहीं हो रही है, बारत में सेवाओं कही तरह की लोगों को नियोजित करते हैं, एक और उन सेवाओं की संक्या सीम आते हैं, और बेन सेवाओं में इसलिये लगे हुए हैं कि उनके पास कोई अनविकल्पिक आउसर नहीं है, इस कारण सेवाओं की के केबल कुछ वाओं का ही मत बढ़ रहा है, आप इनके बारे में अंगले खन्ड में पढ़े हैं, आलिकांस लोग कहां अनिवजत हैं, आलि परात्मिक चित्रों को में रोजगार की इस्तिधारी को दिखाता है, आज इक रात्मिक चित्रों को में सबसे बढ़ा है, अनिके रोजगार आपको दिखाई दे रहा होगा, यह हम लोग देखी चुके हैं, इसे आप लोग देखियां, रोजगार छेत्रों को इस्तिधारी हैं, आप उनिश्य स्ट्रों में देखेंगे, तो देखी, प्रात्मिक चित्रों में कितने पिती सढ लोग निरवार रहते और 24 पीचे चेक्टर पर ओतितिय पर आपका सत्ताइफ पीचे क्यारी की कहने का मतलब है 1974 की बाद से प्रात्मिक चेत्त में तो घिराब अटाई है निरवरता में। लेकिन धूतियक औं-थितियक सेक्टर में बढ उत्रिय देखे गए है फरात्मिक चत्रक से रोजगार का एक ऐसा ही चत्रकस्थानंतण क्यों नहीं हुआ इसका कारण आए कि अजिए ओं-थित्यक चत्रक में रोजघार की परियाफता उसरों का सेजन नहीं हुआ है यानि कि टितिया जो चेत्रक है रोजगार का सल्यजन नहीं कर पाया चीतर है या P इस बस इस आउदी में बस्तू औरोक दो रोरोर की उत्वन के उत्पादन में तीन गुना से जाना बिद्धी हुई परंतो उद्दों के रोजगार में लगबग तीन गणा की विद्धी हुई है। तितियक चितरग पर भी यही बात लागू होती है, सेवाच चितरग में उतफादन में आपकी 14 ओना की विद्धी हुई है। पंतु रोजगार में पांच गुना से भी कम बिद्धी देखने को आपको मिली है, यह आपको बता दे, आपने देखा होगा कि जहां खेती में आपके एक आदमी का काम हो, वहां दस आदमी को लगा देखेंगे आप लोग, समझ रहे हैं आप लोग, तो यह कोई तरक की नहीं काम कर रहे होते हैं, इससे क्या होता कि आपके घर की इस्तिती भी सुदरती और आये आपका परिवार एक जो भी जीवन रहता, वो भी बेतर रहता, आप समझे आप एक आदमी का जहां काम है, वहां दस आदमी काम कर कि क्या उखाड देखेंगे, कुछ नहीं, आगर दस रो जहरेल उत्पाद में यगदान केबल एक चौथा ही है, यानि कि बहुत कम है, इसकी तुल्ला में दुतियक और तितियक चित्रक का सेकल जहरेल उत्पाद में 4-5 पितिसर आकर 4 वटे 5 भावार हिस्सा है, परतु ये इस चित्रक आदेशी भी कम लोगों को रोजगार पिद करते हैं, क्या इसका आते हैं कि क्रिस्टी में चित्र में लगे सेमिक अपनी छम्ता से कम उत्पादन कर रहे हैं, बिल्कुल नहीं, आप समझे कि जो याद रखिए, दुतियक चित्रक है, उसका हिस्सा सकल गहरेल उत्पाद में अधिक है, लेकिन रोजगार में कमयोगदा और जो प्रात्मिक सेक्टर है, जैसे किरसी चेत्रक है, इसमें आपका जो सगल गहरेल उत्पाद है, इसमें योगदान कम है, लेकिन इसमें रोजगार अधिक दिये हुए, क्या इसका आड़त है, यह है कि किरसी में आवसक्ता से अधिक लोग लगे हुए, जो मैंने बताय अधिक लोगों को किरसी चेत्र से अटाक देते हैं, तो भी उत्पाधन प्रभावित नहीं होगा, दूसरे सब्दों में किरसी चेत्र के सिमिकों में अलप विरोजगारी देखने को मिलती है, यह आपका कही बार पूच लिए गया है, फ्रेलिम से में इस तरह क्यों सदिक बन जाते हैं, कि अलप विरोजगारी आपको कहां देखने को मिलेगी, तो याद रखी फिरसी चेत्र में, एक छोटा किसान लच्चमी का उधारन लेते हैं लोग, जिसके पास दो हेक्टर आसंचित भूमी है, जो सिचाई के लिए येवल वर्सा पनिर्वर है, और जुआर इबं अरहर जैसी फदलें उप जाती है, इसके बाइड़ बाहर कि सभी पांच सदस उस भूमी पर वर्स वर्म काम करते हैं, क्यों, क्योंकि उन्हें कहीं और रोजगार उपलब्द नहीं है, आप देखेंगे, पितेक बेक्टी काम कर रहा है, और कोई बेकार नहीं है, पर बेक्त रूप से काम करें हैं, लेकिन सभी अपनी चमता से कम काम करें, इस पकार की अलप बेरोजगारी को छिपि हुई कहते हैं, क्योंकि यह उन लोगों, उन लोगों की बेरोजगारी हैं, जिनके पास कोई रोजगार नहीं है, और वेकार बेटी हुए हैं, एलग है, पांच लोग हैं परिवार में, ठीक है, इस खेत की इतनी चमता है, यानि कि एक आदमी इससे समाल सकता है, पानी भी दे सकता है, इससे घर भी ला सकता है, इसमें जो भी पसलो, सभी काम एक आदमी कर सकता है, और आप देखते हैं कि पांच आदमी इस पर लगे हुए हैं, तो होगा आप सोचिए अगर पांच लगे हैं तो क्या होगा उत्पादन तो बढ़ेगी नहीं आप ही सोचना की उत्पादन ऐसा तो है नहीं कि पांच लोगों के लगने से जितना कर रहा था उसकाथ कई जो नहीं बिल्कुल अगर आप लोग इने चार को बहतर यहां से यही होता कि इने चार को वटा देते और या तो दुतियक चितरक में या तितियक चितरक में लगा देते तो हो सकता था देखी अपने परिवार की स्तिती तो सुधाते साथ में यह अपने देश की योगदान भी यानकी सकल गरेल उत्पाद में भी यह उतान देते हैं लेकिन अधिकतर हम लोग देखते हैं किसानों में इस तरह की पिछन विरोजगारी या निंगी कह सकते हैं कि अल्प विरोजगारी देखने को आपको मिलती है आगे बढ़ते हैं हम अब माल लेते हैं कि एक भू स्वामी सुखराम आता है और अपनी जमीन पर काम करने के लिए लक्षमी के परिवार के ये क्या फिर दो सदस्वों को भाड़े पर ले ले जाता है अब लक्षमी के परिवार को मजदूरी के द्वारा कुछ अतरिक्त आय होती है चुकि आपने आपको छोटे से भूकंड पर काम करने के लिए पांच लोगों की जरूरत ही नहीं थी फिर भी जबजर्स्ती के लगे हुए थे अब ताहट दो लोगों की चले जाने से किर्शी उत्पादन प्रभावित नहीं होगा बिलकुल भी ने दिये गया उधारन में दो सदस किसी कारखानों में भी काम करने के लिए जा सकते हैं एक बार फिर परिवार की कमाई में विद्धी होगी योवे लोग अपनी भूमी से पहले जैसा उत्पादन करते रहेंगे समझ में आ गया होगा मुझे लगता है बेतर आप में लच्मी की तरह लाखों किसान है इसका अर्थ है कि हम यदी हम कुछ लोगों गिर्सी चित रखते हटा करोने कहीं और समझित रोजगार उपलब दिखरा दें और एक बात आप सोचिए कि कि अकहिए इसाए थे जोब भी कर्सी Archives tengan और निरवर रहती है इसलिए मान्सून का जुगा कह देते एक क्रसी चीत को आप सोचिए कि जब मान्सून खराब हो कि पूरी तण हो जाने परीवार रोड पर आ जाता है सुसाइड करने की आत्मत्या करने की नौबत आन पड़ती है अगर आप सूचिए कि ये सभी 5 मेंबर थे इन वे से 4 अगर दूसरे चेत्रों में अलग अलग चेत्रों में काम करें होगी तो परिवार पर कोई असर नहीं पड़ेगा अगर फसल खराब हो जाती दूसरे चेत्रों पर भी तो आये हो रही है उससे काम चला लेंगे अपना मैंने कई बात सुझाओ भी दिया है एकोनोमिक्स पड़ने का ये अर्थ विल्कुल नहीं कि आपको परिच्छा पास कर लेने चाहिए नहीं मैं कहता हूं कि अगर आप एकोनोमिक्स इयानी के अरतविवस्था पड़ते हैं तो आपको जिन्दगी में ऐसी नौमत नहीं आएगी कि आप किसी दूसरे के आँतों की तरफ देखते ने परसल के लिए आपनी जीवन चेनाजने के लिए आपके पास इतना knowledge आजाएगा कि आप अपना काम बेहतर तरीके से कर पाएगे आप देखिए कि आप खेती है आपके पास बेहतर करिए मैं मना थोड़ी करता हूँ उसमें आप देखिए कि पसू पालन भी करने लग ची मुर्गी पालन भी करवाना सुरूं कर दीजे इसके लिए आपको जाना जमेन की जरूरत नहीं पड़ेगी एक छोटा से आप समझ ये घर में काम कर सकते हैं दो से चार भेंसे बांग लिजे आपका जो भी चारा होगा उसी से चलता रहेगा और आये भी बढ़ जाएगी आपकी परिवाद की स्तिती भी आपकी सुधर जाएगी तो समझ सचते हैं लेकिन अधिकतर किसानों में इस तरह की हम लोग रखते हैं वो पसू रखते हैं लेकिन अपना दूद के लिए अपना गर का काम चलाने के लिए नहीं बड़ा काम करिए जैसे आपको करही रहे हैं मैं तो कहता हूँ जिस चेतर में लगे हुए हैं आप लोग तो अपनी जितनी चमता है उससे मैं तो कहता हूँ जाना तक करिए आप केती कर रहे हैं तो उसमें जितने काम धंदे हो सकते हैं उने भी करिए समझ रहे? तो आपकी तो इस्तिती बदलेगी, देश की भी बदलेगी और साथ में आपकी जो भी बच्चे होई, उनकी भी इस्तिती बदलती दिखाई देगी अलब बिरोजगारी दूसरे चेतरक में भी हो सकती है उधारन के लिए सहरों में सेवा चेतरक में हजारों आनिमित सहमेक हैं, जो देनिक रोजगार की तलास करते हैं बेपिलंबर, पेंटर, मरमदकार जैसे रोजगार करते हैं और अनलोग सुविधा जनक बिसम काम करते हैं इन में से कई रोजाना काम नहीं पाते हैं इस पेकार हम सेवा चितरक के कुछ लोगों कुछ सड़कों पर ठेला खीशते अथवा कुछ चीजें बैचते हुए देखते हैं जहां भे पूरा दिन दिता देते हैं परन्तु बहुत कम काम आप पाते हैं बेद काम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि उनके पास कोई बहतर आउसर सीधा सा कहने का मतलब है आप प्रेंटर को रोज तो रखते नहीं है मरमत वाली कारे को करवाने वाले को आप कारियर को डेली तो खाम देते नहीं अगर आप सूचिए कि इनके डेली अगर इने काम मिलना लगए नियमित रूप से तो इनकी भी जिंदगी में बदलाव तो उसमें कम से कम खुद तो निर्वार रहेगा, साथ में दस परिवार को और रोजी, मतलब दस परिवार और उस पर डिपेंड हो जाएगे, क्योंकि वो नौकरी सेजित करेगा, त्यानि की नौकरी बनाएगा, समझ रहे हैं, आप ही सुचिए कि एक आदमी ने, एक मान है कि 10, 25, 50 जो भी गाये हो या गौसाला कुली हो या एक तरह से बहस पालन करवाया है, या मुर्गी पालन, तो अकेला को ऐसा है नहीं कि वो उस पर अकेला काम करते रहेगा, नहीं उसके लिए 2-4 आदमी की जरूरत पढ़ेगी, 2-4 आदमी को वो रोजगार दे रहा है, उ वह भी उन्हें भी रोजगार मिलेगा, आप सोचिए उससे दूट डेरी से हांगे, जो भी जहां भी जा रहा हुआ, वह सामान, आइस क्रेम हो गया पृचाया आपकी चोकलेट हो गई, तो वहाँ भी तो कोई पहुचा रहा होगा, तो उसे भी रोजगार मिलेगा, आप सो इस तरह से मतलब बुरी तरह से निर्भर रहता है, आप सुचिए कि बरसाथ या तो आप फसल कटने के समय आप देखते हैं कि जो भी जन जाती होते हैं, चाहे पर आपके आदिवासी हो, फिर चाहे आपके STSC वाले, कोई भी हो मतलब है, सभी फसल के मौसम पर निर्भर रहत है, आपके कुछ कुछ दीएगा, या भी देखते रहिएगा, अब बात करते हैं अतरिक्त रोजगार से जन कैसे हुआ कर, आखिर हम रोजगार कैसे उत्पन किया जाए, ओपे चर्चा से हम देख सकते हैं कि किरसी छेतरक में अल्पर रोजगारी की कभी रिष्टिती बनी ह कुछ लोग ऐसे हैं जैने बिल्कुल रोजगार नहीं मिला है लोगों के लिए रोजगार की विद्धी कैसी की जा सकती है हम कुछ तरीकों को देखते हैं हम लक्षमी उसके दुवेक्तर आसिंचित भूखंड का उधाना लेते हैं उसके परिवार की भूमी की सिचाहिए तो यह कुए के निर्मान करने के लिए सरकार कुछ मुद्रवेक कर सकती है या बैंक रेड़ प्रादान कर सकती है या आप लोग देखते हैं यह ग्राविट शित्रों में कुए के लिए पैसा आता है तो उसी की बात की जा रही है अब लक्षमी अपने भूमी की सचाहिए करने में सक्षम होगी और रवी मोसम में एक दूसरी फसल ग्यहूं उप जाती है हम माल लेते हैं कि एक एक्टर ग्यहूं की फसल दो लोगों को 50 दिनों बीट डालने पानी जैने खाट डालने और कटाई में तक 50 दिनों तक रोजगार कितान कर सकती है अता परिवार के दो अंद सदस्तों को अपनी जमीन में रोजगार मिल सकता है अब माल लेते हैं कि ऐसे कई केतों की सचाई के लिए एक-एक नए बान का निर्मार किया जाता है अत्वा एक मेहर खोदी जाती है, इसमें किर्शी चेत्रक में रोजगार के निक दो सहित्व हो सकेंगे, अलोपे में रोजगार की समस्क्रा 걸 अपने आप खतम हो सकेंगे, यहाँ आपने है आपने देखा हुगा कि बान बनते हैं चोड़े-चोड़े खुद में उनmee अधिक तर इस लिए बनवाय जाता है इसलिए नहीं बनवाय जाता है कि एक दिन बन पर खुड़ा हु जल्दी से जल्दी नहीं इन میں जो भी काम हो वहां के जो भी गिरामी छेतरी यह लाके के लोग हैं, उन्हें रोजगार मिले, लेकिन हम क्या देखते हैं कि सरपंचों को देखे, पर चाहे आपके बिदायकों को देखे, यह लोग क्या करते हैं कि उन्हें या तो किसी मसीन से बनवा दिये जाती है मतलब इतना टाइम नहीं देते हुने रोजगार का वहां मतलब ही नहीं रहता है अभी मैं कहीं कली पर्फों पढ़ रहा था कि जो कुलिया का काम आया हुआ था कुए का काम आया था और जहां कम से कम 20 आदमी का रोजगार था उसे एक मसीन ने एक दिन में काम खरतम कर दिया तो इस से रोजगार खतम ही होगा तो बेहतर होगा कि इन मसीनों को कम ही प्रयोग करे जहां जरूरत है वहां प्रयोग करे लेकिन जहां जरूरत नहीं हो आप रोज़िया देने की कॉसिस करिए ठीक इससे भी आप बढ़ा सकते हैं अब माल लेते हैं कि लक्षमी और दूसरी किसान पहले कि तुल्ला में अधिक उत्पादन करते हैं उन्हें कुछ उत्पाद बेंचने की भी आवज सकता होगी इसलिए अपना उत्पाद नजदी के सहर में ले जाने की आवसकता हो सकती है यदि सरकार परीवहन और फसलों के बंदारन पर अथवा बहता बिरामीड सरकों के निर्मार पर कुछ परसा निविस करते हैं तो छोटे ट्रक सब जगें पहुश पाते हैं, इस तरीके से लच्मी जैसे अनिक किसान जिन्हें पानी की सुगधा उपलब्द है, फासलों की उपज और विक्रेक कर सकते हैं, इस कारफ से के बल किसानों को ही उत्पादक बिरोजगार उपलब्द नहीं हो सकता है, बलकि पर प्रक्किती एक दूसरे पर निरभर है, आप सोचिए कि पेड़ खतम हो जाएं, तो हम लोग हमारी जिन्दे की संभाव नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि आप लेते हैं, तो पेड़ों दोवार ही उसे कारबन-डाई औकसाइड में बदलकर औकसीजन में बदला जाता है आप कारबन-डाई औकसाइड चोड़ रहे हैं, तो वो पेड़ यूच कर रहे हैं, वो आपका औकसीजन में बदल रहे हैं, इस तरह से एक पूरी चक्क चल रहा है, आप सोचिए कि ये गाओं है, वहाँ पहले बांद यारी की सचाई की सुधा नहीं थी, पूरी तरह से मा इतनी होने लगेगी और वो पसुपालत भी करने लगेगे, सभी सोविधाया, यानि कि जितना हो सकता है, वो उतना करने लगेगे, तो आपको वहाँ तक एक सड़क पहुचाने हुए, क्या सड़क पहुचाने हुए, अब सड़क बनवाएंगी तो इसमें भी दो रोजगा इसे जल moc स्मझ आप इतना मैं और करना टो आप समझत एतना करना होगा लक्षमी की जरूरत केवल पानी तक ही सिमित नहीं है, खेती करने के लिए उसे वीजों और वरकों, क्रिशीगत, उपकरणों और पानी निकालने के लिए पंपसेटों की भी जरूरत है, एक निर्धन किसान होने की कारणों है, सभी चीजों पर खश नहीं कर सकती, इसलिए उसे सावकार से पैसाउधार लेना होगा, उचे ब्यातदर पर बापस करना होगा, यदि इस थानिये बैंक उचे ब्यातदर पर उसे साख पिदान करते हैं, तो वह इस इन चीजों को उचे याय चार में मुद्रा इविम साथ में कुछ आवसकता हों का दिन करेंगे। यादर सोची आप लोग कभी एक बैट्टी को पढ़ा लिखा दीते हैं। यानि कि उसे एक सक्षम बना देते हैं तो वो अपनी जिद्धी नहीं सुतारता है। वो कई लोगों को साथ में लिका आंगे बढ़ता है। आप देखिए आपने एक फुगा बनवा दिया या फिर बात करवा दिया। उसके बात देखिए कितने मतलब जरूरत हो रही है। वहां औरवरक की जरूरत हो रही है। आप सोची ये भी तो देश की GDP में यानि की देश को आंगे बढ़ाने में सायक होगा कर नहीं होगा। जो कल तक दूसरे पर निर्वा रहता था। आपके बिजली माप या आपका करज मापी पर रहता था। वह आज इतना उत्पादम करने लगा है कि दूसरे उसके रोजगार दे रहा है दूसरे लोगों को। तो इसे भी इस तरह से कर सकते हैं। देखिए निचले इस तरह से ही हमें सुधार करने की आवर्सित्ता होगी। हम एक अन्य तरीके से समस्या का समाधान भी कर सकते हैं। वह तरीका है कि अर्थ ग्रामिन चित्रों में उन लोग उद्धोगों और सेवाओं की पहचान कर उन्हें बढ़ावा देना जहां बहुत अधिक लोग नियुजद किये जार सकते हैं। वह रोजगार उधारन के लिए माल लेते हैं कि अनेक किसान अरहर और मतर दलहनी फसलें उपजाने का नेड़े करते हैं। इसकी बसूली और पिसल्सकरण के लिए तथा सहरों में विक्रे करने के लिए दाल मिल की स्थापना एक ऐसी उधारन है। सीथ भंडारन गरहों की खुलने से किसानों को एक आउसर मिलेगा और वे अपने आदू और प्यार जैसे उधादों का भंडारन कर सकते हैं। और अच्छी कीमत मिलने पर बेह सकते हैं। बन चेत्रों के निकरबर्ती गाओं में हम सहथ संग्रय केंदों की सुरुवार भी कर सकते हैं। किसान बनों सिप्राप्त सहत बेह सकते हैं। सबजियों और किसी का दुतपादन जिसे आलू, सकर, कंद, चावल, ग्यों, टमाटर, और फल, इत्यादी जिसे बाहरी बाजारों में ब्याचा जा सकता है। के लिए पिसल सकराण र०्धियों की स्थाब न की जा सकती है। और यह आर्ट ग्रामी छित्रों में इस्थित। उद्धोकों में रोजगार पितान करेगा। एक बात और भी सर्क किसानों की हो उप पिस सोचिए किसी भी गरीब बेप्ति की क्या जरूरत्म होती है। उन जरूरतों को पूरा कीजिए, मुझे नहीं लगता है कि आंगे फिरीका उन्हें देने क्यादर पढ़ेगी आपको एक मतलब आप सोचिए क्रिसान को क्या जरूरत रहती है, उसे टाइम से पानी मिलता रहे पूरते हैं, उसे अपनी जो भी फसल उत्फादन हो रहा है, उसका अच्छा बैतर मूल मिलता हरे तीसरा, आप देखते है की उन्हें रिड़ की जरूरत पढ़ती है आप सुचिए, बवाई के समय उन्हें रिड़ की जरूरत पढ़ रहे तो उस समय आप सुचिए कि उन्हें रिड मिलता रहे सस्ती दरों पर साहुकारों से वो रिड लेते हैं तो आप चानते हैं किस तरह से उसका ब्याज रहता है उनका चीन का वही हाल है कि आज कल साहुकारों का आप लोग देखते थे कि एक समय क्या करते थे कि किसानों को इतना ब्याद रिड दे देते कि उसका ब्याद चुकाने के लिए भी किसान साहुकार पर ही कुरी तरह से निर्वर हो जाते थे आज चाइना भी वही काम कर रहा है कि क्या करता है पाकिस्तान को आप देखी इतना रिड दे चुका है क्या आप जानते ही इभारत में विध्याले जाने के आयुभग 5-29 बार्त सिर्गीहां विध्याले जाते हैं नहीं जाते हैं वे या तोगर इन्हें से अधिक तर बाद से रमें की रूम में काम कर रहे होंगे यदि ये बच्चे भी बिद्ध्याले जाने लगें तो हमें और अधिक और अधिक भावनों अध्यापकों और अन करमचारियों की आउस्टता हूँ यह उजना आयो पूर्म में बरत्मान में नीति आयो द्वारा कि किये गई कद्यान के अवसार अकिले शक्षा छेत्र में लगबग आपकी 20 लाग रोजगारों का सेजन किया जा सकता है इस पेकार हमें स्वास्त की स्थिती में सुधार करना है तो हमें ग्रामिट शेत्रों में काम करने हो और अधिक डॉक्टर नर्सों और स्वास्त करमियो आपको और बता दूंगे यहां जो योजनाय हुए है आपका 1950 में लाए गया लेकिन जो नीती आए हुए है यह आपका योजनाय को पिती स्थावित करकी एक जनवरी 2015 को ला दिया गया एक बात आप लोगों ने सुनी होगी कई बार रेपोर्टें आती है आपकी उसमें बत पड़ता है यह भी आप समझ सकते हैं कई आप देखते हैं कई गाओं में 15 मैंने देखा है कि 10 से 15 किलोमीटर दूर दूर तक भी आपको स्कूल क्या जो पुच्छ तरगे स्कूल है कर्चा दस भी बार भी यह नहीं देखने को मिलेगे और आपने स्वास्त व्यवस्ता की त स्वास से साथ-साथ किलोमीटर तक कोई सरकारी होस्पीटल नहीं है 20-20 किलोमीटर तक कई गराम इड़ शेतर से वीवसे हुए यह हैं तो वही जो फीस भी जादा लेते हैं और एलाज भी नहीं करते हैं जिसे मलेरिया रहता है उसे भी इंजेक्शन लगा देते हैं मलेरिय का और जिसे नहीं है उसे भी मलेरिया का इंजेक्शन लगा देते हैं तो यहां भी आप रोजगार पैदा कर सकते हैं खेल छोड़िए तिते गराज या पिदिश में वहां के निवासियों की आया और उनके रोजगार में बिद्धी करने की संभावना होती है यह परयाटन अतवा चित्रे सिल्फ होते हो अतवा सूचन पुरुद्दुगी जैसी नवीन सेवाओं के माध्यम से हो सकता है इनमें से कुछ के लिए समुतित योजणा वो सरकारी साहता की आवसकता होती है उधारन के लिए योजणा एक्वे अध्धन के अनुसार यदी परयाटन चित कि उन्हें गुमने के लिए देखने के लिए आप इस्ची आप लोग भी कहीं दूसरे खर और अग्राख सी कहीं कहीं कई मिटthon dif रहरे है वहाँ आप जाते ही तो वहाँ गुमेंगे तो आप लोगा को गाइड करने वाला uda बताने वाला होगा और ऑफ नोने रोजग़्ार म तो वहां भी आप लोग देखेंगे कि कहीं इस तरह का विवस्ता हो जाए होटल की जहां आपको बिलतर सुकते हैं तो वहां भी रोजगार आपको देखने को मिलेंगे तो इस तरह से भी आप समझें कि जितनी सुपधाएं आप लोग कर सकते हैं उससे भी रोजगार सरजन हो सकता है। भारत में कहीं श्कित्रों में आप लोजगार उपर्ण कर सकते हैं। लेकिन वात वही है कि सरकारी नीतियों की प्रचाहे ले लिजे। सरकार की कमी या राजनीताओं की कमी देख लीजे। यहीं देखी गई जाए है। हम जानते हैं कि चर्चा किये गए कुछ सुझाओ के अमल में लंबा समय लगी तार चोटी यहोदी के लिए हम कुछ दूद उपायों की जरूरत है इसे ध्यार में रखते हुए कि अन्सरकार ने अभी भारत के लगभग 625 जलों में काम कादिकार लागू करने के लिए एक कानूर बनाया है इसे महत्मागांदी राष्टी गरामी डूरिकार गारंटी यह दिनियम 2005 कहते हैं मन्रेगा ऐसे ही कहते हैं आप लोग मन्रेगा के अन्सरा 2005 के अंतरगत उन सभी लोगों जो काम करने में सक्चम है और जिने काम की जरूरत है को सरकार द्वारा गरामी चित्रों में वर्स में 100 दिन के रोजगार की गारंटी दी गई है यदि सरकार रोजगार उपलब दे कराने में आसफल रहती है तो वह लोगों को बेरोजगारी बत्ता देगी आदिनियम के अंतरगत उस समय उस तरह की कामों में को वरीता दी जाएगी जिन से भविस में भूमी से उत्पादन बढ़ाने में मदद मिलेगी देखे एक नीती तो बनी है आपने देखा है राजीर गांदी भी चलाते रहें अटल विहारी बाच्वी सहब भी चलाते रहें कि हम उपार से पैसा बेज रहें एक रोखे और नीचे जाकि मिला है 12-15 पैसे है तो यह बीच का जो भी पैसा है कहीं गुम हो गया है कहीं चला गया है तो इस प्क्रिया को पूरा सुधाने की आवस्त कता है आप दूर ही मत जाएए आप लोगों को क्या करना है कि आपको आपके जां भी रह रहे हैं आपको इस मनरेगा के बारे में आकड़े कटिट कितने लोगों को मिल रहा है अधिकताल लोग तो रोजगार गारणटी मन्रेगा के बारे में पर्चित ही नहीं सारपंछी जो भी हो आपके स्थानी हे बिसहसन में में काम मागए हमें काम की जरूरत है run 1 और इसी का फायदा उठा सें कि जब कोई जन्ता जागुरूप नहीं रहती हैं, तो यह क्या करते हैं कि रोजगार जो भी मन्रे काइर होते हैं, फरी काइर बना कर सरपन्चों सचिव मिलकर घापला करते रहते हैं, मैंने कई जगे अभी भी देखा है कि इस तरह का काम धढल्ले से चल रहा है, अन्ना हजारे साब की वही वात मुझे याद आती है कि देखे लोगतंत्व या फिर किसी देश की का आधार हो उसका आधार जागरू बेटी ही हो सकते हैं अगर आपके देश में जागरूपता है तो आप कोई भी काम कर सकते हैं अपने देश को कितनी भी उचाई पर ले जा सकते हैं लेकिन हमारे देश में देखेंगे आप लोग कि अंसर आपको राज जागरूपता की कमी देखने को में लेगी है वे आप कॉश्चन से अन्य भी है वाज़ित करने की एक तरीके का परिक्षाण करते हैं इसे लोगों के नियोजित होने के आधार पर देखते हैं उनके काम करने की सर्थे क्या है क्या कोई नियम और बिनीयमन है जिनका उनका रोजगार के संदर्म में अनुपारन किया जाता है कांता कांता ही कार्याले में काम करती है वह सुबह 9 बजे से साम 35 तक कार्याले में रहती है वे निमित रूप से पिदेग माय के अंत में अपना बेतन पाती है, बेतन के अधरिक वे सरकारी नेमों के तहट भविस्निती भी प्राप्त करती है, उसे चिकेस्तिय और रन्यबत्ते भी मिलते हैं, कांता रिविवार को कार्याले नहीं जाती है, इस दिन सब बेतन अवगास होता है, उसने जब नौकरी आरम की थी तब उससे एक नियुक्ति पत दिया गया था, जिसमें सरक, जिसमें नौकरी समदीद निबंदों और सर्तों का उली किया गया है, अब कमल, कमल एक कांता का पड़ोसी है, वह नजदी के किराना दुकान में देनिक मजदूरी करने वा उसे कोई छोटी या पिर समवेतन आवकास नहीं मिलता है, उसे कोई उपचारिक पत्त नहीं मिला है, और जिससे दुकान में नियुक्ति के बारे में कहा जाए, उसका नियुक्ता उसे किसी भी समय काम से हटने के लिए भी कहा सकता है, तो आप सोचिए कांता की स्थिती बे दरोगी कमल की स्थिती खराब हुई, एक बात और आप लोग देख रहे होगे कि जो लोकडाउन की चक्र में आपने देखा है कोरुना वाइरस से कितनी बुरी तरह से कांता जैसे लोग तो परेशान नहीं हुए, क्यमकि इनकी बेतन एक आ रही है फिस टाइम में, समझ रह और यह आपने देखा हुए, कि निउंत्म बेतन हमारे हाँ लागू है अधियंदियम, फिर भी आपने देखा हुए कहीं पर देख सकते हैं कि दिली में निउंत्म बेतन कोई नियधारित नहीं की गई है, कहीं आप 2-4 जार रुपे में लोगों को काम करते हुए देखेंग कांता है संगटिस्चित में काम करती है एक संगटिस्चित में काम करती है और संगटिस्चितरक में भी उद्दम अथवा कारिस्थान आते हैं जहां रोईगार किया होती ही नेमित होती है और इसलिए लोगों के पाफ सुनिश्चित काम होता है बेच्चितरक सरकात द्वाना पंजीकित होते हैं, और उन्हें सरकार्णी नीमों का अनुपालन करना होता है, इन नीमों एवं बीदियों जैसे कारखान अधिनियम, निउनतमजदुरी अधिनियम, सेवानोदान अधिनियम, दुकान एवं पितिश्ठान अधिनियम, इत्यादी में उल्ले किया गया है इसे संगठित छेत्रक कहते हैं क्योंकि इसकी कुछ उपचारिक पिक्रिया एवं कारवधी है कुछ लोग किसी के दुआरा नियोजित नहीं होते हैं बल्कि वे सुता काम करते हैं परन्तु वे बहुत बेवी अपने स्कुल सरकार के समख्च पंजीकित कराते हैं पर नियमों वे नियमों का अनुबालन भी करते हैं संगठि छेत्र के करमचारियों को रोजगा सुरक्षा के लाग भी मिलते हैं और उसके एक निश्चित समय तक ही काम करने की आसाग की जाती है यदि भी अधिक काम करते हैं तो नियमता दवरां उन्हें अधिक बेतन दिया जाते हैं बेनियुक्ता से कई दूसरे लाग भी प्राप्त करते हैं यह लाग क्या है सम्वेतन चुटी आवकास काल में बुखतान भावेशनिदी सेवा नुदान इत्यादी बेचे किसी यह लाग पाने के हगदार भी होते हैं वो नियमों के अंसार कार खाना मालिक को पेजल और सुरक्षित कार परयवन जैसी सुविधाएं सुविधाओं को सुनिशित करना होता है जब पेचे वानिवेत होते हैं तो पैंसन भी प्राप्त होते हैं यानि कि पूरी एक नियुजित विवस्था रहती है कि बेतन जब आपका अवकास चल रहा हो तब भी आपको बेतन मिली आपके अगर बीमार होते हैं तो तब भी आपको स्वास्त की विवस्था मिली आप जब पैंसन के लाइक हो जाती है यानि कि एक ओम में धल चुकी होती है तो समय पैंसन में भी मिलेगी। इसके विप्रीत अगर हम लोग कमल जैसे आख संगठित चित्र के रूम में काम करें। कभी-कभी आप लोग देखते हैं कि जो सब्द होता है वही उसकी परिवासा बता देता है। संगठित यानि कि एक संगठत तरीके से काम करना। है यह तो आप अपने आसपास भी देखते हैं कि जो सरकारी यह तरह से संगठित का चित्र कुटे हैं उनमें समय सीमा रहती है। लेकिन जो आप संगठित चित्र होते हैं जैसे कमध्य से बखती बोस तो बाद 6 बजे आ जाते हैं रात में 8-9 बजे जा रहे हैं से नेमित, निर्मित होता है, इस चित रख के नियम और वीनिमाय तो होते हैं, परंत उनका अनुपालन नहीं होता है, मैंने बताया है कि नियूनता मजदूरी और समय निर्धारन कर दिया गया है, कि इतने समय से जाना घंटे काम नहीं करना है, कोई भी आसंगाठ चित का लेकिन आप देखते हैं कि हमारा देश वो है कानून का पालन किया गया है और नहीं किया जाता है बेकम बेतन वाली रोजगार हैं और प्रयार नेमित नहीं है यहां अतिरिक्त समय में काम करने बेश सम बेतन चुट्टी आवकास बीमारी के कारण चुट्टी इत्यादी का कोई प्रावधान नहीं है यानि कि अगर आप की तबियत खराब है और आप इना से चुट्टी लेत करते हैं बेशसी लोग नियुकता की बसंद पर निर्बर होते हैं यानि कि जो निवक्त करता है इसी की बसंद पर होते हैं आगर आप उसके हटकर कोई गलत उसके बात नहीं मालते हैं तो आपको यह हटाया दिया ता-तरग में काफी संख्याी बोग अपने छोटे-छोटे कारेयों जैसे सड़कों पर विक्र है अथ्वा मरमत कारेयों में सुतार ने उजेत हैं इसी पिकार किसान अपने केतों में काम करते है और जरूरत पढने पर मजदूरी पर सहभी को लगाते हैं और जब आप समझते हैं कि जब उन्हें जरूरत नहीं होती तो वो निकाल भी सकते हैं वहां कोई विवस्ता नहीं है ऐसी कि आपको गारंटी दे दी गई हो यह आपको questions दिए गया है यह नहीं भी देख सकते हैं आपको अब बात करते हैं आसंगटिक चितरक की सेमकों का संड़क्षन के सिवो संगटिक चितरक अत्यदेक मान पर रोजगार पर तावित करता है लेकिन संगटिक चितरक में रोजगार के उसर्ब में अतिन्त धीमी गती से बिधी हो रही है यह भी काम आम तोर पर पाया जाता है कि संगटिक चितरक असंगटिक चितरक की रूम में काम करते हैं वे ऐसी रणनीती कर बंचन एवं सेमकों को सर्प्षन पिदान करने वाली विधीयों के अलपालन से वज़ने के लिए अपनाते हैं परड़ाम ता बहुत से सेमक आसंगटिक चितरक में काम करने के लिए वेवस हुए हैं जहां बहुत कम वेतन मिलता है उनका फरा सूसन किया जाता है उन्हें उचित मजदूरी नहीं दी जाते हैं उनकी आय कम है और नेमित नहीं है इस रोजगार में सरक्षन नहीं है और ना ही इसमें कोई लाव है सन 1990 में यह भी देखा गया कि संगटिक चितरक के बहुत अधिक सेमक अपना रोजगार खोते जा रहे हैं ये लोग आसंगटेश चेत्र में कम पेतन परकारम करने के लिए बेवसें, अता आसंगटेश चेत्रक में और अधिक रोजगार की जरूरत के लावा, सेमकों को सरक्षन वसाहता की भी आवसकता है, इसी लिए आपने देखा वोगा समय समय पर कानून भी बनते रहते हैं, ले चोटे और सिमांत किसानों, फसल बटाईदारों, कारिकरों जैसे बुनकरों और लोहारों बढ़ई सुनारे से रचित होता है, बारत में लगबग 80-30 गिरामीट परिवार चोटे और सिमांत किसानों की सेड़ी में आते हैं, इन किसानों को समय से बीज, किर्सी उपकरण, स मिट्टी के बारे में जानकारी उपलग दोनी चाहिए, कि मिट्टी में कौन सी खेती की जा सकती है, यह आपके अधिकार दिये गए हैं, आप मिट्टी की जाच होती है, लेकिन यह कहां नीचे तक पहुंच पाते हैं, आप देखें कि सरपंज साहब को मिल आ है, अगर 20 बा बहुत कुछ सीखने को मिलेगा आपको आपके देश में, क्या हो रहा है, सहरी चित्रों में आसंगटे चित्रक मुक्ता लगू दोगों के सेमकों, निर्मार ब्यापार परिवान, में कारगत आकस्मिक सेमकों और सडकों पर बेक्यताओं का काम करने वाले सिर्फ पर बोजा और ग्रामीट दोनों चित्रों में सरक्षन दिये जाने की आवसक्ता आवतिया है, आवसक्ता का यह मतलब है, इनका नहीं है कि फिरी में दे दिजे सब कुछ, नहीं इनका मतलब है कि एक किसान है या फिर कोई संगटी दिखाई है, तो उसे समय पर रिड मिल जाए, समर पर और उसमें जो भी उत्पादन हो रहा है, वो भिख जाए, उसकी कीमत भी अच्छी मिल जाए, यहीं उसका उद्देश रहता है, अब यह भी पाते हैं कि बहु संक्यक सेमिक अनसुचित जाती जन जाती और पिछड़ी जातियों से हैं, जो आसंकटित चेत्रग में रोजग संक्यक्रिम जाती हैं, जब कारखाने बंद हो जाते हैं तो अनक नहें सेमिक सब्जियां मैचते हैं, ठेला कीशते हैं, या कुछ अनना काम करते देख्थे जाते हैं, आपने इगोS AMA, का कि मते Tayla काह दालने का काम, या किसी का में लाख यहाज आ लग जाती हैं, फाइजóm और अनेक आर्तिक गतिविदियां संचालित होती है। अर्तिक गतिविदियों को तीन चेत्रक प्रात्मिक दुतिया को तितियक चित में विवाजित करने के लिए कार की सोभाव के सोटी के रूम में उपेव किया गया है। इस बरगीकर्ण की आधार पर हम भारत में कोल उत्पादन और रोजगार की पद्धिती का विसलेशन करने में समर्थ हुए। इसे पिकार हमने आल्टिक गती विधियों को संकटित और आसंकटित चेत्रक में बिभाजित किया गया। और इस बिभाजन का प्रेयुक इन दोनों दो चेत्रकों में रोजगार की इस्तिती देखने के लिए किया जाते है। बरगीकर्ण अभ्यासों से विध्वन समसे महत्पून इसकस किया थी। बेसमस्याव समाधान क्या थे जिनकी और संकीत किया गया। क्या आप जानकारियों प्रेयुके साइडे में संचिप्त रूप से ब्यक्ट कलपाते हैं। चेत्रकों के इस्तेमाल की कसोटी सबसे महत्पून इसके इन इंगिस समस्याव उनकी समाधान कैसे किया जा सकता है। प्रात्मिक उतियक उतितियक चेत्र का सौभाव। सबसे महत्पून इसमें रहता है कि याद रखिए कोई भी प्रात्मिक चेत्र को आप ले लिए बाकी चेत्रों को आप देखते रहे हैं। प्रात्मिक चेत्र में कार का सौभाव। आप यहां देखेंगे किस की जरूरत होती है। जैसे आप लेगे लिजे कि कोई फसल हो गार है तो उसके लिए क्या आधार है। आप देखिए सिचाई मिल जाए, बीज मिल जाए, माटी में जो भी उपचार होना है जो भी खाद बीज की जरूरत है और बर रखिए वो मिल जाए। जब फसल तर्यार हो जाती है तो उसे आप सोचिए कि उसे जो भी फसल का मूल है अच्छा उसे दे दी जाए, यही तो समस्या है, वो यही सबसे जान्दा जरूरत है यानि कि यह पूरी नेमित व्यवस्ता होनी चाहिए। एक तरह से यही कह सकते हैं आप लोग, ठीक? आगे बात करते हैं स्वामित आधारी चेत्रक, साजवनईक और निजी चेत्रक, आर्थिक गतिविदियों को चेत्रक में बढ़गी के करने का एक अन्ड तरीका हो सकता है, परीसंपत्तियों का स्वामी और सेवाओं की उपलब सारुजनिक चेत्रक में अधिकांस परिसंपत्तियों पर स्वामित और सेवाओं की बितरण की जिम्मेदारी ये ब्यक्ति या पर कंपनी के हातों में होती है, रेलेवे अतवा डागगार सारुजनिक चेत्रक के उधारन है, जबकि टाइटा आरेट एंड इस्टील कंपनी इसको अतवा Reliance Industries Limited जैसी कंपनिया निजी स्वामित में थी, आपको रेल में अभी देख रहे हैं हम लोग की अनिजी कर्म किया जा रहे है रेल भी का, देखिए जब क्या होता है सरकार के अगर अंदर में होती है जो कोई भी कंपनी तो उसमें सरकार क्या कहती है कि मानाव कल जाने की लाप पर जान ध्यान देते हैं, आप ही सोच लिएजे कि आपको अगर सरकार माल लिया जाए और आपको देश की सुरक्षा और रक्षा रहत परह से आपकी जिम्मेदारी है, तो आप क्या करेंगे गरीब को भूख से नहीं मनने देगी, आप उनका भी कल्यान करने कि पूरी हर संबाव कोसिस करेंगे, लेकिन आप सोचिए अगर आप कोई कमपनी चला रहे हैं, या कोई धंदा को ले हुए, आप अपने या चलिए यहां बैशते हैं आप लोग, अपना खरीदते हैं बैशते हैं, तो आपके सामने भी अगर कहीं कोई मर रहा होगा, तो आ मैं यह नहीं बोला हम नहीं दे सकते हैं, लेकिन अधिकतर लोग लाग पर ही ध्यान जाना देते हैं, निजी चेत्रक की गतिविदियों का धहर लाब अर्जित करना होता है, इनकी सेवाओं को प्राप्त करने के लिए हमें इन शकल, इन एकल, स्वामियों और कम्पनीयों को बोफतान करना पड़ता है, सारजिनिक तेत्रक को दहे केवल लाब खमाना नहीं होता है, जो यानि की सरकार है, सरकार सेवाओं पर किये बया की भरबाई करों या अन तरीकों से करती है, आधुनिक दिनों में सरकार सभी तरह की गतिविदियों पर बय करती है, इक उसका पूरी तरह से पालन, मतला उसका घल्लयान, किसी को स्वास्त के बिना ना मरे, सिच्छा के बिना ना मरे, भूख से ना मरे, लेकिन यह लग बात है कि आपके देश की स्तिती क्या है, आप बहतर मुझ से समझते हैं, कई ऐसी चीज़े हैं, जिनकी आब सकता समाज के क्योंकि इन में से कुछ चीज़ों पर बहुत अधिक पैसे ख़रच करने की जड़ुवत है, जो निजी चितरक की चमता से बाहर होते हैं, इन चितरक का इस्तिमाल करने वाले हजारों लोग, लोगों से पैसा, एकर्तित करना भी आसान नहीं है, फिर भी यदि बे चीज़ो को उफलब्द कराते हैं, तो भी उनकी कीमत उची रखते हैं, यानि कि जो पूंजी है, पूंजी बादी एक तरह से आज लोग इना कह लेजे, यह क्या करेंगी कि यह पूंजी, यानि कि यह क्यार करेंगी, लाख और इनका हाल संभाव कोसित रहेगी कि लाख कमाना, जैसे इसलिए सड़कों, पोलों, रेलवे पतनों, बिजली आदी का निर्माड और बांध आदी सिस्चाई की सुभ्या उलब दखाना, इसलिए सरकार यह से भारी बय और स्वय मठाती हैं, सभी लोगों के लिए सुभ्याओं को सुनिशित कर दिए, यह अलग बात है कि अब आप जब तक कि सरकार उन्हें को रुसाहिन नहीं करते हैं, जैसे उत्पादन मूल पर विजली की विक्री से बहुत से लोगों, बहुत से उद्धों में बस्तुओं कि उत्पादन लागत में विद्धी हो सकती हैं, अनेक एकाईयां और विसेसकर लगू एकाईयां बंद हो सकत यहां सरकार उस दर पर विजली उत्पादन और विद्धरन के लिए कदम उठाते हैं, जिस पर एक उद्धों विजली खरी सकते हैं, सरकार लागत का कुछ अंस बहिन करते हैं, इसे पेकार भारा सरकार कसानों से उचित मूल पर गहुँआ चावल खरीचते हैं, इसे अपन का लाग कमाने उद्धिस है, और आपने देखा है कि अगर उन से हम लोग बदले में लेते हैं बाद में कुछ ताइम के बाद, तो वो महेंगा देते हैं हम लोग, आपने कक्चा नौबी में खादर सुरक्षा अध्याय, मैं इसके बारे में पढ़ा हैंगी, सरकार लागत क यानि की सरकार को ही करना होगा, जैसे सभी के लिए स्वास्तों से सिक्षा सुग्लद कराना, हमने पहले अध्याय में कुछ गतीव नीवों पर विचार किया है, संची डंग से वित्तमान चला, विद्ध्याले चलाना, गुडमा, गुडात्मक सिक्षा विसेस का बिरात्मि में सबसे अधिक है, मुझे ही लगता है कि ब्राइट एसंट का कुछ लाब भी है, आप देखिए, अगर पूरी तरह से आप देखा जाए, तो कही लाब आपको देखने कुम लेगे, कही नुकसान भी देखने कुम लेगे, प्राइवेट इस्कूलों की आप देखिए, हैं शिक्छा देखा, अगर सरकार इनका खर्ज अठाने लगे, गरीवन की बच्चों का तो ठीक है, इस तरह से प्राइवेट हांतों में देखाए, लेकिन आप सोचें कि अगर प्राइवेट हांतों में दिया है, और सरकार गरीवों यानि की जिनकी आर्तिक इस्तिती खरा ठीक है तो यानि कि सरकार और प्राइविट दोनों अगर मिलकर काम करें तो मुझे लगता है वेटर काम कर सकते हैं इस पेकार हम जान देंगी भारत के लगवग आदे बच्चे कुपोशनर की सिकार है और उनों में से एक चौथाई गंभी रूप से बीमार है हमने सिसुमित् कि बच्चों जैसे सुरक्चित पेजल की उबलगता निर्धनता के लिए आवासी सुगधा बोजन एवं पोसंट पद्ध्यान देने की जरूरत है सरकार का यह भी कर्तब है कि वह बजट बड़ा कर अतिनत निड़दनों कि और देश के पूरता उपिक्चित भागों की देखवाल करेगी मुझे आपको बताया होगा कि आपको कई बार मालूभी होगा कहा जाता है कि गंगा नदी पर जितना पैसा खर छोच ऑचा है उतने में एक गंगा नदी निकल जाती दूसरी गंगा नदी उसकी जग़े निकल जाती है पिर भी आप देखते हैं कि पूरी तरह से सौख्छ नहीं हो पाया तो कहीं न कहीं तो है नुकसान हो रहा है कहीं न कहीं तो कुछ घबला हो रहा है इसी तरह आप आंगनमाडी देखते हैं कि जो आपके बच्चों के लिए खाद्यान आता है उसमें से आदा वहां के जो कार करता है वो डकार जाते हैं इस पूल की सिक्षा आप देख सकते हैं, कि सरसाहब आएंगे, टीचर साहब, हाजरी लगाएंगे, उसके वाद अपने काम में भेह से चड़ाने के लिए आपिर कोई अपना काम करने के लिए निकल जाएंगे, एक गरामिट चित्रों की हकीकत है, अभी कहां मैं एक दिन बात कर रहा था कि वो कोई मु दिया जाता है सरकारी होस्पिटल से, कि जाए उस दुकान से लिकर आएंगे, तो आप समाझिए जो सरकारी दवाई आ रहे ही, उन्हें भी बैद दिया जाता है, उनसे भी पैसा बसूला जा रहा है, तो आप इस तित्री समझ सकते हैं, एक सारस दिया गया है, इसे भी समझ तके हैं कि प्रात्मिक चित क्या है, दुदियक चित, तितियक चित क्या है, भारत के बिगस्ट तीस बरसों के आख़री पिदस्चित करते हैं कि GDP में सबसे अधिक एक गुदान तितियक चित यानि कि सर्विस सेक्टर का है, उत्वादित बस्तूँं सिभाउं का, लेक आसलोग आसाञटी चेत्रक में काम करते हैं और उनके लिए सांडरक्षन अनिवार है, हमें सारवजने को निजी चेत्रक को गेंदर काया है, देखा है कि सारवजने गदडीविद्यों को कुछ निच्छे चेत्रों पर केंदित करना अनिवार किया है, आप यह मत कहिए कि प पूरा समाजवादी संगठी है वहां की इस्तिति आप देख सकते हैं तो आप समझेए विवस्ता कोई भी हो लेकिन एक संगठीत होना चाहिए यह क्यानी कि उस पर पूरी तरह से अच्छी होने चाहिए तभी वो सर्चिल हो सकती है और आपने देखा है कि किस तरह से अध्या सब्दों में लिखा रहा है कई जगे आपको उधारन की बात की जा रही है तो कांता कमल जैसे लोगों की कहानी बता कर आपको समझा दिया जाता है तो बस आपको देहर के साथ पढ़ना है यह आपको कुश्चन्स हैं नहीं देखते रहे हैं और पीडिएप आपकी टेलिग बत्कुत है उन्हें ही आप लोग देखते रहे हैं ठीक है तो ए आपका था क्या दूसरा अध्या है इसमें आप तीसरे अध्या में हम लोग बात करेंगे मुद्रा मुद्रा और साथ के बारे में बहतर तरीकी से हम लोग जानेगे ठीक चलिए तो हम लोग बात कर रहे थी NCEIT बुक्स कप्छा 10B की आर्थिक विकास की समझ के नाम से जो आपकी बुक्स से उसी ही बारे में हम लोग बात कर रहे थी यह आपकी एकोनोमी की बुक है यानि कि अर्द्विवस्था तो इसमें अभी तक हम लोग दो चेप्टर आपक भी खतम कर चुके हैं आज बात करेंगे हैं हम लोग तीसरे चेप्टर के बारे में वेह मुद्रा और साक से संब्दीत हैं एक बात हम इसा याद रखी अगर आप इस्टेट पीटीए से अफिर सिविल सर्विस की तैयारी कर रहे तो आप समय रहते हुए इन्हें पढ़ ले क्योंकि मैं बार-बार बोल लाँ कि इनका कोई दूसरा भी कल्प नहीं है आपके बास और समय है जब तक पढ़ लें एक से दो बार कम से कम पढ़ना ही आपको अगर और भी जाना आपके पार टैम है तो आप जितना जाना हो सके जितने बार हो सके उतना ही आपको फाय आपका बेसिक बिलकुल मजबूत कर दें समय रहें बेसिक कहने का मतलब मेरा जी वही मकान की नीव की तरह है आपने देखा होगा कि जितनी नीव जो भरी जाती है वो जितनी मजबूत होगी उतने ही साथ से वो मकान मजबूत होगा वैसे तो आपको खच्छा 26-22 तक ही सब्सक्राइब कर लिए वहां से डावलूड कर लिजिए वह वही डाली गए है जो आपकी सिविल सर्विस के लिए जरूरी है इसके लिए परिशान भी आपको नहीं होना पड़े है एक मनमोहक और कोतु हल्प सिभराविश है और सास्त विद्यार्टियों के लिए इस तत् हैं कि किन सामाजिक परिस्थिति की मुद्रा के कौन से रूप प्यूप्त होते थी मुद्रा के आधूनिक रूप में बैंक पेडाली से जुड़ हुए इस अध्याय के पहले भाग में मुख विचार यह ही है भारत की मौझूदा इस्तिति में बैंकिक पेडाली के कम कारिक रोव से विचार करने की जरूवर नहीं है लेकिन इसे सवालों की रोव में उभर ने दीजे मुद्रा की उत्पत्ति या फिर आधोनिक पिणाली का प्रेश्ठा घान जैसे विश्यों को अध्याय में नहीं रखा गया है लेकिन अगर आप चाहें तो इस पर चर्जा कर सकते हैं इस अध्याय में आप देखेंगे ही मुद्रा इस्टॉक जनता के पास करेंशी और बैंकों में इनकी मांग चमाओं से मिलकर बनता है यह वह मुद्रा है जिसका लोग अपनी 21.2 सरो उपयोग कर सकते हैं और सरकार को यह अस्वनिश्यद करना होता है कि मुद्रा प 500 और 1000 रुपे के currency नोटों को आमान निगोसित कर दिया गया था लोगों से कहा गया कि बे इन नोटों को एक निश्चे ताउदी तक बैंक में जबा करने और बदले में 500 और 2000 रुपे के नई नोट प्राप्त करने आप सोचिए कि इसकी जगह अगर सरवार सरकार बोल देती कि कोई नोट बदले में कुछ भी नहीं मिलेगा आपको तो आपके उपर क्या विद्धी आपका भरोसा ही उठ जाता है नोटों पर लेकिन अच्छी बात है इस सरकार में बोला कि इन्हें 500 और 2000 रुपे को जमाते हैं कि नोट को आप बदले में 500 या पर 2000 रुपे के रूम में ले सकते हैं इसे बीमुद्दी करण कहते हैं क्या कहते हैं बीमुद्दी करण तभी से लोगों को लेंदेन के लिए नगदी किस्तान पर बैंक की जमाओं को प्रियोक करने के लिए ब्रीफ प्रोसाहत किया गया अताह बैंक से बैंक अस्तान तरण इंटरनेट मोबाइल पॉन चेक एट प्रभाव परभास करने के लिए कहा जा सकता है और एक बात अमस्ता याद रखे जो इंडिया की बात की जा रही है इसमें यह भी आपके पॉइंट सामेल है जैसे फॉन पे हो गया ओनलाइन बैंकिंग हो गया नेट बैंकिंग हो गया मतलब इसमें कम से कम आपका नोटों का उपयोग किया जाए और बाकि आप ओनलाइन आप देखते हैं वह पानी पूरी पूरी बेंचने वाला भी आजकल पेटियम लगाया हुए है फॉन पे लगाया हुए तो आप समझ सकते ही काफी हद तक हमारा देस भी डिजीटल इंडिय हो रहा है बस एक जागरूप तक ही कमी है और एक आपके डेटा की मतलब गारंटी हो क्योंकि अभी भी लोग ओनलाइन पेमेंट करने से डरते हैं कहीं उनका पेमेंट दूसरी जगह ना चला जाए कहीं परेशानी खड़ी ना हो जाए विद्याति को उन बेहत छेत्रों का चेत्रों का को लोज बनाने के लिए कहा जा सकता है जिर्मेंट नगत और नगदी रहेद लेंदेन का प्रयोग किया जाता है कौन साचे तरग संगत ये विव्यधानिक है सभी विद्यार्तियों को ये बताना भी महत्कूर है कि मुद्रे लेंदेन के लिए प्लास्टिक कार पहलों को देखा जाता है तता इन इसका लोगों पर क्या असर पड़ता है हम अपने आसपास के दुनिया में हजारों तरह की साथ बेवस्ताय देखते हैं इसलिए अच्छा होगा कि अगर विद्यार्तियों के परिवेश से जुड़ी साथ बेवस्ताओं के जरिए उन्हें इसके विवेन पहलों में से अवगत कराया जाए साथ से जुड़ा एक अन्नमत्पूम मुद्दा है कि यह सभी के लिए उपलब दो खास तोर पुसे गरीवों के लिए और यतुचित सल्कूपत हमें इस बात पर जोड़ देना होगा कि यह लोगों के अधिकार और इसके ब हमारे पास सभी सवालों की जवाब नहीं है हमें नई तरीके टूनने की आ सकता है और यह विकास्तिल देशों के सामने सामाजिक चुनोतियों में से हैं याद रखी इसलिए बता रहा हों को जरूरी नहीं था लेकिन हम लोग आगे पढ़ेंगे क्या के उसी का एक ओबर वि गिरावीट कर जो की पर किये गए सर्विक्चन के लिए इस तरह से आकड़े इस किताब में लिए गए हैं यहां से आपकी बुक्स में मैं बुक्स यहा है वो तो आप समझ रहे हैं क्योंकि आप जब भी बुक्स पढ़ें नहीं तो आप को कोई टीचर तो LCEIT बढ़ाएग लो तो आपको यहार इन्हें भी पढ़ लेना हैं मुद्रा भी निवे का एक मादिम मुद्रा का इस्तिमाल हमारे रोजाना की जीवन का एक बहुत बढ़ा हिस्ता है अपने चारों तरफ देखिए आप किसी एक दिन में मुद्रा से जोड़े कई सोदों के पहचान कर सकते ह आप इनकी एक सूची बना सकते हैं बस दिमाग में याद बखिए इस तरह की जो भी काम करने के लिए बोला जाए बस अपने दिमाग में कर लिया खरिएगा आपको पैक्टिकल करते हुए नहीं बैठ जाना है आप जाते हैं कि हजारों बस तो यह आप खरीदते हैं दिन मे कि अगर इस तरह के पैक्टिकल बनाते बैठे रहा आप लोग करते तो कई दिनों में यही बुक्स खतम होगी बहुत से लेंदेन में आप देखेंगी कि मुद्रा की जरीए बस्तुएं खरीदी और बैची जा सकत रही हैं ऐसे कुल लेंदेन में मुद्रा की बदली सिवाय अदार ब Patriotan की जारी है लेकिन कुछ मावलों में हो सकता ही कि लेंदेन होते वक्त मुद्रा का ओप्यूब आदार बैदान ना हो के वल बात में बुक्तान करने का वादा क्या आपने कभी सोचा है कि खरीदारी मुद्रा के जरी यह क्यों होती है कारण बहुत सरल है जिस व्यक्ति के बास मुद्रा यानिकी पैसा है वह इसका बिनीव है किसी भी वस्तु या शिवा करीदने के लिए आसानी सी कर सकता है इसलिए हर मुद्रा कि रूमे बोफतालेना पिर वो स्मुद्रा का इस्तेमाल अपनी जरूर्तों की चीजह, खरीदने के लिए करता है, एक जूता निर्माता का उधारान देखते हैं, वह अबार्यार में जूता बैच कर गयाउग खरीदना चाहता है, जूता बनाने वाला पहले जूते के बदले, मुद्रा प्राक्त कर जालेगा और पिर स्मुद्ध्रा का स्तेमाल ग्हाहु खरिणा के लिए क्रें एक बात आप लिए को बता दें कि पहले क्याहु को अ Kemla को अत्क कलता था ता विया, आपके प्रहाचीन भारत से ले ले लिजे आप लोग, कि पहले बस्तू एक बस्तू के बदलन दूसरी बस तो उभी निवाय प्रणाली चला करती थी कहने का मतलब यह हैं कि आपके पास गया हुए है तो आपको दूसरी चीज़ लेनी है जैसे नमक लेना है तो आप दुखान पर जाएंगे गया हुटे देंगे और उससे नमक ले लेंगे आपके बदले में एक पिक्री आपने देखी होगे गाव की तरफ जम मतके की जरूरत पढ़ती है इस तरह के कुछ सामानों की तो आपने देखा हुए कि आप फसल उकती यह फसल दे देती है उसे कुछ पिस्सा और उससे बदले में घड़ा बड़ा जो भी जरूरत होती है उन्हें ले लेते हैं लोग कभी यह बार आपने सिवफल अनार इस तरह के भी देखे होंगे लेते हुए तो यह वहीं पिक्किरिया है समझ रहे हैं फिर उसके बाद आपकी समझ में आना चाहिए कि आपने देखा है कोई बस तुमहेंगी है कोई सस्ती है इस तरह से एक अच्छा आप कह सकते हैं किरमा का जो भी मतलब बिवस्था नहीं हो भारी थी कि अब देश में हमारे पूरा भारत आप समझ सकते हैं जम्मुकसमी से तमिलाडू कन्या कुमारी और उपा से ना इतनी इस तरब से आप ले सकते हैं गुजरास से रोड़ाचर पे देश तरब इतना प्यला हुआ है अब हमें एक कॉमन करेंसी की जरूरत थी यानि कि सब ज है और इस पर देखा होगा अपने की RBI की गवर्नर की हर्स्ताक्षर रहते हैं वो आपको गारंटी देते हैं अगर आपको 2000 का जो नोट आया हुआ है इस पर भरोसा नहीं है तो आप पैन के जाकर कह सकते हैं कि यह में वरोसा नहीं है आपको उसके बदले या तो हाड करेंस गेहुं उगाने वाले ऐसे किसान को कुझना पड़ता जो ना केवल गेहुं बैचना चाहता हो बल की साथ में जूते भी खरीजना चाहता हो अर्था दोनों पक्च एक दूसरे से चीजें खरीदने और बैचने पर सह्मती रखते हैं इसे आवस्त्ताओं का दवरा सहयोग क कि एक्चा रखता हो वही बस्तू दूसरा बैक्तिक खरीदने की वह एक्चा रखता भी बस्तू में ब्रभ मेर पिड् widen고 में जहां मुद्रा को प्यों intentional बस्तूं Iraq होता है आखिर एक करेंसी यानि की मुद्रा जो कॉमन मुद्रा है इसे लाया क्यों गया है। आप सोचिए कि आपको अगर इनहीं का उधारन ले लिए जूता और गेंगों का। अगर आप सोचिए कि आपका मतलब दोनों में तैनी होता है, कुछ उंचा नीचा होता है, कोई कहता है कि हम इतना लेंगे इतना, तो आप दूसरे के पास जा भी नहीं सकते हैं। पर आपको दूसरा देखना पड़ेगा या तो गेंग वाला या जूता वाला। लेकिन आपके पास मुद्रा होगी, तो आप क्या करेंगी, कि दूसरे के पास, तीसरे के पास, जिसके पास आपका मतलब अच्छे से सौधा हो जाता है, उससे खरीद सकते हैं। एक समझ सकते हैं आप लोग कि अगर आपके पास ना होती मुद्रा, करेंसी ना होती, यानि कि नोट ना होते, तो आप किसी एक दुकांदार के पास जो सौधा होती, उसी से खरीद भाते हैं, समझ रहे हैं, दूसरा पता है, मालू चला कि उससे भी कम ले रहा है, तो आप एक कुंसे पसंद नहीं है दूसरे के पास दीसरे के पास शौब तरह के पास आप जा सकते हैं यह आउजी सुभिध हुई है कि मुझे जूत का डूनते चाहिए लेकिन मेरे पास ग्यहू नहीं है अब घाड़ा है इसके पास अब इसे क्या जरूरत थी जूते वाले को ग्योंगी अब ऐसा दो है नहीं कि वो घड़ा ले ले जूट ग्योंगे बतले इसकी तुल्ला में ऐसी अर्दवरस्था जहां मुद्रा का प्रेयोग होता है मुद्रा मत्वून मद्वर्दी भूमिया पिलान करने करके आवसक्ताओं के दोहरे सहयोग की जरूरेट को खतम कर देती है पर जूता निर्माता के लिए जरूरी नहीं रह जाता कि वो किसी ऐसे किसान को ढूठ जिय lá केवल उसके जूते खरीदे भनकि साथ साथ उसका गयों भी बैचे उसे केवल अपने जूते के लिए खरीदा गूझना है एक बार उसने जूते मुद्रा में बदल दीए तो है बाजार में गयों या पर कर राणने कोई वस्तु करी सकता है, चुकि मुद्रा विनिवय विक्रिया में मद्धेता का काम करती है, इसे हम लोग विनिवय का माध्यम कहते हैं, पहले आप सुनते थे कि वस्तु विनिवय का माध्यम हुआ करता था, यानि कि एक वस्तु का दूसरे वस्तु के से बदला, अभी भी इस तर हम लोग मुद्रा के आतनिक रूप की बात करते हैं हमने देखा है कि मुद्रा ऐसी चीज है जो लेंद में बिनिवय का माध्यम बन सकती है सिक्कों के चलन से पहले तरह तरह की चीजे मुद्रा की रूम में इस्तिमाल की जाती थी उधारन के लिए बहुत प्यारंबी काल से ही भाती अनाच और पसु का मुद्रा की रूम में इस्तिमाल करते थे इसके बाद सोना चांदी और तामे जैसी धातूं कि सिक्कों का चलन हुआ जिसका चलन पिछली सदी तक रहा यह आप देख रहे हैं कि प्यारंबेक आहट सिक्के लगभग आपके पचीस सो बर्स पुड़ाने हैं यह आपके गुप्त कालीन सिक्के एक तुगलक के समय के सिक् करेंसी मुद्रा के भी आधुनीक रूपों में करेंसी कागज के नोट और सिक्के सामय नहीं आपके बे चीज़ें जो पहले मुद्रा की रूप में प्यूप की जाती थी उसके विप्रीत आधुनीक मुद्रा बहु मोलक धातूं जैसे सोना चांदी और तामी के बनी सिक्क कहुता है तो आप सोचिए कि वैसे उसकी ख्राय सती क्या होती एक रुपे कि बराब तो लोग क्या करते होते कि उस तो उन्हें उससे जानदा मतलब फायदा होता, समझ रहे हैं, इसलिए आपने देखा है कि छोटे-चोटे आने लगे हैं आप सिख्के, पहले बहुत बजन में भी बहुत जान आगुगा करते थे और बड़े-बड़े सिख्के आते थे, क्योंकि हमारे देश में दिमार की कमी नहीं है, अगर उन्हें मालूँ चल जाए कि एक सिख्के की कीमत दूसरे सामान में बदल कर इसकी कीमत बढ़ सकती है, तो वो भी करने लगेंगे, तो इसे बीनिवया का मात्यम क्यों सुईकार किया जाता है, क्योंकि किसी देश की सरकार इसे प्राधिकित करती है, भारत मे कानून के अनुसार किसी व्यक्ति या संस्था को मुद्रा जारी करने की इजाजित नहीं है, इसके अलावा कानून बीनिवया के मात्यम की रूम में, मात्यम की रूम में रुपे का इस्तेमाल करने की बैदिता पिदान करता है, जिसे भारत में सौधे में अदाएगी के लि उसे कहते हैं उसे लोट या फिर कोई वी जुस्चलन में हो तो कोई मेना नहीं कर सकेगा ठीक है बैंकों में निचेव लोग मुद्रा बैंक में निचेव की रूम में रखते हैं किसी समय पर लोगों को रोज मर्या की अवस्क्ताओं के लिए कुछ ही करेंसी की जरूरत होती है उधारने के लिए है मैनी के आखिर में बेतन वाली मर्यदूरों की अतरिक नगत होता है लोग इस अतरेक्त नगत का क्या करते हैं इसे बैंक में अपने नाम से खाता कुलवा कर जमा कह देती है बैंक की जमा सुईकार करते हैं और इस पर सूध भी देते हैं इस तरह लोगों का धन बैंकों के पास सुरक्षित रहता है और इस पर सूध भी मिलता है यानि भी जो ब्याज में मिलता है लोगों की आपनी आवस्तक्ताओं के इसमें से धन निकालने की सुध्या भी उपलफ्त होती है चुकि बैंक खातों में जमा दन को मांग के जरी है निकाला जा सकता है इसलिए इस जमा को मांग जमा कहते है याद रखिए जो भी आप लोग बैंकों में जमा करते हैं उसका क्या करते हैं वो आप सोचे कि वहां रखिए तो आपको भ्याज देए шьमा किया दूसरे को जरूरत होगी तो इससे रेड के रूब में देढ़ेंगे और जितना आपको भ्याज देते हैं उससे ज pist ब्र भी इनसे जान्द बीनिये इससे उन परुपेगा देख रहा होगा आपको मांग जमाई एक अन्य दिल्चस्पल सुगधा देता है या सुगधा इसे मुद्रा का विनिवय का मात्यम मात्पून लक्षन किदान करती है आपने नगत की बज़ए चेक से बुक्तान के बारे में कई दुबार सुना होगा चेक से बु इस देता है, सीधा सा कहने का मतलब यह है, कि आपने SBI यानि कि State Bank of India में account खुला है, आपकी account से जोड़कर एक checkbook आपको दे दी जाएगी, आप उस check को जब भी किसी को भर के देते हैं, अगर आपके bank में पैसा है, जितना आपने भरा है, उसतना पैसा कम से कम है, तो आपका bank accept हो जाएगा, जो भी check है, और अगर नहीं है, तो आपका bounce हो जाएगा, और bounce होता है, तो आपको देखा है कि आपने किस तरह से दंड़ की परावदान भी रखे गए हैं इसके लिए, ठीक है? चेक का द्वारा भुपतान, यह आप देखते रहते हैं, जोता निर्माता, एम सलीम को चमड़ा आपूर्ती करता को भुपतान करना है, इसके लिए वाए एक बिसेश रखम का चेक लिखता है, और था जोता निर्माता अपने बैंक को चमड़ा आपूर्ती करता को यह रखम देने का आधिस देता है, चमड़ा पूरती करता है यह चेक लिए जाकर अपने बैंक खाते में जमा कर देता है और धन एक बैंक खाते से दूसरे बैंक खाते में कुछ दिनों में अंतरित हो जाता है यानि की ट्रांसपर हो जाता है यह लें देन बिना नगत की यादाएंगी कोई पूरा होता है इस त कि एक खाता नम्मर अकाउंट आपका दिया रहता है यहां रुपेर हो गए ठीक है इस तरह हम देखते हैं कि मांग जमा में मुद्रा के इनगा लच्छन मिलते हैं मांग जमा के बदले चेक लिखने की सुविदा से बिना नगत का इस्तिमाल किये सीधा भुक्तान करना संभव हो जाता है चुकि मांग जमाओं को करेंसी के साथ साथ ब्यापकिस तरफ भुक्तान का माद्यम सुविकार किया जाता है इसलिए आधुनिक अरद्वर्ष्था में इसे भी मुद्रा समझा जाता है यहां आपको बैंक की भूमिटा को याद रखना होगा बैंकों के इन जमा के बदले कोई भी मांग जमा या भुक्तान नहीं होगा मुद्रा के आधुनिक रूप करेंसी और जमा आधुनिक बैंक पेडाली की कारपडाली से बहुत करीब से जुड़ी हुई है इसमें आप देखेंगी सुविधा जरक भी है क्योंकि आपको ना पैसे निकालने की या आपके कैड़िट कायड डेविट कायड अब बात करते हैं बैंकों की रेड सम्मंदी करती विदियां बैंकों की कहानी को आगे बढ़ाते हैं बैंक जनता से जो धन जमा खातों में सुविकार करते हैं उसका क्या करते हैं यानि कि जो हम लोग जमा करते हैं उसका बैंक जल्क आखे करते हैं यह एक दिल्चस्प पिर्या विधी काम कर रही थी बैंक जमारकम का एक छोटा हिस्टा अपने पास नगत की रूम में रखते हैं इसे किसी एक दिन में जमा करता हैν द्वारा जन निकालने की समभ़रणा को देखते हुए यह अपराधान किया गया है चोकि किसी एक बिसे इस दिन में केबल को जमा करता ही नगत निकालने के लिए आते हैं इसलिए बैंक का काम इतने आत नगत से आराम से चल सकता है यानि गहने का मतलब है कि आप सोचिए कि 100 रुपे जमा हुए तो क्या होता है कि आपने सुना होगा कि एक लिमिट लगा दे जाती है कि इतने से जादा आप पैसा नहीं निकाल सकते हैं इस दिन में जब आपने कई बैंक आप दिवाली या होने की कागार पर खड़े हुए और जन्ता को भरोसा नहीं रहा कि कि ये बैंक आँगे चल पाएगा यानि चल पाएगा तो सभी पहुच गए एक दिन निकालने के लिए तो आपने सुना होगा कि बैंक ने लिमिट लगा दी किस से जाना आप बैंक से पैसा ही नहीं निकाल सकते हैं तो 15 रुपे का एक कोई और रेड दे दिया जाता है बैंक जमारासी के एक बड़े भाग को रेड देने के लिए इस्तेमाल करते हैं बिविन आर्थिक गतिविदियों के लिए रेड की बहुत माग में रहती है हम इसके बारे में आगे आने वाले खंडों में और पढ़ेंगे बैंक जमारासी का लोगों की रेड आवसकताओं को बूरा करने के लिए इस्तेमाल करते हैं इस तरह बैंक जिनके पास अत्रेक्त रासी है जमाकर्दार एवं जिन्हें रासी की जरूरत है और आने की करतार के वीच बैंकों की आये का प्रमूख सरोफ करते हैं आप सोचिया कि या बैंक के पास कोई खजाना तो है नहीं वो इसी इसे पैसा कमाते है आपने जो जमा किया उस पर आपको चोटा सा बैंगे और जिसे वो दूसरे को दे रहे हैं तो उस पर अधिक ब्याज लेंगे, इस तरह से उनकी, एats Gay revival, जो भी खर्च रहता है, वो भी उठाते रहते हैं, और अपने पास पुझी भी बनी रहती है, जमा करता हैं, यह लोग जमा करते हैं, लोग धन निकालते हैं और ब्याज बाते हैं, इस तरह से जमा करें यह बैंक माल दीजिए और यहां से निकालने की बात की जा रही है बैंक की आया बढ़ती है किस तरह से लोग रेड लेते हैं करज़िदार है यह आपके यह जमा करता हुगा यह करता है और लोग रिड़ लोटाते हैं और व्याद देते हैं आपने सुना होगा कि आपने सिख्छा के लिए लॉन लिया हुआ या फिर किसी और चीछ के लिए लॉन लिया है पसो पालन के लिए या फिर कोई या फैक्टरी लगा रहे हैं उसके लिए भी लॉन तो उस पर आप लोग एक फिकरिया चली रहती है बैंक आप दोनों के बीच एक मद्यष्ता का काम कर रहे हैं समझता है अब बात करते हैं साथ की दो विविन इस्तितियां हमारे रोज मरिया की गतिविदियों में ऐसे में ऐसे بहुत से लेंदेन होते हैं और बदले में भविस्क में करदार से भुक्तान करने का बादा लेता है। अब हमने में लेके दो धानों देखते हैं कि रिड़की क्या भूमिका होती है। तिवार का मौसम, अपसे दो महिने के बाद तिवार का मौसम है और जूता नेमाता सलीम के पास सहर के एक बड़े ब्यापारी से तीन हजार जूते, जोडी जूते की मान आती है। जिसे उससे एक महिने के अंदर पूरा करना है, उत्पादन की काम को समय पर पूरा करने के लिए सलीम कुछ से लाईं, और चिप खाने के काम के लिए अतरिक्त मजदू रखने की आवस्तिता है, उससे कर्चा माल भी करिदना है, इन सभी खर्चों को पूरा करने के लिए सलीम दो सरोतों से रड लेता है पहला वैद कमड़ा व्यापारी को चमड़ा अभी देने का प्रिस्ताव रखता है और बाद में बुपतान करने का वादा करता है दूसरा हुआ इस बड़े व्यापारी से एक हजार जूतों के लिए अग्यमुपतान की रूम में नगत करज लेता है और तथा महीने की महीना कितम होने से पहले पूरा ओर्डर पहुंचाने का वादा करता है महीने के आफरे में सलीम जूते पहुंचाने में कामयाब होता है उसे अच्छा खासा लाब भी होता है और वह उधाली धनकी अधायगी भी कर देता है इस तरह से आप देखते हैं कि हर जगे आपने देखा होगा कि इसे आप लोग वहां भी देखते हैं किसानों की फसल आती है तो आपने देखा होगा कि जब बीच की जरूरत होती है या कसी भी समय साधी विवार या कोई बीमारी है तो समय आप दिने देखा होगा साहुकारों से रिडर लेव लिए जाता है और जब आपकी फसल आती है दोस्त समय भी चुका दिया जाता है एक पिकरिया चलती रहती है पहले आपने देखा है बैंक कम ही पुगा करती थी जराबिट शेत्रों में तो वहां इने शाहुकारों का दबदबा रहता था सलीम उत्पादन के लिए कारसील पूंजी की जरूरत को रेड के द्वारा पूरा करते है रेड होसे उत्पादन के कारसील खर्चों तथा उत्पादन को समय को पूरा करने की मदद करता है वह अपनी कमाई बढ़ा पाता है इस पेकार रेड एक महत पूंड एवं तथा सका तेयार होने पर कज को अदा कर देगी खेती के खर्चों के लिए साहुकार से रद लेती है फसल पर कीड़नासकों के हमले से फसल बरबाद हो जाती है हलाकि सुपना फसल पर मही कीड़नासक दबाईयां चड़कती है उसे कोई खास फरक भी नहीं परता है वह साहुकार का कर्ज लोटाने में आसा फ़ल रहती है और साल के नदर यह कर्ज बड़ी रखम बन जाता है अंगले साल सो अपना क्यती के लिए दुबारा उदा लेती है इस साल पसल सामान रहती है लेकिन इतनी कमाई नहीं होती ही कि वह अपना कर्ज वापस कर सके वह कर्ज में फट जाती है उस कर्ज को चुकाने के लिए अपनी जमीन का कुछ छिस्सा बैचना पड़ता है इस पिक्रिया को जो आपने देख रहे हैं आकिसान की पिक्रिया यह आप देखते हैं जांद दर आपने देखा है कि अभी भी चाइना यही विक्रिया अपना रहा है क्या कर रहा है कि आपने देखा होगा कि पाकिस्तान को इतना रिड दे चुका है कि पाकिस्तान के पास चुकाने के लिए छमता नहीं हो तनी तो क्या करता है कि रिड का जो ब्याज है उसका भी गुपतान वो चाइना से लेकर ही करता है यही पिक्रिया उसने चाइना ने चीन में अपना चाइना ने स्रिलंका में अपना ही यही पिक्रिया वो आप नेपाल पर भी थो बढ़ा है और यही पिक्रिया वो इरान पर भी आपने देखा है कर रहा है इससे क्या होता है कि आप इतने जाल में पच जाते हैं रिड़ कि आप चुका नहीं पाते हैं और या तो आप अपनी जमीन में देंगे या कुछ आपके पास गहना वहना होते थे तो उस समय आप देखते थे कि सावकारों को वो विवैश देते थे अगर आप सोची ये टाइम से इनकी फसल अच्छी हो जाती तो ये भी अपना अच्छी इस्तिती में पहुंच सकती है लेकिन कहा जाता है न कि आपके आपके जो भी फसल है इसे किरसी को मानसून का जुगा कहा जाता है कहने का मतलब यह है कि अगर फसल अच्छी हुई यानि कि मानसून अच्छा हुआ तो फसल अच्छी हुई मांसून अच्छा नहीं रहा तो फसल की स्थिति आप समझ सकते हैं गरावीड शेत्रों में साकी मुख माग फसल लगाने के लिए होती है फसल लगाने में बीज, खाद, कीटनासक, दमाओं, पानी वीली उकरणों की मरमत इत्यादी पर काफी कर्च होता है इन आक्तों को खरीदने और फसल की विक्तरी होने के बीज, कम से कम, 3-4 महिने का अत्राल होता है आमतौर पर से किसान रितू के आरम में फसल लगाने के लिए उधान लेते हैं और फसल तेयार होने के बाद वापस देते हैं उधारी की अधागी मुक्ताफ असल की कमाई पर निदा रहती है समस्या यह नहीं है कि जो उनकी जो भी रिड़ लेना है उसकी अधाईगी किस तरह से होगी समस्या यहां पस जाती है कि आप बैंक से जो रिड़ लेते हैं वो बड़ा मतलग व्याज कम देना पड़ता है उस पर आप समझे हो हए और जो साहुकारों से हम रिड लेते हैं बेचोलिया यानि कि हो आप देखते हैं सेड से रिड लेते हो उस पर यह बहुत बड़ी रहकम ली जाती है रिड ब्याज के रूम में तो इसलिए और किसांद अस्ते चले जाते हैं। सुपना के मामले में फसल बरबाद हो जाने से करज की अधायगी असंबभ हो गई है। उसे करज उतारने के लिए अपनी जमीन का कुछ हिस्सा पैजना पड़ा। रिड़ से सुपना की कमाई को बढ़ाने की वज़ाए उसकी स्तिती बद्द कर दी। इसे आम बासा में करज जाल कहा जाता है। क्या कहते हैं। करज जाल। इस मामले में रिड़ करजदार को ऐसी परिस्तिती में धकिल देता है। और आज से आप अगर दस साल पहले जाएंगे तो अधिकतर किसानों की यही इस्तिती थी। समझ रहे ने। अब तो आपने दिकाए किसान केंडिट कायड भी बनने लगे हैं। तो आप काफी सहुलियत भी मिलने लगे हैं किसानों को। एक ऐसी स्तिती में रेड आय बढ़ाने में सहयोग करता है। जिससे बेक्ती की स्तिती पहले से बहतर हो जाती है। दूसरी स्तिती में फसल बरबाद होने के कारण रेड बेक्ती को अपने जाल में फसा देता है। सुपना को कवज उतारने के लिए अपनी जमीन का एक हिस्सा बैचना पड़ा, इस्टपस्ट है कि उसकी स्थिति पहली की तुला में बत्तर हुई है, रेड उपयोगी होगा या नहीं, या परिस्थिति की खत्रों और हानी होने पर पर प्राप्त सहयोगी समावना पर बढ़ता है कि किस तरह से आप समझ सकते हैं, अब बात करते हैं रिड की सरतों की, हाल रिड समझोती में ब्यादतर निश्चित कर दी जाती है, जिसे कड़दार महाजन को मूल रकम, मूल रकम के साथ अधा करता है, इसके अलावा उधार करता है को कोई समर्थक, रिड अध सकता है, यानि कि जो आप सेर्ट को समझते हैं, अगर आप से कह देता है कि गिरवी रख देजे, या तो आप कोई देखते हैं, अपने मतलब आहूसन रख देते हैं अपने घर परिबार महलाओं के, समझें, तो यही होता है, अधिकतर गाओं में यही देखा जाता है, या पर आप पर भरोसा होता है कि आप चुका देंगे, तो इसलिए आपको रेड़ देता है, समर्थक रेड़ादार ऐसी समपत्ती है, जिसका माली कर्दार है, जिसे जैसे कि भूमी इमारत गाड़ी, पसु बैर, बैंकों में पूनी, और इसका इस्तेमाल होए उधार करता को गारंती देने की रूम में करता है, जब तक कि रेड़ का भुकतार नहीं हो जाता है, यदि कर्दार उधार वापस नहीं कर पाता है, तो उधार करता है, उधार दाता को भुकतान प्राप्ती के लिए समपत्ती या समर्थक रेड़ादार बैंचने का अधिकार होता है, जै को भी इसाहु कार ले एंसे भी मतलब बंदवा मजदूरी करवाते थें क्या करते थे आपके जैसे기에 रड़िया किसी किसान नहीं शुका पा रहा है यदु दौ उस्के बच्चों को अपने रख ले थे और काम कर वा दे थे सेठ ठीक है इसे भी बसूली करते रहे कि यह अभी कई जगे आपको देखने को मिली है आवास रेड यानि ही घर के लिए जो रेड़ मेगा ने घर खर दिने के लिए बैंक से पांचलाक रुपी का कर्ट दिया इस कर्ट पर व्याज की वार्षिक दर बारे पिती सते हैं इस कर्ट को दस साल में माज से किस्तों में लोटाय पर घर बापस किया जाता है जो भी आपने देखा हुगा घर रख लेते हैं आप लोग तो उसके कागाज भी एक गारांटी के रूम में रख लिए जाते हैं जो नौक भी करते हैं याद लिए कि जिनके पास सरकावी नौक लिए उन्हें करज आसानी से मिल जाता है आपने देखा हुगा जाता है जाता है क्या इसमें जो भी इतनी टाइम पर चुका देंगे इतना ब्याज ग्रवी के कि रूम में क्या रखा जा रहा है और सबको सर्ते करते हैं रेड़ की सर्तों में एक रेड़ विवस्ता से दूसरी रेड़ विवस्ता में काफी परक आ जाता है कर्ज की सर्तें उधार दाता हो और कर्जदार की प्रक्यति पर भी निर्वर करती हैं अंगले बाद में ऐसे तो रोहित और अन्यन ने कक्षा में रिड की सर्थों के बारे में पढ़ना खतम किया था वे अपने इलाके की पितलित विवित पिकार के रिड प्रवंधन को जानने के हो उस्तुपते कौन लोग उधार देते हैं? कर्दार यानि की लेने वाली कौन होते हैं? तो रिड की क्या-क्या सर्थे होती हैं? उन्हें अपने गाओं के कुछ लोगों से बात करने का फैसला किया आगे आप उनका लेखा पड़ सकते हैं 15 नमबर 2016 को हम सीधा उन खेतों में जाते हैं जहां दिन के इस समय अधिकतर किसान और मज़दूर काम कर रही होगे खेतों में आलू की पसल लगी है पहले हम सौनपूर एवं एक छोटा सकाओ है जहां से चाई की सुधाय मौझूद है कि एक छोटे कसान स्यामबल से बात करते हैं स्यामबल का कहना है कि उसे अपनी 1.5 एकड जमीन को जोतने की हर मौसम में उधार लेने की जरूरत पड़ती है कुछ साल पहले इतना कोई गाओं के माजन से रिड लेता था जिस पर उसे 5.30 मासिक यानि की महीने का याद रखिये 5.30 मासिक ब्याज देनी पड़ती थी 6.30 बारसिक आप समझ रहे हैं कितना भारी रिड बैंकों से आप लेंगे तो 8.30 रुपे यानि कि 8.30 बारसिक रहेगा और यहाँ देख रहे हैं आप लुफ साथ येसी तरह से तो फश जाते थे किसान पिछले कुछ बरसों में से अमल गाओं के किसी ब्यापारी से 3.30 मासिक ब्याज की इदर पर रिड ले रहा है यानि कि चली इससे भी तो कम है जुताई के मोसम की सुरुआतों ने पर ब्यापारी रिड पर किरसी सम्मंदीत आगते याज की जरूरते मोहा कराता है जिससे फशल तेयार हो जाने पर बवबस करना होता है रिड पर ब्याज के अलावा ब्यापारी खिसान से वाणा लेता है कि वोई अपनी फसल उसी को बहचेगा अस तरह ब्यापारी निश्यंत है कि रिड की अधायगी समय से हो जाएगी फसल की खीमते फसल काटते समय कम होती है इसलिए होता है किसानों से कम पिछाने से मुनाफ़ा होता है वह फसल सस्ते में खरीद के बाद में कीमत बढ़ने पर बहचता है यह सभी पिक्रिया आप लोग उने ग्रामीड चेत्रों में देखी है अभी भी चलती रहती है कि आप जिससे बीच के लिए या पिर कभी भी आपको जरूरत है तो रिड लेते हैं गिस जो भी फसल होगी वह उसी को बेंचने पड़ेगी और आपने अक्सर देखा हुगा कि जो आपका सेथ होगा जिससे आपका उधाल देना रहता होगा वह सस्ता करीबता है बाकी जो भी सेथ रहते हैं उनके मुकान लेकिन फिर भी हमारे पास समस्या है यानि हमारे पास कोई विकल्ब भी नहीं होता है अब बात करते हैं हम अब अरोन से मिलते हैं जो एक किसान मजदूर के काम का निरिक्चन करा है अरोन के पास साथ एकर जमीन है अरोन सौनपर की उन कुछ लोगों में से जिसे खेती के लिए बैंक से रिड मिलता है इस रिड पर बासीख आठ देसमलाव 5.30 अब समझ में आगया आप की बर्स में 8.30 साड़े 8.30 आठ देना पड़ रहा है यहां कितना देना पड़ रहा था साथ कि अ आप समझे 100 रुपे को आप ले लीजे आपको महाजन से यानि की साहुकारों से आप ले रहे थे जब आपको साल वर में 100 रुपे पर 60 रुपे और जोड़ कर उसमें ब्याद देना होता था लेकिन आपको अगर बेंच से आप रिडर ले रहे हैं तो यहां आपको आप साड़ी आप रुपे ही मात देना पड़ा है तो आएक समझ सकते हैं कितना अंतर है भारी इंतर इसे अंगले तीन बरसों में कभी भी लोटाया जा सकता है और उनकी यह उजना है कि वे फसल तेयार होने पर अपनी उपज का कोई सिस्सा बेंच कर इस रिडर की अधायगी कर देगा वाए बाकी आलू की फसल को सीद बंदार गेरह में रखकर बैंक से इसके बदले नया रिडर लेने के लिए दरफास देना चाहता है बैंक किसानों को ऐसी सुविदा देने के लिए तेयार है जो पह पहुतार से कभी फसल लेते हैं तो एक आपके पर मतलब मजबूरी रहती है आपकी कि आपको पसल बेंचनी ही होगी उसे तो इससे में भी देख सकते हैं कि किस तरह से किसान फच जाते हैं लेकिन जो भी बैंक से लेते हैं वो फायदे में रहते हैं रमा रमा निकेट के किस किसी मजदूर के रूम में काम करती है, साल में कई महीने रमा के पास कोई काम नहीं होता है, उसे अपने रोज मर्या के खर्चों के लिए करज लेना पड़ता है, अचानक बीमार पड़ने पर या फिर वरिवार में किसी समारों पर खर्च करने के लिए भी उसे करज लेना वापस करती है अधिकांसता रमा को नया रेड़ लेना पड़ता है जब की होए पुरान रेड़ लोटा भी नहीं पाती वर्तमान में उसे भूसवामी के 5000 रुपी देने है यह भी भूसवामी उसके साथ अच्छा बेवार नहीं करता है फिर भी होए उसके लिए लगातार गा ही है आप समझ सकते हैं इस किसान की हाला समझ सकते हैं पहले बालेगी और रमा की हाला समझ सकते हैं आप लोग एक किस तरह से मतलब फसे हुए है एक तरह से देख रहे हैं आप लोग और इनमें एक क्या होगा कि आप सोचें कि अगर इस जनम में यह नहीं चुका पाए तो के बच्चे आएंगे वह भी इस तरह से इने भी चुकाना पड़ेगा इस करद को समझते हैं तो बैंकों से सभूलियत हो दियर करद लेने और आपकी आंगे भी बढ़ पाते हैं साहू कारों की चक्कर में एक बार पड़ गए तो आप पूरी जिंदगी उनका ही करद नहीं च इसमें बैंकों की अलावे घंज्य में सघ्रितों में सस्थे रेल का एक अन्शून शर्क सहेकारी समतिय हैं सहीकारी सम्ती के सदस अपने संसादनों को कुछ छित्र Conditions में सहयोग के लिए लिए कद्दित करते हैं कई पेकार की सहेकारी समतियां संभव हों जैसे किसान बु यह अपने सदस्तों से जमा पराप्त करती है और इस जमा पूझी को रड़ आदाहर मानती हुए इस सहिकारी सम्ती ने पैंग से बड़ा रड़ पराप्त किया है इस पूझी का इस्तिमा सदस्तों को करत देने के लिए किया जाता है यह रड़ लोटाने के बाद खर्च का दो यहत्तर इस्तिती में इस आम लोग रेड़ लेकर रहते हैं आ May अब बात करते हैं मायरत में और दो ऊपचारिक चेत्रक में साथ हमने उपर के उधारणों में देखा है कि कि लोग विविन रेसें से रिड्ड करते हैं विविन प्यकार की रिड को दो वर्गों में माटा है एक उपचारिक और दूसरा अनुपचारिक छेतर इंट कर ने पहली when में बैंकों और सहुकारी संतियों के लिए संतियों से लेख़ जाते ओंट आरेक में आपके जो भी आप बैंकों से और सहकारी सम्तियों से कर्ग लेंगे उसको सामिल किया जाता है अगर हम लोग अनुपचारिक उधार करता में बात करें तो इसमें साहुकार, ब्यापारी, मालिक, रिस्तेदार या दोस्त इत्यादी सामिल लेती है आलेक एक में आप जाद गरामी परिवारों के साथ के सरोथ यह आपके याद रखिए आकड़े भले पुरान है बस आपको समझना है ठीक है अब यहाँ आप देख रहे होंगे 33 पितीसत साहुकारों से किससे यह साहुकार किसमें आते हैं अनुपचारिक ठीक है रिष्टेदारियों मित इसमें आते हैं आठ पितीसत है किसमें अनुपचारिक जमीदार अनुपचारिक एक परसेंट और अनुपचारिक में दो परसेंट ठीक है यह आपकी अनुपचारिक सिरोथ है करद लेने की इस तरह आप देखेंगे तो यह आपकी आपकी अपचार सेहकारी समतियां बेंक से 25 बिवसायक बेंक 25 पिज़ा अन्योपचारिक सुरूत 5 पिज़ा 36 के खरीब आपका आ रहा है और शरूतों से रड़ दिया जा रहा है बाकी का या नहीं कह सकते हैं कि थोड़ी मतलब इस्तिदी ठीक कह सकते हैं और नहीं खराब कर सकते हैं क्योंकि आधे से आधे ही के बरावल लगवाग आपका करज लिया जा रहा है किससे उपचारिक लोगों से और अनुपचारिक लोगों से लगवाग उतना ही लिया जा रहा है एक बात और याद रखिए जिन जो उपचारिक तरीकों से जो भी आपका RID लेते हैं वो फायदे में भी रहते हैं आप लोग अक्सर देखते रहते हैं बारती रेजर बैंक RID रेणों को उपचारिक तरोतों की कारपणाली पर नज़र रखता है उधारन के लिए हमने देखा हैं कि बैंक अपनी जमा का एक निहुंतम नगत इससा अपने पास रखता है RBI नज़र रखता है कि बैंक बास्ताव में नगत सेस बनाये हुए है RBI इस पर भी नज़र रखता है कि बैंक केवल लाव अरजित करने वाले विवसाईयों और ब्यापारियों को ही RID मोया नहीं करा रहा है बलकि चोटे किसानों चोटे उद्दिमों चोटे करददारों इत्यादी को भी RID दे रहे हैं समय समय पर बैंक को द्वाना RBI को या जानकारी देनी पड़ती है कि विक्ता और किन को RID दे रहे हैं उनकी ब्यात की दरें क्या है एक और बाद आप लोगों ने सुनी होगी आप तो कई हमारे वारत में कई बैंकों पर ऐसा भी पीती बंद लगा दिया है कि किसानों को यह अपनी बैंक की खासी पूंजी देनी होगी और कम RID पर देने होगी इसलिए इस तरह की पावंदी लगाई गई है क्योंकि किसानों की स्तिती सुदरे आप जानते हैं कि हमारी एक बड़ी जनसंक्या आदी से जानदा जनसंक्या अभी भी आपकी खेती पर ही निर्भर रहती है कई राज्यों में आप देखेंगे कि 80% तक आपकी जनसंक्या ख सकते हैं, सिकायज भी नहीं कर सकते हैं, याद रखिये, बे एक्चिक दरों पर रेड दे सकते हैं, यानि कि उनकी इच्छा जितनी हुई, आपसे जानदा ही रेड पर्व्याज लेते हैं, उन्हें ना जायज तरीकों से अपने पैसे वापस लेने से रोकने वाला कोई नही कि अगर आपकी फसल बरबाद हो जाती है तो आपका रेड़ भी माप कर दिया जाता है बेंकों के द्वारा या पर कई तरह की आपको छूट दी जाती है लेकिन साहुकारों को आपने देखा होगा कि इस तरह की कोई सोग्दावन के द्वारा नहीं दी जाती है अपचारिक रेड़ दाता हूं कि दुल्ला में अनुपचारिक रेड़ अनुपचारिक चित्रक के जानातर रेड़ दाता कहीं अधिक ब्याज वसूल करते हैं इसलिए अनुपचारिक रेड़ कर दाता को अधिक मैंगा पढ़ता है इसे आप लोग वैसे भी नॉर्मन तरीके म bisschen करती से भी समझ सकते हैं यदर कि मुझे नहीं लगता है कि आपका कोई सब दिन में ऐसा मिलता हो जो आपको समझ में नहाता हूं आप देख रहे हैं चुछि सब्सक्राइब को समझ में आ रहे हैं एक कहानी पूरी लिख दी गई एक तरह से और आप अगर कहानी का रूप दे कर लिने पढ़ते हैं तो आप बहतर याद भी रख सकते हैं वह बहतर आपकी जो भी कॉंसेप्ट होंगी वो क्लियर हो सकते हैं तो रिड की उची लागत कर रहते हैं कि कर्दार के आयका अधिकतर सा रिड की अधायगी में ही खर्च हो जाता है इसलिए कर्दारों के पास अपने लिए कम आयवर्षती है जैसा कि हमने सौनपुर के स्यामल के मामले में देखा है आप सोचिए उसने अगर सो रुपे दिया है लिया है रिड तो आप सोचिए उसे एक सो साट रुपे यानि कि सो का रिड साट रुपे देना होगा अगर बैंक से वो लेता है तो आप समझे कि एक सो आट रुपे और गर साहुकारों से 160 रुपे उसे बापसी करना पोड़ेगा, तो बहतर इस्तिति में किसमे होगा आप लोग, अगर बैंक से जो रिड लेगा, क्योंकि कम से कम आठी रुपे तो देने करो रहे हैं साल में उसे, कुछ मामलों में रिड की उची ब्यागदरों के कारण कर्ज वा कर अपना उद्यम शुरू करना चाहते हैं, बिरेड की अधिक लागत को देखकर पीछे हट जाए, आप सोचिए कि 160 आपको किसी के देना है, ठीक है, 100 रुपे ले लिए थे, और एक साल में उसका करण हो जाता है, टोटल आपको 160 रुपे बर्त बाबस करना है, और आपने बैंक से अगर लिए हैं, तो यहां आपको 108 रुपे के करीब, 108 रुपे के करीब या 9 रुपे माल लिए, 108 रुपे आपको देना है, ठीक है, 108 रुपे या 9 रुपे देना है, चलिए इस बार आपकी फसल भी खराब हो जाती, माल नीजे, फसल खराब, तो कम से कम आपको या अगर आपको 160 देना है, चाहे आपकी भसल वरवाद हो, चाहे आपको कुछ भी हो, हो सकता है या बैंक की मामली में मैंने बताया कि आपको यानि कि माप करने का भी option मिल जाए या आपको कुछ छूट दे जाए, लेकिन एक किसी भी तरह की हमदर्दी नहीं दिखाते हैं, इन्हें 160 चाहिए, मतलब चाहिए, इससे भी हमारे देश के किसानों की हालत बहुत बुरी तरह से परवाविद रहते हैं, इन सभी के काड़ों को देखती हूँ, बैंकों और सहिकारी सम्तियों को जाना करज देना चाहिए, इसके जरिये लोगों की आयबढ़ सकती है, और बहुत से लोग अपनी विविन, जड़तों के लिए सस्ता करज ले सकेंगे, बेफसल होगा सकते हैं, कोई कारोबार कर सकते हैं, छोटे हुद्धों के इत्याजी लगा सकते हैं, बेनाया देउग लगा सकते हैं, या पर वस्तूओं का व्यापार कर सकते हैं, सस्ता और समर् अनुपूल कर देश के विकास के लिए भी अथी आऊ सके एक बात और याद रखिए आप सोचिए अगर हमारे देश के किसानों की हालत अच्छी रही तो आप भी देख सकते हैं कि अपना योगदान तो करेंगे अपने परिवार का वर्ण पोर्शन तो अच्छे से करेंगे सा अब बात करते हैं उपचारिक और अनुपचारिक साथ किसी क्या मिलता है आलिक दो में सहरी चित्रों में लोगों के लिए रेड़क के उपचारिक और अनुपचारिक मत कुद दिखाए गया है आलिक में गरीब से अमीर लोगों को चार बागों में बाटा गया है आप देख सकते हैं कि सहरी चित्रों में निर्दन परिवारों की कर्जों की 85% जरूरते अनुपचारी सरोतों से पूरी होती है और जिस तुल्ला तुल्ला आप सहरी इलाकों के अमीर परिवारों से करते हैं आप क्या देखते हैं, उन्हें केबल 10% कर्ज अनुन उपचारिक तरीके से जब कि 90% उपचारिक सिरोतों के लेते हैं, इस तरहे की तश्वी ग्रामीर चित्रों में भी अमीर परिवार उपचारिक रिड़ दाताओं से सस्ता रिड़ ले रहें, जब कि गरी परिवारों को कर उपचारिक तरीके से लेते हैं, क्या करते हैं, उपचारिक तरीके से लग सकते हैं, आप सोचे कि कोई बड़ी फेक्टरी लगा रहा है, उसे एक करोड लेना है कर्ज, तो सोचे आप लोग कि उसे तो ब्याज के रूम में अगर किसी साहुका से बोले, तो एक करोड साट ल पहला उप्चारिक शुरूत अभी भी ग्रामी परिवारों की कुल रड़ जरूतों का किवल 50 पी तीसर पूरा करपाते हैं। बाकी जरूतें और नुप्चारिक शुरूतों से पूरी होती हैं। अभी भी आप ग्रामी चित्रों में से देखते भी हैं। कि अधिकतर किसान जो होते हैं वो रसाहुकारों पर ही निर्वर रहते हैं। दूसरा दी एक तरफ उप्चारिक शुरूत के रेड़ों का विस्तार होना चाहिए। तो दूसरी ओर भी जरूरत है कि एरड़ सभी लोगों को ख्राप्त हो सके। वारतमान समय में हम विर परिवार ही उप्चारिक शुरूतों से रेड़ पराप्त करते हैं। जबकि गरी परिवारों को अप्चारिक रेड़ों पर शुरूत आप निर्वर रहना पड़ता है। यह जरूरी है कि उप्चारिक तरफ का अधिक समान वित्रण हो। ताकि गरीब परिबार भी सस्ते रेट का फाइदा उठा सकें, एक और समस्या इसमें देखी जाती है, कि आपने देखा होगा कि अगर आप उपचारिक तरीकी से लॉन लेते हैं, यानि कि रिड़ लेते हैं, तो आपको बैंक का चक्कल लगाना पड़ता है, या तो वहां रि रिड़ मिलने लगे बैंकों से, तो आप समझ सकते हैं, वो किसलिए मतलब जान में पसेंगे रिड़ के, वो तो बैंकों से लेगे ना, लेकिन बैंकों कि इस्तिती क्या रहती आप समझ सकते हैं, बैंकों के इम में गरीबों के साथ क्या मतलब बेवार किया जाता है, तो आ आलेक दो को देखिए, सहरी परिवारों द्वारें लिये गए, कुल रेड का कितना पितिसत अप्चारिक था, कितना पितिसत अनुप्चारिक था, गरीब परिवार, 85 पितिसत अनुप्चारिक श्रोस से रेड की पितिसत लेता है, गरीब परिवार, और 15 पितिसत यह आपका आप अप्चारिक सुरोतनों से रड़ लेता है दरीब परिवार की बात करा हूं और इसी यही कारण है उसका कि गरीव हमेशा गरीवी बना रहता है और यहां कम संपत्ति वाले परिवारों की अगर बात करें तो 47 पितिसत आपके उपचारिक तरीके से लेते हैं और 23 पितिसत यानि की अनुपचारिक तरीके से अगर हम लोग समर्द परिवार की बात करें तो यहां बहत्तर पितिसत वो उपचारिक तरीके से लेगे यानि की पड़े लेकर आप आसानी से अपना काम करा लेते लो, और 28 पी तीसती अनौप चारिक तरीके से पुधाल लेते हैं, ठीक है? इसके बाद अगर आप अमीर परिवार की बात परहें हैं, तो उसमें देखेंगे कि 90 पी तीसत आपको आप अनौप चारिक तरीके से लेंगें, औ अब देखिए से क्या आप मानतें ही की बैंक इन्हें रिट अगर देगा अगुक कि इनकी यह वज में भी आप समझेगी बहुत तरी किस नोह timer तालित किया जाएका इन्हें परिसान किया जाएका कि वारह उन्हें चकल लगाने पढ़ेंगी बैंक से और अभी भी आप आप देखते हैं कि कभी बैंक में जाते हैं तो आप देखते हैं कि गरीब परिवा गरीब सभी लोग लाइन में लगे रहते हैं और एक आपने देखा होगा कि अभी आता है वो डारेक्ट अपने केवर में जाकर उस मैनेजर से मिलकर अपना काम करका निकल जाता है फिर कुछ कुछ कायम बाद आपको मालू चलता है कि सरवर खराब है कुछ कायम मालू चलता है कि बैंक में पैसा क्यतम हो गए तो इस तरह से भी परिसान किया जाकता है अब यह आपकी निर्धनों की स्वयम साहता समोग यह भी आपने बहुत देख्योंगे पिछली कंट में देखा कि निर्धन परिवाद के लिए अभी अनुपचारिक स्रोतों पर निर्वार रहे हैं ऐसा क्यों है बारत की सभी गिराविट चित्रों को में बैंक मौजूद नह लिए अनुपचारिक स्रोतों सी करद लेने की दुला में जाना मुश्कल है जो समस्या मेंने बताई न वहीं है जैसा कि हमने मेगा के मामले में देखा है बैंक सी करद लेने के लिए रड़ाधार और बिषज कागजातों की तिरूरत पढ़ती है रड़ाधार की अनुपलत कि विज बिना रडदार के भी रड़ दैने के लिए तयार हो जाते हैं करज़ा जरूरत पढ़ने पर पुराना रड़ चुकाई बिना भी नया करज लेने के लिए साउगकार के पास जा सकते हैं लेकिन महाजन ब्याज की दर बहुत उची रखते हैं लेद्दयन की लिखा मुझे बेंक में अकाउंट खुलवाना था तो पता है मेरे अकाउंट नहीं खुला गया मुझे मतलब कही तरह से काग आगया एक कागत चाहिए एक कागत चाहिए और पर इसन करके आकर मैं हार के बैठ गया मैंने अकाउंट ही नहीं खुलवाया कि उन्हें पता नहीं था मेरे मतलब मेरा परिवार्थ जो भी बेक्ग्राउंट था उन्हें पता नहीं था कि यह किसका बेटा है या किसके रिलेसर में है बाद में मालूश चलागी जब मुझे जरूरत भी पढ़ने लगी 2010 की करीबे बाद तो पता है, संडे को मेरा अकाउंट खुल गया, मेरे पिता जी गए, तो संडे को अकाउंट खुल वा लगया, और मैं जब किसी का नाम लेकर विना ऐसे ही भटक रहा था, ये मदलम, आप समझ सकते हैं, गरीवी की हालत को लेकर, मदलम मैं किसी से सफारिस नहीं लगवा रहा तो आप सोचिए, मेरा अकाउंट नहीं खुल गया, और जब मेरे पिता जी गए, उनकी जो भी चलती है, अलग बात थे उनका, तो वो गए तो उन्होंने देखा है कि संडे को, मैंने सुना है, संडे को अकाउंट खुल की अकाउंट नमबर मिल गया मेरा, जो उस बैंक का म एनिजर था, उसके घर गए, उससे खुलवाया, उसी दिन मुझे जरूएट थी, उसी दिन मिल गया मेरा अकाउंट नमब, तो आप समस्कते हैं, गरीवों के आसाथ मैं देखा है, मैंने बहुत नजदीक से, किस तरह से बेदवाब किया जाता है, हाल के कुछ बरसों में ल कर्तित करने की पर आधारित है, या विसे स्वयम साहता समु एक दूसरे के पड़ोसी 15-20 सदस होते हैं, जो नेमेत रूप से मिलते हैं और बचत करते हैं, पिती बैक्ती बचत 25 रूपे से लेकर 100 रूपे या आधिक हो सकती है, या परिवार की बचत करने की चमतार निफ़ पर निर्वर करता है, सदस अपनी जरूतों को फूरा करने के लिए चोटे कर्ण समु से कर्ण ले लिप सकते हैं, समु इन करोजों पर ब्याज लेता है, लेकिन या साहुकारों की द्वारा लिये जाने बाली ब्याज से कम होती है, एक या फिर दो बरसों के बाद अगर समु बैंक से रिड लेने की योग भी हो जाता है, रिड समु के नाम पर दिया जाता है, और इसका मकसद सदस्मों के लिए स्वरोजगार के अउसर का सेजन करना है, उधारन के लिए सदस्मों को छोटे-छोटे कर्ण अपनी गिरवी जमीन चुड़वाने के लिए, कार्सि आप देख सकते हैं, ऐसे समु को कगटन तभी किया जाता है, यह मतलब एक समास सेवा की तरह है, समझ रहे हैं, कि मतलब सावुकारों से की चंगों से चुटाने के लिए, इस तरह के समु बना जाते हैं, लेकिन एक कमी ही देखे जाते हैं, अभी भी ग्राविट चित्रों म सादी के बारे में रेड करता है, इस रेड को लोटाने की जिम्मेदारी इस भी ही होती है, एक भी सदस अगर रेड वापस नहीं लोटाता है, समु के अनलस सदस इस मामले को गंभीरता से ले लिते हैं, इस कारण बैंक के निर्दन महिलाओं को रेड धारिकली इत्याद हो जाते हैं जब भी अपने स्वयम को साहता समुह में संगटित कर लेती हैं या पिए उनके पास कोई रड़ाधार नहीं होता है इस तरह स्वयम साहता समुह करतारों को रड़ाधार की कमी की समस्या से उभारने में बदभी करते हैं और उन्हें समय नुसार बिवन फिकार की अवस्रक्ताओं के लिए एक उचित ब्याचपन रिड़ मिल जाता है इसके अतरिक तिया समुह गिरामीर चेत्रों के गरिवों को सगटित करने में मदद भी करती हैं कि इससे नाकेबल महलाएं आर्थिक रूप से स्वाव लबी हो जाते हैं बलकि समुह की नेमित बैंकों के जरिए बैटकों के जरिए लोगों को एक आममन्च भी मिलता है जहां हुए तरह तरह की सामाजिक दिश्याओं जैसे स्वास्त पोसर गहरेलो इंसा इत्यादी पर आपस में चल्चा भी करते हैं यह आपको जो पिक्चर देख रहे हैं एक गुजराज में मैं लाओं कि स्वासावाजिता समुह की बैटक चल रही है समझें अब बात करने बंगलादेश एक आपका बड़ोसी देश आपको पता होने चाहिए तो इसके देश के ग्रामीड बैंकों की बात कर लेते हैं बंगलादेश ग्रामीड बैंकों का उचित ब्याददरों पर गरीवों की जड़तों को पूरा करने का बड़ा सफल इतियास रहा है इसकी सुरुवात 1970 में एक चोटे प्रमानिम से हुई बस 2018 में ग्रामीड बैंकों के अब 9 लाग सदस हैं जो बंगलादेश के आपके 81,600 गाओं में फेले हुए इससे रिड़ लेने वाले ज्यादतर महिला हैं जिनका समद्ध समाज की गरीब तपके से इन कर्ड़दारों में दिखा गया हैं कि नाकेबल महिला हैं गरीब महिला हैं भरोसे मंद्ध कर्ड़दार हैं अगर गरीब लोगों को सही और उचित सर्वतों पर रिड़ उप्लब्द कराया जा सकता है तो लाखों छोटी चोटी चोटी गतिविदियों के जली यह विकास का सबसे बड़ा चमतकार कर सकते हैं यह आपके प्रोफेसर मुहमद इम्रोस कह रहे हैं गरामीड वैंक की सस्ता फकें 2006 मेंने सांती के लिए नोवल प्रुस्ता से भी सम्मानित किया गया है एक बात और आप लोग हमीं सही आद रखिए एक किसान को यह आप ले जीजी इसकी जरूरत क्या है एक सस्ते ब्यात पर उसे रड़ मिल जाए बीच के लिए खात के लिए जुदाई गुआई के लिए उसके बाद एक सेचाई की सुगता हो जाए तीसरी इसकी जरूरत है कि जब भी इसकी फसल तैयार हो जाता है तो उसका उचित दा मिल जा है बस यही तो तीन है अगर यह तीन उपलद करा देते हैं आप लोग तो किसानों की गुरी हालत कभी नहीं रहेगी पर जाके आप किसान देख सकते हैं कि कितने समर्द किसान है क्योंकि बो इस तरह से जाई की कुछ सारांस दिया गया है यहने भी देख सकते हैं इस अध्याय में हमने मुद्रक यादूनिक रूपों और बैंकिंग पढाली से इसके समंद्धों को देखा है एक तरफ जबा करता अपना धन बैंकों में रखते हैं दूसरी तरफ करदार बैंकों से दल देते है आर्थी गतिवदियों के लिए रेड़ की जरूवत होती है जैसा कि हमने देखा है रेड़ के सराकार अत्मत प्रभावी हो सकते हैं या कुछ परिस्तितियों में भी करदार की स्तिती और बत्तर कर सकते हैं रेड़ विविन पिका विविन सरोतों से उपलत होता है एक अनिवारों को अब भी अनुपचारिक सरोतों पर ही निर्वर रहना पड़ता है यह अनिवारे की उपचारिक छित में कि कुल रेड़ में बिद्धी हो ताकि महेंगे अनुपचारिक रेड़ पर से निर्वरता कम हो साथ ही बैंकों और सहकारी समतियों इत्यादी से गरीव को मिलने वाले उप्चालिक रिड का हिस्सा बढ़ना चाहिए यह तोनों कदम विकास के लिए जलूरी भी है आप सोचे कि आप अगर लाकों रुपे की यह उजना लाते हैं क्रिसानों को कारज मापी का काम करते हैं आप लोग जब भी चुना होता है यह समना करके आप लोग उन्हें सस्ता रेड करवाने की उपलब्द करवाने की विवस्ता कर दीजिए सिचाई की विवस्ता करवा दीजिए उचित मतलब जो भी उनकी फसल है उसना मूल उचित मिल जाए बस यही उपलब्द करा दीजिए आपको मुझे नहीं लगता है कि रड यानि कि माप करने क कि आप किसी तरह से उनकी साहता करने की मदद जरूरत पड़ेगी वो खोद इदने सक्षम हो जाएंगे कि आपकी भी विकासदर यानि की देश में भी आंगे बढ़ाने में भी सहयोग करेंगे समझ रहे तो चलिए सद्या से संबंदिति आपकी कुश्चन्स दिए गए हैं अन्य भी देख लिए वसकी वी पीडिया आपकी टेलीग्राम पर टलीए वहां से डाउलोड करके दो से थीनवार और जितने बार हो सके मैं तो कहता हूं जितना टाइम में पढ़ते रही है क्यों चलिए तो हम लोग बात कर रहे थे NCEIT कर्चा दस्वी की आर्थिक विकास की समझ की नाम से जो आपकी बुक्स है उसी के बारे में हम लोग बात कर रहे थे इसमें हम लोग तेन चेप्टर आपके कर चुपे हैं और आज हम लोग 14 चेप्टर देखेंगे वेस्विकेंड और भारतिय अर्ध्विवस्था को हम लोग जानेगे वही सामान जानका रहे हैं कि अगर आप प्रिश्टेट PCS या पर सिबिल सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो आप रफ्ष्टमय रहती हुए इन सभी वुक्स को पढ़ लें NCEIT को और जो भी आपके लिए जिरूरी हैं सिब पर डाल देगें तो आपको परेशान भी नहीं होना होगा वहां से डाउनलोड कर सकते हैं और एक बात आपके जितने भी क्लास हैं कच्छा चटवी से लेकर कच्छा बारवी तकी जितनी भी होगी सभी NCEIT पूर्ड कबरेज के नाम से जो आपके ग्रेलेक्ट सूची है उस चटवी से कच्छा नौवी तक की पूरी बुक्स कंप्लेट कर चुके हैं और याद रखे हम लोग बारवी तक की सभी बुक्स से कंप्लेट करेंगें कुछ नर्देश दिये गए हैं इसे पढ़ लेते हैं और याद रखे मुझे नहीं लगता है कि आपका इसमें कोई भी मिला हुआ आपको जो समझ में ना है क्योंकि ये कहानी का रूप देकर आपको हल सब्दी की परिवासा समझाईगें अगर आप बड़े ध्यान से एक दो बार पढ़ते हैं तो आपके जो भी कॉंसेप्ट की जरूरत है आपको वो सभी क्लियर हो जाएगे ना तो आपको किस की मदद की जरूरत पड़ेगी और ना ही किसी किसा रही डिगर विस्त के अधिकांस बाद तेजी से एक दूसरे से जुड़ते जा रहे हैं यकपी देश के बीच इस पारत पर ही जुड़ाओ की अनेक आया में सांस्कितिक सामाजीक राजनेतिक और आर्थिक लेकिने करन की रूम में परिवासित भी किया गया है आप देखेंगी कि इस अध्याय में पोर्टपोलियो निवेश जैसी जटिन मुत्तों को छोड़ दिया गया है यदि हम बिगत 30 वर्सों पंदर जट डाले तो पाते हैं कि विस्त के दूरस्त बागों को जोडने वाली बैस्वी अध्याय कंपनियों की तेव बिद्धी और उनके प्रभाव को मात्तरात्मक आंकलनों के बज़ाए मुक्ता भारती संद्रव में संद्रव से लिए उधारणों के द्वारा दिखाए गया है ध्यान रखेंगी उधारण सावन पक्षी की व्याक्या करने में सायक है पड़ा शेतों जैसा की अखरण दोके अंध में दिया गया है का रचनात्म को प्योग कर सकते हैं आया आप देख रहे हैं कि एक विस्व हमारा पूरी पित्वी पर जितने भी देश है आपके जितने भी महादित हैं सब को एक परिवार की तरह जोड़ दिया है बैस्भी करण में ए इस अध्या में बैस्वीकर्ण की फिक्रिया में बहूराश्टी कमकणियों की भूमिका पर पिकात डालती हुए इसकी विस्तार से चर्चा की गए अंगले विस्व हम पर जाने से पहले आपको सुनिश्चित करना है कि चात इन विचारों को परियाथ इस पर ठिसा से आत्म साथ करने बैस्वीकर्ण को अनिक कारकों ने सुगंदा पिदान की इसमें से तीन कारकों पर बंदी आ गया है प्रोदुगी की मैं तीबोनती यानि के टेक्नलोजी ब्यापारों ने विच नीतियों का उधारी कर और डव्लू टीओ याद रखिए इस तरह के जो भी अंतरा सुची बनी है उसमें डव्लू टीओ हो गया फिचाए डव्लू एचो हो गया इस तरह के जो भी अंतराष्टी और राष्टी है हमारे लंगठ में उन सब को पढ़ाये गया है वहां तीक हम वहां से जाकर देख सकते हैं प्रोदुग की मैं उन्नती चात्रों के लिए एक आ परचित है उदारीकर्ण से पूर वेवं पक्चात की स्थितियों में तुल्ला एवं विसमता दिखाने के लिए नाटक का यूजिन किया जा सकता है इस पर इस पिकार डव्लू टीओं के तैत होने वाली अंतराख्टी संधियों और सक्ती का आसमान संधितुलन रोचक भी स इस खंड में अध्याय एक और दो जैसे नियाय संगे विकास लक्ष क्या है कि विसाय पर में भी ध्यान रखें रखें गई जिसका आप संदर्व दे सकते हैं इस खंड की चर्चा करती समय स्थानिय पर्यावर्ण से किरियाकलावों उदायडों को लेना भी अतिन्त आवसक इस से उन सभी उन संदर्वों को सामिल किया जासकता है जिनने इस अध्याय में नहीं रखा गया हैं जैसे स्थानिय उकषान यह उन पर अधत्यादी ऐसी इस्तितियों के व्शुना करने के लिए सामोहिक बिचार — मंतल सत्तों का आयोजन किया जाता है आयात का मतलब यह बता रहा हूं कि जैसे आपके यह गेहूं गोरा है अगर आप दूसरे देशनों से आयात करते हैं तो आपके यार की जो किसान है उन पर क्या परभाव पड़िगा इस पर भी हम लोग बात कर लेंगे और हम लोग ऐसे पढ़ेंगे इस बुक्स को जैसे हम ल एक मतलब बहुत छोटे लेवल से हम लोग पढ़ेंगे क्योंकि आपको उना हमें पेपर तो देना नहीं है दसवी के तो हमें तो कौम से अपने पकड़ना है आमें आपको देखना है कि किस तरह से इसकी परिवासा क्या होती है सब्द की क्योंकि आज से आप कुछ समय तो उसमें देखेंगे आप लोग की भारी के हरकम आपको सब्द देखने को मिलेगे आखेर उनकी हमें परिवासा या नहीं के बारे में पता तो होना चाहिए तो उसी के बारे में हम लोग बहुत अच्छे से देखेंगे इस बुक्स में जो भी आपके स्रोत हैं उसमें माहित की है, आकड़े पुराने हो या नए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, जब आप लोग आर्थी एक सर्वेक्षण आता है, या फिर बजट आता है, तब आप अपडेट हो जाते हैं, और वैसे भी आप सर्वेस की तैयारी, इस्टेट PCS की तैयारी करते हैं, तो वैस अफ़ाल्टीय अर्थविस्ता, आज के विस्व में उभ्भोकता के रूम में हमसे हमें से कुछ के सामने बस्तूओं और सिभाओं के विष्तित विकल्ग हैं, या निक से अधिक विकल्ग है, विस्व के सी सर्स्त बी निर्माताओं द्वारत, निर्मे डिजीटल एंअ मॉ आज भारती है विसके भारती है जिसकी लगबग सभी से इस कंपणियों द्वारा निर्मित कारें खरीद रहे हैं अनिक दूसरी वस्तों के विरांड में भी इसे प्यकार की तीब गविद्धी देखी जा सकती हैं कमीजों से लेकर टेली वीजनों और प्रासंस्कित फलों के प्रास तक आपको बाजर में मिल रहे हैं एक बात और याद रखी इस अगी बैस्ति करन की परिडा में है कि हम आजकल हर उसकार से पर्चित हो चुके हैं जो दुनिया में कोई भी कंपनी बना रही है हो कोई भी देश बना रहे हैं हम उसे खरीदने की छमता रखते हों हमार पर पहुचने की उसकी मतलब पहुच भी सकती है ठीक है एक तरह से आपकी पहुच बढ़ चुकी है आप न सोच सकते हैं कि आपके गाओं में एगर एक ही दुकान हो तो आपको खरीदने मतलब खरीदने की आपके पास option नहीं रहेंगे कि आज ये महेंगी दे रहा है तो द से जोड़ चुके हैं इस तरह से हमारी वाजार में वस्तूओं के बहु ब्यापी बिकल्प अपेक चक्ति नवीन परिगटना है दो दसक पहले भी आपको भारत की वाजारों में वस्तूओं की ऐसी विवित्ता नहीं मिलेगी कुछ ही वरसों में हमारा वाजार कूलता परि हम इस तीर पे परिवर्बाबतन को कैसे समच सकते हैं, ऐसे कौन से कारट हैं जो परिवर्बनों ला रहे हैं और ये परिवश्टन लोगों का जीवन कि प्रिवासित कर रहे हैं, इस अध्याय में थे किसनों पर विचार भी करेंगे। एक समय आप ने देख्धा होगा कि हमारे पास rend than mouse क्राइब बाद स?. नौकिया इस तरह के कुछी सीमित phone थे हमारे पास का इन परही करीज सकते हैं, इस करीज सकते हैं लेकिन आज आज कमपनी हैं तरे तरह के phone आ चुक हैं कहीं जी Samsung अगर 20,000 में दे रहा है तो उसी जैसा फॉन चाइनीज कोई कंपनी आपकी 10,000 में दे रही है पर और भी सस्ते फॉन मिल रहे हैं मतलब हर तरह से फॉन आपको 4-5,000 से लगाकर 10-50 लाग जितने आगे बढ़ते जाओत की चमता है उतने महगी फॉन आपको मिल रहे है यानि कि हमारी जो भी इसका बहुत बड़ा फायदा यही है कि डिजीटल इंडिया अगर बनाना है डि और आप समझ सकते हैं कि हमारे जिस में क्या हाला थे मोबाईल कंपणी होगी अभी भी आपके देश में अगर 5 फोन बेकर रहे हैं तो उसमें से 4 चार फोन आपके Chinese कंपणी होगी है तो समझ सकते हैं कि Chinese कंपणी कितना हमारे उपर दबबा बनाएंगे अभी भी हम लोग आत्म निरबर भारत की बात करें आत्म निरबर तभी हो सकते हैं आप सोचिए जब हमारे जिस में खुद हम उत्पादन करने लगे इतना कि हमारा मंतलब काम चलता है लेकिर अभी आप देख रहे हैं कि 70 से 80 पर ते हम दूसरे दिसों पर निरयाद पर नि उसे अब लुग देख लें अब बात करते हैं अंतर देशी ये उत्पादन 20 वी सताब्दी के मदर तक उत्पादन मुक्रता देशों की सिमाओं के अंदर ही सिमित था इन देशों की सिमाओं को लागने वाली बस्तूओं में केवल कच्चा माल, खादबदाज, तेयार उत्पादी थे बारत जैसे उपनेवेशनों से कच्चा माल एबं खादबदाज निरयात होते थे और तेयार बस्तूओं का आयात होता था ब्यापाार की दूरस्थ, देशों को आपस में जोडनी की मुख का मुख जरिया था ये घदोट बढ़ी कमपनीयां जुने हैं, बाहुराष्टी कमपनीयां से पर उभने के सिपहल के कायूँता एक बहुराष्टी कमपनी वह है जो एक से अधिक देशों में उत्पादन पनियतर अत्वा स्वामित रखती है बहुराष्टी कमपनी उनके देशों में कार्याल है और उत्पादन के लिए कारखाने इस्ताफित करती है जहां उन्हें सस्ता सरम और अनस अंसादन मिल सकते हैं। उत्पादन लागत में कमी करने तथा अधिक लाव कमाने के लिए बहुराष्टी कंपनियां ऐसी ऐसा करती हैं। निमने उधारन पर विचार करें। इससे पहले हम लोग आपको बता दें। कि आपको पता होगा कि अधिकतर कंपनी चाइनीज जाते हैं। कि चाइना में जनसंख्या भी अधिक हैं। और सस्ता सरम भी है। और वहां वेवस्ता भी पोरी कंपनी। मतलब एक कंपनी को यानि कोई भी ब्याबारी आप देख लिजें। कहींद दूसरे जगह नवेश की कांउन वेवस्ता खीजा। चाली कांउन भी आदशना, थीक हो वहां उस囉Yes siram. तो थीजना भी आपको आपको है। पुरोष गेंड़ा, सस्ता ब्नलब वेवस्ता reflects की है। देखा गया। कि वेवस्ता पूरी तरह से धुरस्त थी, इसी तरह हम देखते हैं कि अधिकतर कंपनियां भारत आने की वज़े चाइनीज चली जाती है, और चाइनीज में आप समझेए कि अगर सस्ता स्रम मिन रहा है, सस्ता कच्छा माल भिला है, तो आप सुचिए जब सस्ता मतलब उत्प उत्पातन में जादर ख खायगा, तो आप गहाटे में तो बह upgrad से नहीं, लांत में ही बहते हैं, अन्सक्छा में ही 900 में बहते हैं क्योंवि हमारे यह कही तरह के आप देखा है कानुन वियूस्ता में भी नहें रहता है UP में कोई कमी नहीं आप देख सकते हैं मानी की पूरी सुब्दा है है तरह देख से लेकिन होorgय कानुन वियूस्ता तो समय कोई अगर निवेशक सक आय कि अनुसंदान के इन में अपने उत्पादों का धीयार करती है, उसके पूरजे चीन में बिनिर्विट होते हैं। फिर इने जहाज में लाख क civो और फूर्वी यूरोप ले जाया जाता है जहां अपकरणों के पुर्जों को जोड़ा जाता है तेयार उत्पात को विश्वर में बेंजा जाता है इस वीच कंपनी की गिराहक सेवा का अभारत इस्तित कॉल सेंटरों के मात्यम से संचारन किया जाता है यह आपकी बैंगलो आप सोचें कि अभी तो मुझे लगता है पता है कोई भी कारों महिंगी कारों या फिर सस्ती कारों उनमें चाइनेज का पार्ट सामिल किया जाता है अब आप सोचें कि टायर कहीं बढ़ रहें किसी और देश में और अमेरिका जैसे विक्सल जो भी देश हैं एक क्या करते ह हैं कि अपने यहां मैं मतलब कार को ले लिजे या फिर आप फॉन को ले सकते हैं तो फॉन मैं फॉन एक जोड़ देंगे पूरा जो भी इसमें पार्ट लगेगे वो अननने कंपनियों में बनाने के लिए काम दे दिया जाएगा बैटरी के लिए लग साउंड के लिए लग इस तरह की बोड़ी उसके लिए लग और यह क्या करेंगे उससे आयाद करके फिर उन देसों से और अपने यहां सिर्फ उससे जोड़ का रख देंगे तो आप समझें कि फायदा सबसे जाना के नहीं होगा हमें ऐसे ही देसों हो जो लाश्ट में पूरी तरह से तयार करके दे रहे हैं तो इसमें कोई सामान आपका चाइना का होता है कोई आपका विराजी लेस तरह से कई देसों से जोड़ा रहता है इस उधारने में बहुराष्टी कंपनी केबल बैस्देक इस्तर पर ही अपना तयार उपात नहीं वैसर रही है बलकि अधिक मात्पूर रहा है कि बस्तों और सेवाहों का उत्पादन बिस इस्तर पर कर रही है बाईडाम मिता उत्पादन पिक्रिया क्यमसा जटिल दंग से संगटित हुई है उत्पादन पिक्रिया चोटे बागों में विभाजी थे और विस्त बार में फैली भी है उपर दियेगे उधारन में चीन एक सस्ता बीनिर्माट केंदो होने का लाब तिदान करता है मेक्सिको और पूरी वी यूरोप अमेरिका और यूरोप के बाजारों से अपनी निकरता के कारण लाब प्रते हैं बारत में अत्यन्त कुसल इंजीनेर उपलते हैं जो उत्पादन के तक्नीकी पक्षों को समझ सकते हैं यहां अंग्रेजी बोलने वाले सिक्षे दिववग भी हैं जो ग्रहक देखवाल सिवाय उपलब्द करा सकते हैं इस सभी चीवें चीजे अन्त बहुराश्टी कंपनीयों कंपनी की लागत का लगवग पचास से पिती सद्द पचास से साथ पिती सद्द बचत कर सकते हैं अताहबास्तों में सीमाओं के पार बहुराश्टी ये ओधबादन पिक्क्रिया के पिर साथ से आसी मित लाग हो सकता है आपकर बहुतो वही हाल है कि आप समझेए कि आपकर या खेत है जिस खेत में आपको लगेगा कि फसल इसमें कम खर जाएगा और अधिक फसल होगी उस उसी खेत में आप उसी साथ से फसल बहुते हैं समझ रहें तुवही हाल इनका कंपणियों करेता है इने लगेगा कि चाइडा में टायर बनाने में सस्ता है सरम लगेगा और सस्ते पढ़ेंगे तो भी वहाँ टायर बनाने लगेंगे उन्हें बहारत में रहेगा कि चलिए इसका कोई इस्ट्रेंग की ले लिए इस्ट्रेंग बनाने में भारत में कम खर जाएगा तो वो भारत में बनाएगे उसे फिर निद्यात करेंगे अपने जिस भी इकाई में करें वहाँ जोड़कर आपको बेंच देंगे आओ इस पर विचार भी करते हैं दो या दर्सा आने के लिए निमने कथन की पूर्थी करें कि बस उद्योग में उत्पादिन फिक किरिया कैसे विस्विस्तर में फैली वही है एक ब्राड लेवल पर मेड मेड इंड थाइलेंड लिखाए परन्तु उसमें एक भी थाई उत उत्पाद नहीं है हम भी निमार्ट में क्या किया कि हमारे यहां से कच्छा माल निर्याद कर रहे हैं सूती कपड़ा हमारे यहां से निर्याद कर रहे हैं उस पर आपने देखा होगा कि फिर चलिए थाइलेंड में जाता है थाइलेंड में ही क्या करेगा अपनी मतलब अपना उत्पादन करके उसमें सुधार करके उसे बस्त में बदलके अपने आखा एक सील मतलब कह दीजे कि लेवल लगा देगा made in Thailand तो आप समझेए कि उसके पास कुछ नहीं था लेकिन उसने अपना इसे made in Thailand बना दिया इसी तरह Japan को देख सकते हैं आप लोग जाषर की पास इतनी सुधान है कि लोहा हो कच्चा एक इस तरह के खनिच कच्चे पदर नहीं नहीं लेकिन वो क्या करता है कि आयात करता है कर लोगे का और अच्छी योगा और वो क्या करता है उसे मतलब तक्नीक द्वारा कई चीजों में बदल के बापसी भारत में निर्याद करता है तो उस पर क्या थप्पा लगा होगा जो लेवल क्या लगा होगा made in Japan समझ रहे हैं ऐसे ही चाइना का हाल है चाइना कई देशों से कच्छा माला आयाद करता है उसके बाद बना की क्या लिख देता है मेडे चाइना तो ये हाल है अब बात करते हैं विस्वार के उत्पादन को एक दूसरे से जोड़ना है सामन्त अब बाद राष्टी के कंपणिया उसी स्थान पर उत्पादन का इस्तावित करती है जो बाजारी के नजदी हो जहां कम लागत पर कुसल और आगुसल सरमिक उपलब्द हो जहां उत्पादन के अन्नेकारक की उपलब्दता सुनेश्यत हो साथी बहुराष्टी कंपणिया सरकारी नीतियों पर भी नज़र रखती है जो उनके हितों का देखवाल करती है और आप बाद में इस अद्धिया में सरकारी नीतियों के पारि में और अध्यान करेंगे एक बात और हमें इसा याद रखिए आप नेए में ळकरती है बifs yep कि ऑ सरकारी जो भी नीतियों सरकारी सबनाती है उस पर भी बहुराष्टी कंपणियों की नजर बहुत रहती है अब आप सोचिए कि आघी descent की अगर इस्धिया यानि की सहबcrazy बहुत कराभ है और आपके हां की जो भी नितिया मुद्धी है, अगर उनकी नकारात्मक तो उनके पिति जानना देखाई जाती है, तो आपके हां आने में बहुराष्टिये कंपनिया डरेंगी, ठीक है, एक आपने सुनाओगा पर्याटन उद्धेव, हमारे देश में कापी हिस्ता अरद व् आज देख रहे हैं हम लोग सोसल मीडिया के जरीया हम लोग देश बिदेश हर किसी से जुड़े हुए अगर हमारे देश में परयाटकों को लेकर बड़ी नकारात्माग जानकारी दी जाए कि इनके साथ ऐसा होता है इतनी परयसानी उठानी पड़ती है लोट पूट होती है तो आप सोची कोई हमारे देश में परयाटकों के लिए गोमने के लिए नहीं आएगा परयसंपत्ती जैसे भूमी भवन, मसेद और अनकुकरणों की खरीद में बै की गई मुद्रा को निवेश कहते हैं बहुराष्टिय यह द्वारा किया गया निवेश को बिदेशी निवेश कहते हैं कोई भी निवेस इस आसा से किया जाता है कि यह संपत्या लाब अर्जित करें तो याद रखे कोई भी कंपनी आ रही तो एक दिन का तो उसका काम नहीं है उसे सालों यहां रुकना है तो उसी साब से देखती है कि कहां सुग्दाव में होगी चाइना में सुग्दाव कि देश में आकर आपका समाज कर जोगी तबका है उसका कल्याण करना नहीं उसे लाब से मतलब रहता है कभी-कभी बहुराश्टिये कंपनिया इन देसों की इस्थानी कंपनियों के साथ से उत्पादन करती है आपने सुना होगा कि कई बार सुन लेते हैं कि रिलाइंस में इतना विदियसी कंपनियों के इतना ले लिया समझ रहे है इसी की आइडिया बोडापोन की दोष्टियों पर नोग छो की सिगन वारता है सिवत उत्पादन से मएपनी को डोरा लाब होता है पहला बहुराश्टिये कंपनिया अत्रिक नैवेश के लिए धन्पदान कर सकती जैसे कि तीम उत्पादन के लिए मसीने की खरीदने के लिए दूसरा बाहुराश्ट के एक अपने साथ ला सकती है यानि कि आप समझते हैं कि हमारे या जो भी इस्थानी एक अपनी है उनके पास नभी परोदोगी की कमी रहती है इसलिए जो भी बड़ी कंपनी आती हैं वो अपने साथ तखनीक भी लाती है बेहतर माहुल, आधुनीक मजदूर हम इस कारखाने को दूसरे देश में ठंडेंधित कर देंगे यहां यह खर्चीला हो बया है समझ रहे हैं यह आपका निवेसक है आप सोचीए क्या सोचते हैं कि बड़ीया सोगिदा हो कम से कम ने सहमेक, कम से कम मतलब सस्ता सहरमेक मिले सस्ती जगए मिले, सस्ता यहां जो भी धंडायने रोपना है कंपनी का बनाना है उसके रकरकाओं में कम खर्चा है उतना ही नहीं लाव होगा, ठीक है लेकिन बहुराष्टिया, बहुराष्टिये कमपनीयों के निवेश काम सबसे आमराष्टा स्थानी कमपनीयों को खरीदना है यानि कि आपकी जो भी गयर हैलू कमपनीया होती है उसके बाद उत्पादन का विरसार करना है अपार संपता वाली बहुराट के कमपनिया यह आसानी से कर सकती हैं उधारन के लिए एक बहुत बड़ी अमेरिकी बहुराट के कमपनिया कारगिल फूर्स ने परक फूर्स और जैसी चोटी भारतिय कमपनियों को खरीद लिया परकफूर्स ने भारत के विमिन भागों में एक बड़ा विपड़ान तन्द तेयार किया था, जहां उसके ब्रांट काफी फिस्द थे, परकफूर्स के चार तेल सोधक केंद भी है, जिस पर अब कारगिल का नियंतर हो गया है, अब कारगिल पचात लाग पैकेट पिती दिन चंता के साथ बारत में खादू तेलों की सबसे बड़ी उत्पादत कंपनी है, एक और बता दूँ आपको कोई भी कंपनी, विदेसी कंपनी अगर हमारे देश की इस्थानिया कंपनी को करी दें, तो विदेसी कंपनीयों को भी फायदा होता है, क्योंकि आप समझेए कि ये उभोगतात हो रहें, समझ रहें, तो ये कंपनी को देख रहें, आप लोगे इन पैंट देख रहें होगे आप लोगे, आप सोचीए कि इने मदलब कच्छा माल दूसरे देशों से आयत किया जा रहा है, और लेकिन इन पाल जो भी लेवल लगा दिया जाता है, उसी देश क से भी अधिक होती है, ऐसी अफार संपत्ती वाली भाहुराष्टिय कंपनियों की सती और वहाँ उपर विचार करें, सीधा सा कहने का मतलब यह है, कि आप सोचीए, कि कई ऐसे विकासिल ने से जिनका जो बजट है, साल मर का, उससे जाना उनकी आया अफार संपत्ती है, कही कि वहुराष्टिय कंपनियों एसी भी है, समझ रहे है, एक कंपनी की आया उतनी है, कि जितना मतलब एक विकासिल ने संपूर पूरा बजट होता है, वहुराष्टिय कंपनियों एक अन्य तरीके से उत्पादन ने इंतित करती है, बिकसत देशों की बड़ी बढ़ी इनका में छोटे उत्पाद को द्वारा उत्पादन किया जाता है, बहुराष्टिय कंपनियों को इन उत्पादों की आपूर्ती की जाती है, तरेने अपने ब्रान नाम से गराफों को गश्टी है, इन बड़ी कंपनियों में दूरत उत्पादकों के मूल गुडबता, आप लोगों ने देखा होगा कि आपका सैमसंग है, या कोई भी और पौन है, आप सोचिए कि ये आपका दच्चिड कोरिया का है, सैमसंग, मैं गल गलत नहीं हूँ, तो सही बता रहा हूँ, अगर गलत हो तो नीचे लिख सकते हैं, मुझे लगता है आपका सैमसंग, दच लेकिन फाइनल नाम किसका दे दिया गया, साउध कोरिया का, समझे हैं, तो ये हाल है, इस पेकार हम देखते हैं कि बवराष्टी कंपनियां कई तरह से अपने उपादम कारी का पिसार कर रही हैं, वह भी से कि कई देशों कि इस्थानिये कंपनियों के साथ पारस परे कम्पनियां दूरस्ति थानों से उत्पादन पर अपना प्रभाहत जमा रहे हैं पाइडामता दूर दूर इस थानों पर फैला उत्पादन परस पर संबंदीद हो रहा है आओ इन पर विचार करते हैं एक अमेरिकी कंपनी फोर्ड मोंटर्स विस्क की चपवीद दिसों में पिसार के साथ विस्क की सबसे बड़ी मोंटर गाड़ी निर्माता कंपनी है फोर्ड मोंटर्स 1995 में भारत आई और चैने की निकट 1700-1700 करोड रुपे का निवेज करके एक विसाल सेयंत यारी की सेयंत की स्थापना की यह सयंत भारत में जीपों एमों टरकों में परमुक निर्माता महिंद्रा एंड महिंद्रा की सहयोग से इस्थापित किया गया सन 2017 तक फोर्ड मोंटर्स भारतिय वाजारों में 88000 कारे में चरगी थी जबकि एक लाग 81000 कारों का निर्याद भी भारत से दच्छेडपी का मैक्स को बिराजीन से उत्तरा जमेरिका किया कंपणी विस्थ के दूसरे देशों में अपने सयंतों के लिए ओर इंडिया का विकास पूर्जा आपुर्टी के इंद की रूम में करना चाहते है आप सोचें कि आपके हाँ तो जो भी कंपणी होंती है वो हमारे हाँ तो बैश्ती ही है साथ में दूसरे देशों को निर्याद भी करती है आपकी इस तरह से आप भी देखते रहते हैं कि जा रही है अब बात करते हैं हम लोग बिदेश ब्यापारों और बाजरों को अखिकर लंबी समय से ब्यदेश ब्यापार बिवने देसों को आपस में जोड़ने कमुक माद्रियम रहा है इतिहास में आपने बाहरत तो दच्छे डेसिया को पूरों अपश्चिम के बाजारों से जोडने वाले ब्यापार मारगों और मारगों से होने वाले गहन ब्यापार के बाहरे में पढ़ा होगा आपको यह भी याद होगा कि ब्यापारे कितों के कारणी ब्यापारे कमपनिया जैसे East India कमपनी महरत की और आकर सिक्टों आखिरकार विदेशी ब्यापार का दोनियादी कारी क्या क्या है अगर हम लोग सरल सब्दों में कहें तो विदेश, विदेश व्यापर घहलू बाजारों अर्थत अपने देश के बाजारों से बाहर के बाजारों में पहुंच के लिए उत्पादकों को एक आउसर पितार करता है उत्पादक के बल अपने देशों के देश के बाजारों में ये अपने उत्पाद नहीं पहाँ सकते हैं बल्कि विश्ट के अने देशों के बाजारों में भी इतीस पर्दा कर सकते हैं इसी पेकार दूसरे देशों में उत्पादित बस्तूओं के आया से खरीदार खरीद्दारों के समख उन बस्तुओं के घरेल उत्पादन के अनवितल्प का विस्थार होता है। आप लोग आज से नहीं है। आपका पराचिन बारत से ही आप देखते हैं कि आपके देशों पोटामिया आप में सुना होगा। इरान में देश आये। वहाँ भी आपने कई मेस्तर की सबधा सुनी होगी नेल लादी की। इनसे हमारे ब्यापार आजका नहीं है। पहले भी इस तरह की ब्यापार देखे जाते थे। आपका सबधा से ही आपके विदेशी ब्यापार चालो हो चुकी थे। पहले है और और सबसे बड़ी बात तो आप सोचे किennis है कि मसाला की थे यहांगाता थे। इस पहले पहर घेगे की तो तक आपके से कुए का किया। उपर कप्चा कर दिया और राज करना सुरू कर दिया क्योंकि हम लोग बहुत कई भागों में बटेग हुए थे आसानी से इन्होंने कप्चा कर दिया Gift Toys देखते रहते हैं आप लोग अब हम भारत के बाजार पर चीनी कलोनों के परभावक हैं ब्रभाव का अधियान करते हैं यह भी आपको कई तरह के चीनी सामान यह आपको देखने को मनिल जा ही बआजारों में अपकी बहुत ही सस्ती है और अधिकतर मुझे लगता है कि हमारे यहां के लोग Chinese सामानों पर ही निर्भार रहते हैं क्योंकि आप सुचिए कि एक महिंगा मनलब आपके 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 जो भी उतपादन होता है वो बहुत महँगा रहता है, या अन देसों से आप मंगाते हैं, बहुत महँगा रहता है, और Chinese कंपनियों के जो भी सामान रहते हैं, वो बहुत सस्ते रहते हैं, इसलिए हर कोई देखी यही सस्ता खरीदना चाहे, और आप भी देखते हैं, हमारे देस में एक बहुत बड़ी संख्या जन संख्या यसी है जिसके पास आर्थे की स्थिति बहुत कम जोर है तो उसके पास इतनी चमता नहीं है कि वो तेस बक्ति दिखा कर और अपनी ही कंपणियों का सामान करे दे अब मोबाइल का यह ले लिजे आपके आगर कोई रिलाइंस का फॉन बन रहा है वो दस दिखाने की लाइब रहें बारत में अगर चीन के खिलोने के हम लोग बात करें तो चीन के विनिर्वाताओं को भारत में खिलोने निर्याद करने को एक आउसल का पता चलता है जहां खिलोने अधिक मूल पर बेंची जा रहे हैं वे भारत को खिलोने निर्याद करना आर्म क करें तरीये एक वर्फ में ही खिलोनों की 70-80 नहीं है लिए आप समझतमय आपके 70-80% चीनी सामानों का खिलोना का हो गया है यहीं हर छेत में देखा जा रहा है तो आप समझिए कि हम आत्मीरोंगा कैसे हो सकते हैं जब एक एक तो देखिए किसी भी आज तक आप लोग जो गा कि आपके वाइपोट करने से दो दन बाइपोट करने से चाइना को फरक पड़ेगा, नहीं बिलकुल नहीं फरक पड़ता है, आप से पहले भी अमेरिका को मालूं जाहिए, अमेरिका अफगानिस्तान के वरोध भी कर चुका है, इरान के वरोध भी इस तरह के काम कर चुका है जापन के विरोध भी इस तरह के काम कर चुका है बिलकुल फर्क नहीं पड़ता है जाना और आप सोचिए कि आप मतलब 70%-80% आप रोग भी देते हैं तो सबसे पहले आपको दूसरा विकल्ब तो देखना चाहिए आपके आगर 70% चाइना की जो भी बस्तूएं विकल्ब तो उसके पास विकल्ब तो होना चाहिए आपके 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 जो भी वो करने वाले है कि वो चाइनीज कमपनियों को ना करीद कर किस कमपनी का खरीद है तो आप हाथ कड़ी कर देंगे कि हमारे पास कोई भी नहीं है दूसरा सामा तो इसके लिए भी उपाय होना चाहिए तभी वाइकोट सफल होता है अब भारत के बाजारों में खिलोने पहले ही की तुल्ला में सस्ते हैं यहां क्या हो रहा है ब्यापार के कारण चीनी खिलोने भारत के बाजार में आए है भारती और चेनी के लोनों की तितीरत फर्दा ने चीने खिलोनेब भहतर था हुए हैं भारती ख रीटारों की समग्ड काम कीमत पर खिलोने की अपिक्शाठ अधिख विकलते हैं इसे चीन के खिलोने निर्याताओं को अपना विवसाय फैलाने के लिए काउसर पिराप्त होता है इसके विपरीज भारतिये खिलोना कम निर्माताओं को हानी होती है क्योंकि उनके खिलोने कम भिखते हैं और याद रुकिए आपके जो भी डिजीटल इंडिया की बात करना हो जो हमारी नई गवर्मेंट आई हुई है 2014 के बात यह कुछ जादा ही डिजीटल इंडिया पर केंदरित है तो आप सोचें कि डिजीटल इंडिया को साख्षण मतलब हमें लोग कोई बी डिजीटल आज विवस्ता हो गई या पर कोई भी आपकी बात हो इसे सफल तभी बना सकते हैं जब हमारे सभी देश के सभी जोभी यहाँ की रहने वाले हैं उनके पास phone की सुवधा हो उनके पास net की सुवधा हो दूसरे जगह इस तरह के द मोबाइल ना जा पाते तो आप सोची एक बड़ी चंचंख्या हमारे देश में मोबाइलों से उरकी दूरी बहुत दूरी बढ़ी होती है उरके बीच सामनता ब्यापार की खुलने से बस्तूओं का एक बाजार से दूसरे बाजार में आवा गमन होता है बाजार में बस्तूओं का विकल्ग बढ़ जाते हैं दो बाजारों में एक ही बस्तू का मूल एक समान होने लगता है अब दो देशों के उत्पादक एक दूसरे से हजारों बिल दूर होकर भी एक दूसरे से पितिस पर्दा कर सकते हैं इस पिकार विदेशी ब्यापर विविन ने देसों के वाजारों को जोड़ने या फिर एक ही करन में सहायक होता है सीधा सर कहने का मतलब यह है कि आपने देखा होगा कि एक समय आपके गाओ का यह देख लेजिए कि आप लोग कोईबी सामान खरीदना होता थो तो गिनी-चुली दुकाने हुआ करती थे उन्हीं से आपको सामान खरीदना होता था वह मरमाने आपके मरमाने तरीके से पैसा भी वसूरते थे लेकिन आपके पास कहीं तरह के option हो चुके हैं समझे रहे हैं तो अब आपको सस्ता भी मिलता है और बनेतर quality भी आप ले सकते हैं ठीक है सिले सिलाय वस्तों के छोटे व्यापरी बहुराष्टी कंपनियों के ब्रांड और आयार दोनों से कड़ी पिती स्पादा करना का सामना करती हुए एक और आप याद रखिए जो सिले सिलाय कपड़े होते हैं वस्तों या फिर हमारे यहां के जो भी बुनकर बनाते हैं वो इसी काना तो पिछड गए है आप सोचिए बहुराष्टी कंपनिया हैं वो एक सैट हमारे यहां जो भी बुनकर बनाएगा अपने हातों से सिलेगा एक दिन में हो सकता है वो दो सैट है सिले वही आपका 10-15-20 में आपका बहुराष्टी कंपनी हुई उसमें टेक्नोलोजी इतनी उननत है कि वो एक घंटे में आपकी हजारों सैट हैं बना सकती है और ज्यादा आप समझते हैं कि जो भी मसीनों से बना जाती है सस्ती भी पढ़ती है क्या होता है सस्ता भी पढ़ता है इनके लिए एक कुश्चन से नहीं भी देखते रहाख अगरी है अब बात करते हैं हम लोग बैस्वी करण आखिर है क्या जिसकी घंड़ा होर से हम लोग ब्याख्या कर रहे हैं यह है वो है यह है तो बैस्वी करण आखिर का है बिगत दो तीन दसकों से अधिकास बहुराष्टी कम्पनियां विस्त में उनिस्थानों की तलास कर रही है जो उनके उत्पादनी के लिए सस्ते हो इन देशों में बहुराष्टी कम्पनियां कम्पनियों के निवेश में विद्धी हो रही है साथ ही विभने देशों की वीच विदेश ब्यापार में भी तीव विद्धी हो रही है विदेश ब्यापार का एक बड़ा भाग बहुराक्ष्टी कंपनियों द्वारा नियमती थे जैसे भारत में फोर मोटर्स का कार सेंद केबल भारत के कारों का निर्माड नहीं करता था बलकि वयान नविकासित देसों को का रहे हैं और विश बार में अपने कार खानों के लिए कार पूरजियों का भी निर्मयाद करता है इसी पेकार अधिकास बहुराश्टी कंपनियों की के क्रिया कलाब में बस्तूओं और सिवाओं उपर का बड़ी कर्वाने पर व्याहाल सामिल होता है बैस भी कर में मज़ा है ध्यान रहें कि आप हमारी दुनिया से खेल रहें किसी दिन आपको इसकी कीमत चुपानी पड़ती है पड़ेगी एक बात और आपको यहां बता दूँ मैं कि क्या होता है कि आपकी बहुराष्टी कपनिया हो थी एक समय आपने सुना होगा क्यी चाइना और अमेरिका बहुराष्टी कम्पणिया क्या देखती है उसे सस्ता स्रम हो और आप जानते हैं जहां जनसल क्या अधिक होगी वहां स्रम हमेशा सस्ता दिखाई देगा आपको इसलिए देगा क्योंकि काम ही नहीं मिलेगा जनता गुदू जनता फिरी में भी मतलब उसे पेट भरता जाये उसके लिए भी काम करने को तैयार होती है आपके देश में देख लिए आज आपके देश में मजदू 100 रुपे दिन पर भी मिल जाता है समय नहीं? तो इतना सस्ता है आप 100 रुपे में आप समझे क्या चलता होगा एक आदमी का खाना भी अच्छे से नहीं हो सकता है फिर भी आप देख सेंगे दो स्थी नहीं जार रुपे में आपको नोकर मिल जाता है तो यही हुआ कि चाइना जन संक्या में पहरे नम्मर पर अभी भी है तो अमेरिका ने सबसे जाना निबिस वहीं किया जितनी भी राष्टी या भाहुराष्टी कंपणी थी वहीं गई उसके चाइनीज में उसके बाद चाइना ओभरता गया तरह से और चाइना ने अपनी मतलब बहुत काफी हंतक सुधार भी किये चाइना है कंपणीयों के अनकूल अपने आगी परिस्तिती भी अनकूल बनाई उसे मतलब परिस्तितियों को इस तरह से सुधारा कि कोई भाहुराष्टी कंपणी आए तो उसके देश में कुछ सालों तक रुक सकी समझ रहें तभी आज आप देख रहेंगी अमेरिका से भी आगे निकलने की कौसिस कर रहा है चाहिए अब दोनों देशों में आपका दूतियों की स्थितिती बनती जा रही है अधिक विक्स विदेश व्यापार और अधिक विदेश की निवेश की बैडाम स्वरू बिवेने देशों की बाजारों एवं उत्पालों में एकी करन हो रहा है बिवेने देशों की बीच परस पर संबंद और तीम एकी करन की पिक्रिया ही बैस्वी करन है बहुराश्टी ये कंपणियां बैस्वीकन की पिक्रिया मेहमुक भूमी का निवार है विवेने देसों के बीच अधिक से अधिक बस्तुओं और सिवाओं निवेस और परुदगी का आदान पिदान हो रहा है बिगत कुछ दस्कों की तुला में विश्ट के अधिकास बाग एक दूसरे के अपेक्षकित अधिक संपर्ग में आए बस्तुओं से वाओं निवेस और पुरदगी की अद्रिक्त बिवेने देसों को आपस में जोडने का एक और माद्यम हो सकता है यह माद्यम है कि विवेने देसों के वीच लोगों का अभागमन पराल लोग बेहतर आये बेहतर रोजगार और सिक्षा की तलास में एक देस से दूसरे देस में आभागमन करते हैं किन्तु बिवेने देसों के वीच लोगों के आभागमन में अधिक विद्धी भी नहीं होई है आप सोचे कि एक तरह से बैस्ट भी करने सब गाये तो आप यह सोच लेजिए कि एक दूसरे से यानि कि सभी लोगों पर हमारी पहुंच होना सभी संसादूरों पर पहुंच होना आपका बैस्ट भी करने आपका मंद करें कि आप अमेरिका जाना चाहते हैं तो आप जा सकते हैं आप पर कोई पावंदी नहीं लगी हुई है और बैस्ट भी करन का एक सबसे बड़ा नुकसान अभी हाल में ही आपको देखने को मिला है कौंसा कोरोना वाइरस आप सोचिए बैस्ट भी करन का सबसे नकारात्मत प्रभाव देखने को मिला है अगर एक देश दूसरे देश से न जुड़ा होता आयात न रयात न हुआ होता एक देश के लोग दूसरे देश न जाया करते होते तो आप सोचिए आज यह पूरी दुनिया को अपने प्रोधगी की में तीब उन्नती हुआ है मुक्त कार रखे जिसने बैस्ट भी कर्ण की पिक्रिया को उत्पेरित किया है जैसे बिगत पचास बरसों में परिवान प्रोधगी की में बहुत अन्नती हुई है इसने लंबी दूरियों तक बफस्तूओं की तीब तर लागत पर संब्भ भी किया है बस्तूओं की परिवान के लिए कंटेनर एक समर हुआ गयता था कि आप लोग बहसा गाड़ी देखते थे ठीक है आज आग देख रहे हुए कि बड़ी सस्ती सामानों को आप एक दिस से दूसरे दिस निर्याद भी कर सकते हैं बस्तूओं को क पाजारों तक कहुंचाने में भी गती में तेव बिद्धी हुए इसे पिकार बायू रियाता है अथकी लागत में घरावट आई है और वाईडाम सुदू बायू माल से अपेक्चा कि अधिक मात्रा में वस्तूओं का परिवान भी संबव हुआ है इससे भी अधिक उल्द देखनी है कि सूचना एवं संचार प्रुदगी का विकास वर्टमा समय में दूर संचार कंप्यूटर इंटरनेट के चित में प्रुदगी की दुद्गती से परिवतित हो रही है दूर संचार सुविधाओं टेली ग्राफ हो गया टेलीपॉन, मोबाइलपॉन, फैक्स कब आपने इंटरनेट के चमतकारिक संसार में भी प्रुदगी किया है जहां जो कुछ भी आपको जानना चाहते हैं लगभा उसकी जानकारी पराप्त कर सकते हैं और सूचनाव को आपस में बाट सकते हैं इंटरनेट से आम पतकाल इलेक्ट्रोनिक दाग इमेल भी सकते हैं और और अतिन्द कम्मोल पर विसवर में बात ब्वाइस मेल भी कर सकते हैं एक समय आप सोचा करिए कि एक समय हुगा करता होगा कि अगर आपको किसी देश से टेकनोलोजी चाहिए किसी देश से आपको अगर कोई मदद मागना है या आपको कुछ तरह की सलाय लेना है तो आप क्या करते होंगे एक पत्त लिखते होंगे और क्या करते होंगे कि उसे पोस्ट आप्रिस में डालते होंगे इस तरह से बुझ जाता होगा या पर एक सहर से दूसरे सहरगा अपने ही देश में ले लिए तो आपको दिली से बेंगलूर बेजना है, या करनाटक बेजना है, या तमिलाडू कोई पत्त लिखना है, वहां किसी से बात करनी है, किसी से आपको कुछ तरह की सलाय लेनी है, तो आप सोचिए पात दिन जाने में लग रहा है, पात दिन आने में लग रहा है, उसके बाद क तरह एका वेस्वीकर्ण ही है तीक हासानी से पहुच सूचनाडवां संजार परोद्रगी की संचेव में IT ने बिमिन देशों की भी सेवाओं के उत्पादन में की प्रिसार में मुख़़ूमिका भी निकाई है वेस्वीकर्ण में संचार परोद्रगी का उपयोग की अगर हम बात करें तो लंदन के पार्टकों के लिए पिकासित एक समाचव पत्थिका की डिजाइनिंग और छपाई दिल्ली में की जानी है पत्थिका का पार्ट भी से इंटरनेट के द्वारा दिल्ली कार्याले को भेद दिया जाता है दिल्ली कार्याले में डिजाइन डिजाइन है दूर संचार सुगधाओं का उपयोग करकि लंदन कार्याले सी पतिगा की डिजाइन के बारे में निर्देश प्राट करते हैं डिजाइन तेयार करने का काम कम्प्यूटर पर किया जाता है चपाई के बाद पतिगाओं को बायू मार्क से लंदन बेजा जाता है यहां तक कि डिजाइन और चपाई के पैसे का उपतान इंटरनेट इबैंकिंग के द्वारा लंदन के एक बैंक से दिल्ली के एक बैंक को तत्काल कर दिया गाता है आज आप देख रहे हैं कि आपका बच्चा अगर कहीं दूसरे सहर में पढ़ रहा है तो एक समय आप सोचिए कि अगर या तो आपको जाना पड़ता होगा है या पोस्ट ओपस के द्वारा भीजना होता तो होगा पैसा लेकिन आप डेविड कार देख लिए नेट बैंकिंग देख लिए ऐसी ऐसी सुगधाय हो चुकी है कि आपको मतलब आसानी से पहुच उन तक बना दिये एक बहुत अच्छी पतिका लग रही है लेकिन मेरी पाट पुस्त का की छपाई ऐसी क्यों नहीं होती है मैं अपनी पुस्तक में बड़ी मुस्कल से सब्दों को पढ़ सकत हम भारत में चीनी खिलोने के आयात बाले उधारण पर वापस लोटते हैं माले जी के वारा सरकार खिलोना के आयात पर कर लगाती है यानि कि टैक्स लगाती है तब क्या होगा इस करद है कि जो खिलोनों का आयात करना चाहते हैं उन्हें इन पर कर देना होगा कर के कारण ख जोता खतम हो जाएगा भारत की खिलोने निर्माता अधिक सम्र्थ हो जाएगे इस इस्तिती को हम तब देखते हैं जब हमारे यहां का जो भी इस्थानिय कामधंदा होता है या उद्धोग धंदे होते हैं तो जब उन्हें आंगे बढ़ाना होता है उन्हें यानि कि उन्हें खतम होने से बचाना होता है, आप सोचिए अगर आपके दिसमें चीनी खिलोने आयात हो रहे हैं, तो जो हमारे यहां के जो बनाने वाली कंपनिया होंगे, जो गुद्ध्यों होंगे, वो इतने सस्ते नहीं बहच पाएंगे, जितने कंपनी चाइनीज सामान बिक्राइए, खिलोने, तो ये क्या करेंगे, सरकार क्या करेंगी, इन्हें बचाने के लिए, जो चीनी आयात है, यानि कि चीन से जो आयात करें हम लोग किनों लें, इस पर एक टैक्स लगा देंगे, जो गएखिलोना मिलना है, कुवा से, टीक है, और आपके बाजार में 12 रुपे का ये बिकरा है और आपके या जो खिलोना बन रहा है उसकी लागत ही 15 रुपे आ रही है तो ऐसा तो है नहीं कि वो 12 रुपे में बैच दे नहीं क्योंकि उन्हें गहाटा में कोई नहीं बैचना चाहता है तो सरकार क्या करेगी उसे कि उस पर 10 रुपे टेक्स लगा देगी एक लौने की बात करा हूँ तो कितना हो जाएगा उसका 22 रुपे प्राइज हो जाएगा जो हमारे भारत की कंपनियां बना रहे हैं उसे 15 रुपे लग रहा है उसे बनाने में खरचा रहा है और वो 57 रुपे लगा कि 22 रुपे का उसका भी किलाना हो कि आयात पर कर लगा देते हैं ड्यूटी लगा देते हैं टैक्स लगा देते हैं तो उनसे आयात होने वाला जो भी सामान होता है वो महेंगा हो जाता है और हमारे देश के जो भी खरिदने वाले होते हैं वो हमारे भारतिये सामानों को खरिदने रहते हैं क्योंकि आप जान क्योंकि यह कुछ पितीवन्द लगाता है सरकारिम ब्यापार और उधक का प्रयोग विदेश ब्यापार में विद्धी या कटोती नेमित करने और देश में किस पेकार की वस्तुएं कितनी मात्रा में आयतित होना चाहिए यह नेड़े करने के लिए कर सकती है आप सोचिए कि अभी आपके देश में 70-75% मोबाइल चिनी मोबाइल कंपनियों का दबा है आपकी वाजार पर तो भारत क्या करें कि इन चिनी जो मोबाइल कंपनियां इनसे आयात होने वाले जो भी मोबाइल है उन पर टेक्स लगा दी एक बड़ा हिस्सा टेक्स की रूम में बसूर ले तो क्या होगा जिस आयात हो रहे होंगे जे हिप होन आपकी महिंगे हो जाएंगी महिंगे हो जाएंगी तो आपकी भारतिय वाजारों में लोग इने खरीजने से जान्दा सस्ते जो कौन मिल रहे होंगे उने खरीज देगा पर एक तरह से ब्यापार को रोक देना जैसा होत सुतंता की बाद भारत सरकार ने विदेश ब्यापार इवक विदेशी निविस पर पिदेवन्द लगा रखाते। देश के उत्पातकों को विदेशी पिति अस्परदा से सरक्षन पदान करने के लिए यह अनिबार माना गया। 1950 और 1960 के दसमें उद्धोगों का उद्य हो रहा था, इस अवस्था में आया से पितिविस पर्दा इन उद्धोगों को बढ़ने नहीं देती, इसलिए भारत ने केबल अनिवार चीज़ें जैसे मसीनरी और वरक और पैटॉलियूम के आयात को ही अनुमती दी, ध्यान दीजे क कि सभी विकसित देशों ने विकास के प्यार्विक चैड़ों में गहरेलू उत्पादिकों को विविन तरीकों से सरक्चन दिया है, आपके हैं अगर कोई मोटर साइकल बन रही है, ठीक है, आपके हैं 20,000 रुपे बनाने में खर्चा रहा है उसी, ठीक, और वो कम से कम 25,000 पाइदा उठाएगी जो भी कमपनी बनाएगी, लेकिन क्या हुआ होता था कि जब हम आजाद हो रहे थे, तो हमारे पास उद्धे उद्धे हमारे ओहर रहे थे, और बाकी आप देश समझ रहे हैं कि विकसित देश हैं, और कापी अच्छी इस्तिती में पहुंच चुकी थ इसलिए सरकार ने क्या किया कि आयात जो जरूरत थी उसे ही आयात कर रहे थे, बाकी आयात उको पूरी तरह से पितिवत कर रहा था, भारत में करीब आपका असन 1991 में प्यारभ में नीतियों में कुछ दोरगामी परीवतन भी किये गये, और सरकार ने यह निश्यच किया कि भारती उत्पादों के लिए विसके उत्पादों, उत्पादकों से पितिसपर्दा करने का समय आ गया है, यह मैसुद किया गया कि पितिसपर्दा सिदेश में उत्पादकों की पिदरसन में सुधार हुआ, क्योंकि उन्हें अपनी गुरवत्ता में सुधार करना होगा, इ समय रहें यह उसी समय की बात है जवाब की वित्तमंतिरी कौन थी मन मुहन साथ उन्हीं के समय गठना है देखने को मिली अता बिदेश ब्यापार और बिदेशी निवेश पर से औरोधों को काफियत तक हटा दिया गया इसका अर्थ है कि बस्तों का आया तो निर्यास सोगमता से किया जा सकता था और बिदेशी कंपनिया आपने यहां अपने कारियाल है और कारिकाने भी इस्ताफित कर सकती थी या भी रखना पड़ता है, वही हाल है कि आप सोचिए कि आपका परीक्षा सर्वेस की तैयारी कर गए है, आप ही परीक्षा देने बाले हैं, तो आपका competition किसी से ना हो, एक केवल आप हो, तो आप जो भी चाहें, आप पढ़ें तो भी selection हो जाएगा, ना पढ़ें तो भी selection हो जा जाता है, सरकार द्वारा और उधों अथवा पीती बंदों को हटाने की पिक्तिरिया उधारी करण से जाने जाती है, ब्यापार की उधारी करण से ब्यापार ब्यवसाईयों को मुक्त रूप से नेडए, लेने की अनमती मिली, बिक्या आयात या पर निरयात करना चाहते है सरकार पहले की तुलना में कम नियंतर करती इसलिए उसे अधिकुदार कहा जाता है यानि की कहने का मतलब है कि अभ्यापारियों पर छोड़ दिया गया किस तरह से यायाद करते हैं किस तरह से निर्याद करते हैं एक संगतन आपका विस्व व्यापार संगतन भी आप लोग अकसर सुनते रहते हैं अभी आप लोगों ने चाइनीज एप्स को बेंड किया तो उस पर भी आपने सुना होगा कि चाइना डबलू टीओ में जा सकता है विस्व व्यापार संगतन में जा सकता है हमने देखा कि कुछ बहुत प्रभावसाली अंतरश्टी संगतनों ने बारत में बिदेस भयापार और विदेसी निवेश के उधारी करन का समर्थन किया इन संगतनों का मानना है कि बिदेस भयापार और सबी अवरोधख ठानी का रखें कोई अवरोधक नहीं होना चाहिए देशों के वीच मुक्त ब्यापार होना चाहिए विस्ट के सभी देशों को अपनी नीतियां उदार बनाने चाहिए आप सोची अगर हम लोग पूरी तरह सी भारत के बाजार को खोलने सभी देशों की कंपनियों के लिए तो हमारे यहां की जो इस्थानी कंपणिया हैं वो पूरी तरह से चौपट हो जाएगी इसलिए हम क्या करते थे कहीं देशों पर आयात हो रहा है तो उस पर टेक्स लगा दिते थे और कई देश मतलब आप सोचिए अमेरिका क्या चाहिएगा कि हमारे मुक्त ब्यापार हो यानि कि कोई आप रोक ना हो वारत में जाने के लिए ना उसके सामожно कोई टेक्स लगा जाये हैं या ता अन्तर्फी ब्यापार से शंब्धित नेमों को निधधारित करता है यह देखता है कि इन नेमों का पदन हूँ वरतमान में विस्त के लगबक आपके एकस चौंचस देख विस्च ब्यापार संब्धित की एक और बात बता गुए है, WTO, World Trade Organization, इसकी अगर हम लोग headquarter की बात करें तो आपका Geneva, Switzerland में देखने को मिलेगा, यह आपका एक जन्मरी 1995 को आया, अस्तिति में, याद रखे इसकी स्थाफना आपकी, एक जन्मरी 1995 को भी, ठीक है, 104 इसमें अभी वरतमार में member है, और मुख्याल इसका headquarter आपको Geneva, Switzerland में आपको देखने को मिलेगा, यह अगिपी 20 व्यापार संगतन सभी देशों को मुक्त व्यापार की सुविधार देता है, परन्तु व्यापार में यह देखा गया है कि विक्सित देशों ने, अनुचित दंग से व्यापार औरोधों को बरकरार रखा, दूसरी और विस व्यापार संगतन की नेमों ने, बेकासिल देशों के व्यापार औरोधों को हटाने के लिए विवस किया है, इसका एक उधारन किर्सी उत्पादों के व्यापार और वर्दमान बहस है, आप लोगों ने देखा हुए कि जब भी किसी देश के बस्तुओं पर आयात कर लगाया जाता है, एक बड़ा, दो समय है, बुप्या करता है, वो डबलू टीओ में चला जाता है, तो वहाँ जो भी नियम पिक्रिया हुटी है चलते हैं, और उसी इसाब से पर फैसलात है, ब्यापार बेवारों पर बाद बिवार, आपने अध्याय दो में द उतपाद में किर्सी का इसा मात 1.30 है, और कुल रोजगार में केवल 0.530 है, फिर भी अमेरिका के किर्सी चित में कारद इतने कम पितीसर लोग भी अमेरिकी सरकार से उतपादन दूसरे देसों को निर्यात करने के लिए बहुत अधिक धन रासी पराप्त करते हैं, इस बाह करते हैं, यहां कहने का सिधा सा मतलब यह है कि गेंओ किसान उगा रहा है, गेंओ उगा रहा है किसान, आप सोचिए हमारे देश में अगर उगा रहा है तो उसे खर्च ही इतना पड़ जाता है कि वो सस्ता नहीं वैस सकता है, वो एक निर्दारित कीमत पर ही वैचेगा, औ और ना तो उसे सरकार की तरफ से कोई मदद दी जा रही किसान को, लेकिन अमेरिका में क्या देखने को मिलता है कि सरकार उसे काफी किसान को साहेता देगा, और आप सोचिए एक तरह से अगर सरकार किसान को साहेता देती है, तो वो किसान तो जितने मतलब उसका थोड़ा सा लाव हो जाए उतना पर भी बेंतेगा और हमारे देश में किसानों को कोई मतलब आपका एक तरह से सहायता नहीं दे जाएगे तो यही देखने को मिल रहा है यही कारण है कि विकासिल देश बिकसित देशों की सरकारों से सवाल कर रहे हैं कि हमने विस्व ब्यापार संगठन क के नेमों को नजर अंदाज कर दिया है अपने किसानों को भारी धन रासी देना वरकरा रखा आप लोगों ने हमारी सरकारों को अपनी किसानों की साहता बंद करने को कहा परन्तु आप स्वय में यही काम कर रहे हैं क्या यह मुक्ट ब्यापार और नियाय संगत ब्यापार ह रहे हाई दोचे इस से आप लोग इस तरह से जोड़कर देख सकते है कि आप आप वी आई पी SE kool में पढ़ रहे हैं आपकी परिबारी किस्तिती आनम आजिटीय की इतना अच्छी है कि आप वी आई पी sexual में पढ़ रहे हैं आप से पितीस परदा कर सकता है या तो आप सरकारी स्कूल में पहुंचाईए या फिर उसे वही सुग्धाय उपलग्द कराईए जो आपको सुग्धाय मिल रही है कि जिस दिन उन ग्रामिट चित की बस्तिरियों बालें को आप जैसी सिक्षा वेवस्ता मिले लगी उस दिन आप सोचेंगे की आरप्चन की कोई जरूरत नहीं है ठीक है? सेक्ष्टराज अमेरिका में एक आधर्स कपाश्चित जिसमें हजारों इकट भूमी है जिसका स्वावित एक बड़ी कार्पूरे कंपनी किफास होता है आप सुछी हैं कंपनी साहता करती हैं खेती के लिए और हमारे आखे किसानों की आज इस सिती देखिए आए दिनों खबर मिलती रहती है कि आज इतने किसानों से सुसाइड किया हुआ है तो यह हाल बनी हुई है ना तो सरकार अच्छी तरह से कोई मदद करती है बात करते हैं भारत में वैस्वीकर्ण के प्रभाव की अगर बात करें हम लोग तो बिगद 20 वर्सों में भारती अद्वस्था के वैस्वीकर्ण ने एक लंबी दोरी तैकी है इसका लोगों के जीवन में पर क्या प्रभाव पड़ा है हम कुछ प्रमार देखते हैं बैस्वीकर्ण और पात को इस्थानी और विदेशी दोरों के वीच 72 पितिस फर्दा से उब्भोकताओं विशेशकर सहरी चेतरों में धनी बार के उब्भोकताओं को लाप हुआ है इन उब्भोकताओं के समक्ष पहले से अधिक डिकल्प है और वे अब अनेक उत्थपादों की उत्किष्ट गुडबत्ता और कम कीमत से लावान भीत हो रहे हैं परिडाम ता ये लोग पहले की तुल्ला में आज अपेप्चा गित उच्चेतर जीवन इस्तर का आनंद भी ले रहे हैं उत्थपाद कों वो सेमकों पर बैस वीकरण का एक प्रवाव एक समान प्रवाव नहीं पड़ा है आप जानते हैं कि आप सोचे हैं कि आपके आँ जो खासी जिनकी है निकम है आरतिक इस्तिती ठीक है उनके पास आप सोचे हैं कि पहले एक ही सामान उनने कमी विकल्प उनके सामने थी लेकिन अब विकव कई तरह के बहले वी महेंगे हैं लेकिन उनकी आतिक स्थिति तो ठीक है ना तो वो दुखरी सकते आनंद ले सकते हैं उनका तो उन पर एक लाव उन्हें हुआ है पहला विकवर्स 20 बर्सों में बहुराष्टिये कंपणियों ने भारत में अपने निविस में विद्धी किये जिसका रत है कि भारत में निविस करना उसके लिए लाव प्रत हो रहा है यानि कि लाव हो रहा है बहुराष्टिये कंपणियों उन्हें सहरी इलाकों के दोगों जैसे सेलफॉन, मॉटर गाड़ियों, इलेक्टोनिक उत्पादों, ठंडे पेपदार्थों, जंक खाद पदार्थों, यवन बैंकिंग जैसे सिवाओं के निविस में रूची भी दिखाई हैं, इन उत्पादों के अधिकास करीदार संपन बर्ग के लोग हैं, यानि कि अच्छी स्तिती हैं वही लोग हैं, इन उत्पादों सेवाओं में नए रोजगार उत्पादों हुए हैं, साथी इन उत्पादों को कच्चे माल इत्यादी के अपूर्थी करने वाली स्थानिये, कम्पनियां सम्रिद हुए हैं यानि कि जो भी इस्थानी कम्पनियां इन्हें कर चमाल उपलबद कराती हैं वो भी इसे लावान भी हुई है अन्तता बैस्विक जीवन से लिए जिसका आपने सदेव सबना देखा है देख रहे हैं विदेशी निवेस आकरसित करने के लिए उठाएगे कदम की अगरबात करें तो हाल के बरसों में भारत की केंद और राय सरकार भारत में निवेस यह तो विदेशी कम्पनियों को आकरसित करने के लिए विसेस कदम उठा रही है उद्दोगिक चित जिन्हें विशेस आर्थिक चित कहा जाता है की स्थापना की जा रही है और विशेस आर्थिक चितरों में विशेस तरही है जैसे विजली, पानी, सड़क, परिवान, बंदारण, मनोरण्यान और सेक्षी सुगद्यान उपलब देख होंगी विशेस आर्थिक चित में उत्पादनिकाई या इस्थापित करने वाली कंपनियों को आरहमीक पात बरसों तक कोई कर नहीं देना हुआ और एक सोची है आप किसी भी कंपनी को इस्थापित करने की यही तो मूल इस्थम है बिजली हो, फिरपानी हो, सडख हो, परिवान हो, बंदारन हो, सैक्षिक सुध्या हो, और सरम विवस्ता हो यही तो उनके आधार होते है विदेशी निवेस आकरशित करने जो सरकार ने सरम कानून हों में लचीलापन लाने की अनुमत्ती भी दी है आपने अध्याइदों में देखा है कि संगटे चेत की कमपनियां को कुछ नेमों का अनुपालन करना पड़ता है जिसका उद्देश सरमेक अधिकारों का तरक्षन करना की बर्तों में सरकार ने कमपनियों को अनिक नेमों से चूट लेने की अनुमती भी दिया आमने में तादार पर सहिमकों को रोजगार दने के बज़ाए कमपनियों में जब का जब कामका अधिक दवा होता है तो लौशदार ढंग से छोटी आउदी के लिए सेमेकों की कारव पर रखी जाती है। कंपनी की सरम लागत में कटोती करने के लिए ऐसा किया जाता है। फिर भी विदेसी कंपनी अभी भी संतुष्ट नहीं। सरम कानूनों में और अधिक लली लचीवलेपन की मांग करे है। आप लोगडाउन के बाद से कही राज्यों ने अपने सरम कानूनों में भी बदलाओ की बात किये। कहीं ने आपने देखा है कि जो आठ गंटे की द्यूटी हुगा करती थी उसे बारा गंटे में भी बदल दिया है। और आपने कहीं तरह के कानूनों में छोड़ भी दे दी गए। समझ रहेंगे। इसी ही है कि आपने सुना गए चैना से आपकी जो भी बारी कंपनीया थी वो निकल नहीं थी। सोचांकि भारत में आइंगी लेकर आपनेने ना के बारत में ना के वो अन्य देशों में जांदा चली गए हैं। इतना आप में कुछ चानदा ही कंपनियां गई हुए हैं और अभी आप सोचे कंपनियां वहां भी जा रही हैं जहां कुरोना वाइरस कंट्रोल होते दिख रहा है ठीक है तो भागत के स्थिति इस मामले में बहुत बिगड़ती जा रही है तो जब तक ठीक नहीं हो जाता है तब तक मुझे नहीं लगता है कोई कंपनिय हमारे हां निवेस करने की चाहत रखे हैं दूसरा अनेक सीज बारतिये कं सदा से लावनवित हुई है इन कंपनियों ने नवेंतम पुरुद्गी की और उत्पादन पिणाली में निवेस किया है और अपने उत्पादन मानकों को उंचा भी उठाय है कुछ ने विदेशी कंपनियों के साथ सबलता प्रूवक सहयोग कर लाब अरजित भी किया है सब्रें अंतराख्टी कंपनियों से लेंदेन हुआ उसके जलिए वो भी तखनीकी पूर्ण हो चुकी है इससे आगे भी बेस्वीकर्ण ने कुछ बड़े भारती कंपनियों को बहुराख्टी कंपनियों के रूम में ओहर ने यह बनाया टाटा मोटर गाडियां इमपोसिस आइटी, रैनवेक्स दभाईयां, ASEAN, पैमिंट, सुंदरम, फासनर्स, नट और बुल्ट, कुछ ऐसी भारती कंपनियों हैं जो विसेस्तर पर अपनी किरिया कलापों का पिसार कर रही है बैस्वीकर्ण ने सिवा पिदाता कंपनियों विसेस कर सूचना अपर दूरी बाल अपने कार, इंजिनिरिंग, जैसी कई ही सेवाय भारत जैसे देश में अब सस्ते में उपलब दें और वेक्सित देशों को निर्याद भी कियी जा रही है अब बात करते हैं चोटे उत्पादक, पितीस फर्दा करो या नश्ट हो जाओ, बैस्वीकर्ण से बड़ी संख्या रवी ने 1992 में तमिलाडू के एक उद्दोगिक सहर, होसूर में संधारित्रों के निर्मार करने वाली अपनी कंपनी सुरू करने के लिए बैंक से रड़ लिया, संधारित्रों का इस्तिमाल क्यू लाइटों, टेली वीजनों, सहद अने घरेलू, इलेक्टोनिक्स अपनी कंपनी चलाने में उसका संगत तब पराम गुए जब सरकार ने सन 2001 में 225 संगतन की, समझोती कर्मसार संधारित्रों के आयाथ पर उसे पिती बंद हटा दिया, उसने मुख गराकों में टेली वीजन कंपनिया थी, जो टेली वीजन सेटों का निर्मार करने के लिए स सहे उजन कार करने के लिए बेवस कर दिया, उनसे कुछ जब संधारित खरी दिती थी, तो वे इसका आयात करना पसंद करती थी, क्योंकि आयात सामारों की कीमत रभी जैसी लोगों द्वारा निर्दारित कीमत से आधी होती थी, अब रभी वर्स 2000 में नेर्मे संधारितों स आधी से भी कम संधारितों का निर्मार करता है, उसके लिए केवल साथ से में काम कर रहे हैं, रभी अनेक दोस्तों में जो हैधराबात और चेंडरी में भी बेवसाय में थे, अपनी काईयां बंद कर दिये, सीधा साथ मतलब सोचिए, कि एक आपके आँ की टीवी बनाने व उसके पाद एक तो सबसे बड़ी बात पूजी नहीं है उतनी, पूजी नहीं होगी तो वो जिस तरह से जुटाएगा उस पर या तो रेड़ लेगा किसी से, रेड़ लेगा तो उस पर व्याज देना होगा, और आप समसकते हैं किस तरह से वो बेर अलस्ता करता होगा, उस पराष्टी कंपनी चाइडीज में उत्वादन कर रही है, और भारत में वेश्टी है, ढाय से तीन अजार रोपे में, तो आप सोची है हमारे भारती है जो कंपनियां है, टीबी की, एक पितीस पर्दा यानि कि उनके साथ नहीं चल सकती हैं लेकर उने, समझ रहें, गाटे भी नीरमताओं पर कड़ी मार पड़ी, कई कारियां बंद हो गई, जिसके चलते हैं लेक सेमिक दिरोजगार भी हो गया, भारत में लगू उत्दोगों में किरसी के बाद सबसे अधिक सेमिक, दो करोड नेउजित हैं, एक बात और याद रखिया आप दो, आप सोची आपक क्योंकि वो हमारे देश में तो बन नहीं रही हो, हमारे याँके लोगों को रोजगार नहीं मिल रहा है उन्हें बनाने में, तो समय रहे हैं, इसका भी काहियत तक देखा गया है, यह भी प्रभाव, इन्हें भी देखते रही हैं, पितीस पर्दा और अनिश्चित रोजग बैस्वीकर्ण और पितीस पर्दा के दवाव ने समयकों की जीवन को ब्यापक रूप से प्रभावित किया है, बढ़ती पितीस पर्दा के करण अधिकास नेपता इन दिनों समयकों को रोजगार देने में लचीला पन पसंद करते हैं, इसका रत है कि समयकों का रोजगार आप सोनिश्चित नहीं है, अब हम देखते हैं कि भारत में बस्त निरयात उद्ध्योग पितीस पर्दा की दवाव को कैसे सहीं कर सकते हैं, आप सोचिए जे लोग हाँ से बना रहे हैं, और बाहरी दुनिया में आप सोचिए कि मसीनों से बना जा रहा है, तो एक दिन में क पितीस पर्दा नहीं कर सकते हैं हम लोग, या तो इसके लिए सरक्षन देने के लिए सरकार को इनकी मदद करनी चाहिए, या फिर बाहरी दुनिया से जो भी प्रोडेक्ट आयात हो रहे हैं, उन पर सामानों पर कर लगा देने चाहिए, यही ओप्सन रहता है, अगर कर लग करते हैं कि महलाओं को लाब में भागयदारी समचित रूप से नहीं मिली हैं, अमेरिका और यूरोब में बस्तो द्यों की बड़ी बहुराथिये कंपनिया बारत निरयात को बस्तों की आपोईती के लिए आडर देती हैं, विस्व्यापी नेटवर्प से योगत बड़ी ब लागत में करते हैं, यहीं क्यांतार है। कम पैसे में काम करने लिए तयार होगा उसे हम रखेंगे तो उन में से एक ना एक मिली जाएगा आपको सबसे बुरी हालत आप समझ सकते हैं कि आज भी सो से डेड़ सो रोपे में मुज़तूरी कर रहे हैं लोग उनकी स्तिती आप सोची कितनी भयाना खोती हो कि अगर आप एक सहर में रह रहे हैं तो सो क्या आप 300-400 रोपे आपका डेली का ख़र चाता है इस्तिति बनी हुए है अभीवि आप देखते हैं चाल से पांसी जा रुपे में लड़के दुकान पल लगे रहते हैं बयाना किस्तिति जहां पहले कारखणने सेमकों को इस्थाई आधार पर रोजगार देते थे हैं आई भे अब आज थाई रोजगार देते हैं, ताकि सेमिकों को बर्स बर बेतन नहीं देना पड़ता है, एक तरह से आप समस्के हैं कि सरकारी की तरह होता था पहले, कि इस थाई रख देते थी तो आप समझे कि अगर किसी वैक्ति को आप महीने के लिए रखें हैं, इस थाई सेमेकों को बहुत लंबी कारिगंटों तक काम करना पड़ता है पिछले अध्याय में हमने देखा भी था कि किस तरह से महनत कराई जाती है सेमेकों से सुबह साथ साड़े साथ बुला लेते हैं बजी उस रात में आठ बजे भेशते हैं अत्यदिक मांग की ओधी में निमेत रूप से रात में भी काम करना पड़ता है मजदूरी कापी कम होती है सेमेक अपनी रोजी रोटी के लिए अत्रिक्त समय भी काम करने के विवस हो जाते हैं हाला कि वस्त निरयातकों के प्ती पितीस परदा से वगराश किये कमपोनियों को अधिक लाप कमाने में मदद मिली है परन्तु बेस्विकरन के कारण में लाप में सेमेकों को नियास अंगत हिस्सा नहीं दिया गया और एक बात आप लोगोंने और सुड़ी होगी कि नियूनतम बेतन निर्दारित किया गया है मारे देश में लेकिन आपने देखा है दिल्ली जैसे सहरों में भी अगर नियूनतम बेतन लागू नहीं हो रहा है तो बाकी देश के हिस्सों में आप देख सकते हैं कि क्या विरुस्ता हो तो एक कानून बना दिये जाते हैं इन्हें लागू करना ना लागू होना बराबर है कपड़ा सेमिक ते 35 बर सी है सुसिला ने दिल्ली में एक बस्त नेरहा तक उद्यों में एक सेमिक के रूम में कही वर्स काम किया जब वोई एक 27 अमेक की रूम में नेवट थी तो स्वास्त बीमार भविस्त नीदी आतरिक समय में कार करने के लिए दुबनी मजदूरी की हगदार थी जब 1990 की देशक के अंतिम बरसों में सुसीला की फैक्टरी बंद हो गई तो 6 माहे तक रोजगार की तलास करने के बाद अंतिम उसे अपने घर से 30 किलोमीटर दूर एक रोजगार मिना कई बरसों तक इस फैक्टरी में काम करने की बाब जुद वह एक आजिस्ताई सर्वेक है और पहली की तुला में आदे से भी कम आ रहे है वह सबताई कि सातों दिन सुभए 7 बच कर 30 बचे यानि कि सुभए 7 बचे अपने घर से निकलती है और साम 10 बचे बाबर साती आप समझ सकते हैं कितनी भायायना किस्तिती हो गेंगी एक दिन काम नहीं करने का अथ है कि उस दिन की मजदूरी नहीं मिलता उसे आप कोई अनलाब भी नहीं मिलता है जो पहले मिलता था उसके घर के समीब की फैक्टरियों को काफी आइस्थर और मिलते हैं इसलिए बेक कम बेतन भी देती है यानि कि ये भी आपका एक तरह से गलती प्रभाव देखा गया उप्यक कार परिस्थित्यां और सेमिक की कटनाğिँ represent भारत की अनेक उप्द्वीक एकाईयों और से भावं में सामान बाक थ्भी आजयादिकाल सेमिक आसंँग छित्रों में ने उजड़ीते हैं यही नहीं संग।्पी सेमिक की समान होती जाए बलता है जिसको वाई पहले उप्योग क्लती हुतिMar अब बात करते हैं ओप्रभत, प्रमाद याय'Sकरत कलते हैं कि और संबर या क्लाओन बलत नहीं है कि या निस सकार अत्म कर्ण और नकारात्मक भी आपको इभी काप कर रहे हैं तो उसमें गलतिया भी होती हैं और अच्छाईया भी होती हैं तो इसमें भी आपको अच्छाईया भी देखने हैं यानि कि सकारात्मक परिडाम भी देखने को मिले हैं तो बैस्वीकर्ण को अधिक नियाय संगत कैसे बनाया जा सकता है। नियाय संगत बैस्वीकर्ण सभी के लिए आउसर बिदान करेगा और या सुनिश्टित भी करेगा कि बैस्वीकर्ण के लाबों में सबसे सबकी बहतर हिस्सेदारी हो। सरकार इसे संबावन बनाने में मत कुंग हूई क्या निवा सकती है इसलिए नीतियों को किवल धनी और प्रभावसाली लोगों को ही नहीं बलकि देश के सभी लोगों के हितों का सरक्षन करना चाहिए। आपने सरकार द्वारा दिये जाने वाले कुछ उपायों के बारे में पढ़ा है। वह सब्ढ़ा भी कर सकती है विक्सित देशों के वर्चस के विरूदि शमान हेतों वाले विकासित देशों को मिलकर ड़ना होगा या नियापार corr ब्स Parlament दियों को मातलब है किया जी प्रश्व प्रभात करता हें सब्सक्राइब होगा किसह पार्द से कौने संगरष में मद्पून वह मिंगा निभा सकती है इस तरह से आप देखते रहते हैं न यहीं वात की जानी लास्क में स्का संगर साइन्ज क्या निकलता हम स curriculum क्या भी अधिकारिक बिदेसी निभेस और विदेस व्यापार के द्वारा संभव हो रहा है। इसे वैसे भी आप भी देखते हैं, आप भी वही काम करना पसंद करते हैं जहां आपको बेदर सुगधाय उपलंद रहती है। ठीक है? देशों के बीच उत्पादन को संगटेत करने में पुरोधोग की विसेस कर सूचना पुरोधोग की ने एक बड़ी गोमिका भी निवाई है जबकि विस्वीकाद से धनी ओ भोगता और कुसल सिक्षित और धनी उठपादक ही लावान वित हुए हमारे देश केम में भी यही पुक्रिया रही है जो धनी बैखती हैं, जिनकी आज़ देखती थी अच्छी हैं, जो सिक्षित हैं, उन्हें ही इससे लावार्वित हुई है, परन्तु बढ़ती पीति इस पद्दा ने अनेक छोटे उत्पात को उस्यमिक को प्रभावित किया है नियाय संगत बैस्वीकरण के सभी के लिए आउसर का सिजन करेगा, या भी सुनेचित करेगा कि बैस्वीकरण के लावुस में, सभी की बहतर इस्तिधारी हो सके, तो यह था आपका चोटराद्य, बैस्वीकरण ओभाती है, अड़्वस्तन, इससे समंदिते कुश्चन्स दि आप लोग एक से दो बार, अभी एक नया उभ्भोकता अधिकार कानून आया हुआ है आपका, 2019 में, उस पर भी बात करेंगे, वो पांच बार जो अधियाय आपका होगा, वो उभ्भोकता अधिकार से संबंदित है, तो देखेंगे आखिर हमारे जो भी उभ्भोकता, यान कच्छा 10 की आर्थिक विकास की समझ की नाम से, जो आपकी एकोनोमी की वुक्स है, उसी ये वारे में हम लोग बात कर रहे हैं, ये आपकी अर्थ सास्त की बुक है, इसमें अभी ही तक हम लोग 4 चेप्टर कतम कर चुके ही, आज लाष्ट चेप्टर, 5 बात चेप्टर है, उभोक्ता अधिकार, याद रखेंगे, रखेंगे कि अभी जो नया आपका उभोक्ता संरक्ष्ण अधिनियम 2019 आया हुगा है, इसके भी कुछ मत, कुण पॉइंट है, उन्हें भी हम लोग इसी में अफडेट कर लेंगे, ठीक है, और एक बात हम इसा याद रखेंगे, जो दोबारों से भी आराम से पढ़ते रहिए, तो कुछ निर्देश दिये गए है, याद रखेंगे, मुझे नहीं लगता है कि आपको सिक्चक की जरूरत पढ़ेगी इन्बुक्स को पढ़ने के लिए, क्योंकि आप अगर सेविल सर्विस भी तैयार ही कर रहे हैं, या पढ़नी होती हैं, यानि कि इसमें जो भी सब्द मिलेंगे उनका कहानी का रोप देकर पूरी वोक्स लिखी गई हैं, आपको बहुत अच्छे तरीके से समझाय गया है, बस आपको देह रखकर इन्हें पढ़ना हैं, या अर्ध है हमारे देश में बाजार की कारविधी के स संधर्म में अभोकता अधिकारों के मुद्णों पर विच्चार करता है, बाजार में आज समान इस्तितियों के बहुत से पहलू है, तथा नीमों और कानूनों को लागू करने की इस्तिति आसंतोस प्रद है, इसलिए नए अभोकताओं को बास्तविक्ता से परिचित कराने और उभोकता अंदोलन में भाग लेने ही तो, उन्हें परोसाहन करने की जरूर है, नए उभोकताओं को उभोकता की रूम में सावधान और जानकार नगरीक बनना है, यह अध्याय कुछ गटनाओं के उधारन पिस्तुत करता है, और कि कैसे वास्तिवी घीमन में कुछ नगरों को आस-पास की घेतनाओं से जोडने में समर्थ बनाएगा, हमें चात्रों को इस योग बनाना है कि बेसमजदार उभोकता की रूम में जागरोग होकर उभोकता अंदोलन की नई दिशा दें और अपने लंबे संग्रसों द्वाना, लोगों की सक्रिय भाविदारी बढ़ाएं और यह अध्याय तुम कुछ ऐसे संगटनों के वारे में भी जानकारी देता है, जो वेविन पेकार के उभोकताओं की मदद करते हैं, अध्याय के अंत में भारत में उभोकता अंदोलन की कुछ गंबीर मुद्दों को भी बताएगा, यह आपकी याद रखी, इस भोक्स में जो भी आंकडे लिए गए, नीचे यह जानकारी दे गए है, तो आपको ज़रूरी लगे तो पढ़ लें, कि किन-किन से आंकडे लिए जाते हैं, एक बात और आपको यहां बता दूँ में, अभोकता अधिकार का मतलब है कि हम लोग जो उपभोक कौन कहलाते इससे कोई फर्क नी पड़ता है, लेकिन नीचे किस बैक्ती तक किस क्वाइल्टी में पहुँच रहा है, बोग ध्यान रखा जाता है, अब दुकान मर किस क्वाइल्टी में रहा है, यह अलग बात है, लेकिन हम खरीद रहे हैं, हम खा रहे हैं, उसका उपभोक कर रहे हैं यानि कि उसका उपयोग कर रहे हैं, तो हमारी उपर क्या प्रभाव पड़ेगा, हमारी ही अधिकारों की बात की जा रहे हैं, और हमी लोगों को आपका उप्भोकता कह देते हैं, हमारी ही अधिकारों की, तो एक तुरे सामन बात याद रखे, उप्भोकता में हमी सभी लोग सामिल लाइती हैं जो अंतिम रूख से उन बस्तुओं का उपभोग करते हैं उपभोगता अधिक्यार उपभोगता न्याला की नेदेशों के नेडेओं की कुछ समाचारों की नमूने इन मामलों में लोग उपभोगता अधिकारों का परियोग करते हैं मुझे लगता है बता है आपको कि हमारे देश में अधिकतल लोग अगर कुछ मामूली से लोग कुछ गिनेशने लोग आवाज ना उठाएं तो हमारे देश के यालत बस से बस्तर हो सकती हैं आप सोचिए कि अधिकार के लिए सूचना के अधिकार के लिए और लोगपाल के लिए अन्नाह साभ ने कितनी बार भूम खड़ता किया, कितनी महिनत की, उस बैक्ती ने देश के लिए अपनी पूरा मनलब जीवन कुर्बान कर दिया, आखमस तक ने ना परिवार बसाया, ना चला नहीं रहे हैं, इस से मतलब बुरा इस्तिती क्या हो सकती है, एक तो तो तुम आंदोलन यानि कि संगर्स नहीं करना चाहते हो, और संगर्स करके अगर कोई दे दे, तो उस रास्ते पर भी नहीं चल सकते हो, इतनी बत से बत्तर इस्तिती है हमारे यहां की लोगों की, आप समझे रहें, कुछ गिने चुने लोगी अभी कुछ गरत होता है, समाज में तो वहीं चुने लोगी आवाद उटाते हैं, आप सुचिए कि एक बेक्ति अगर सरकार को हिला सकता है, तो हमारे पोर्ट के आदार पर तो सरकार चुनी जा रहे अगा, अगर हम लोग तो सकता है लेकिन वही है, मुझे क्या करना है? जाते हैं, आप लोग ट्रेंड जब भी आपने देखा होगा इस्टेशन पर पानी गर रहा हो किसी नद से तो कोई बंद करने वाला नहीं होता है, हम सब यही सोचते हैं हमें क्या मतलब है, गरने दीजिए अगर कोई बंद भी कर रहा होता, तो उसका हम लोग तालीव जाते हैं, हसते हैं उसके उपर, कि देखिए इस बेवपू को, मतलब हमारे अंदर कर्तब नाम का कुछ, कि हमारा क्या कर्तब है, उसका कोई परचित नहीं, एक जिंदा लास की तरह हम लोग चलते फलते, फलते रहते हैं, यह आपको क कीमों के विग्यापन पर सरकार को नोटिस, तो रक्षा की गारंटी नियार्थ, और भोगता की विस्त्वास पर बिदूसित पानी, बिना डॉक्टर सुरू हो गया है, एक बात आप लोग रहा है, गरीबों को मिलेगी सस्ती डाले, यह किसी ने आंदोलन ही किया हुगा, आ उनके लिए सस्ता मिले, आपने देखा है कि खाद्यान, फिर चाहे क्या हो, उसमें दाल हो, फिर चाहे आपका चावल हो, सक्कर हो, कुछ भी हो, इस तरह कि इसलिए कोटा इस तरह की सरकारी सुद्धा दी जाती है, कि इससे गरीबी बंचित नार है, समझें, उन्हें में प उतपादन कर रहे, आप लोग, उसे उतपादक कहे देती है, और भोकता मतलब हम लोग, उसे उतपादन कर रहे है, बस्तूओं एवं सेवाओं की उतपादन की रूम में, हम पहले वायडित किर्सी, उद्ध्योग या सेवा चैसे, छेत्रों में कारगर्थ हो सकते है, और भ कि किसी मतलग कोई भी उपभोग यानि कि उपवयोग की जाने वाली बस्तू अंतिम जो बस्तू है उसे आप लोग खरीद रहें और आप अपने यूज के लिए खरीद रहें तो ही आप लोग उपभोगता बन गए आप सोचिए एक दुकानदार कोई भी सामान खरीद के ला है उसे आप लोग उपभोग नहीं कह सकते हैं ठीक क्योंकि वो आपको बेंच रहें आप लोग उसे उपभोग करें उपभोगता आपके लाएंगे ठीक है और जो 2019 का आपका उपभोगता की परिवासा दी गई है सामर्चन अधिनियम आया है उसमें बहुत कुछ अपडेट होते हैं पिछली अध्याय में हमने विकास को बढ़ावा जाने के लिए जरूरी नेमों और नेयंतर्णों की जरूरत होती है इसका मत आसंगटिचित की मजदूरों की सुरक्षा के लिए उसी तरह हो सकता है जिस तरह साहुकारों द्वाला लगाये जाने वाले उच्च ब्याद दर से लोगों को बचाने के लिए नेमों और नेयंतर्णों की जरूरत होती है इसी पिकास के परियावाण की सुरक्षा मसदा बनाए गया अभी 2020 में भी बनाए गया तो परियावाण को देखकर भी आपके कई तरह की नियम कानून आते रहते हैं उधारन के लिए अनौप चारिक छित्रों के साहुकार जिनके बारे में आप पहले के अध्याय तीन में पढ़ चुके हैं करद्जार पर बंधन ड इसको वो फांस ले अपनी चाल्ब सावरिक रेट के कारएं बे उत्पादक को उत्पाद निम नदर पर बैचने के लिए मज़ूर कर सकते हैं बेसुपना जैसी महला को रेट चुकाने के लिए अपनी जवीन बैचने को वेवस कर सकते हैं इसी प्यकार आसंगरते चित्र मे काम करने वाले बहुत से लोगों कुन निम निवेतन पर कार करना पड़ता है और परिस्तितियों को जिनला पड़ता है जो निया यूचित नहीं होती है और प्राया उनकी स्वास्त के लिए हानिकारक भी होती है ऐसे सोसन को रोपने के लिए और उनकी सुरक्षा ही तो हमने नेमों एवं बीनेमों की बात की है आपने पिछला दिया देखा होगा आपने उसमें कई तरह कि आपने समस्याँ देखिए है साहुकार किसी को डिड़ देता है अगर आप सुचिए तो उसी को आपको भसल बैंचने की जरूरत पड़ती है और एक खासा मतलब ब्याद भी लेता है उसरेड़ पर तो उनी समस्याँ को रोकने के लिए आप सुचिए कि अगर हम परियावण से भी छड़चाड करते रहें बुरी तरह से प्रभात वीत करें तो एक दिन हमें आ रहे हैं सामने बड़ी समस्या हो सकती है इसे इन सभी को रोकने के लिए इन सभी वर काट्रॉल करने के लिए कुछ आपके नियम कानून भी कुछ संस्थाएं भी आपने देखी हैं कि बनाई गई हैं जिन्होंने यह सुनिश्चित करने के लिए लंबा संगर्स किया कि इन नियमों का नफालन हो बाजार में भी वो भोकताओं की सुरक्षा की नियम इबं बीनेमों की आवस्तक्ताएं होती हैं क्योंकि अकेला व भोकता प्राद स्वेम कुकम्योर इस्तिती में पाता है खरी दी गई बस तू या फिर सेवा की बारे में जब भी कोई सिखायत होती है तो विक्केता सारा उत्तादायत खरीता पर डालने का प्रयास करता है सामानता उटकी पितिक्रिया होती है कि आपने जो खरीदा हो अगर पसंद नहीं है तो और कहीं तो कहीं और जाए मानों बिक्तरी हो जाने के बाद बिक्केता कि कोई जिम्मेदारी नहीं रह जाती है उब्भोक्ता अंदुलन जिनके बारे हम आगे बात करेंगे इस इत्ती को बदलने का एक प्रयास है आप सोचे है कि किसी ने कोई भी वो बोगता यानि कि क्या भी आपने सामान खरीता माल लीजे आपने कहीं से दूद कर लिए कोई कंपणी बनाने बाली है साची ले लिए या फोई भी अमूल का ले लिए आप लो अमूल का दूद आ रहा है वो खराwać निकलता है उसमें कोई कमी पाई आती है तो क्या कहेंगे वो कि तुमने से कि खरीदा था मैंने कहा था तुमसे खरीदने के लिए यह उल्टा सीधा आप बातें ना बनाएना पड़ जाए किड़ता है यानि कि खर्दा को यानि कि जो उत्पादन कर रहा है जो बैच रहा है को उसे ये सभी बातें बहाना ना करना पड़े इसलिए नियम लाएगे आप जानते हैं कि नियमों के तरह उन पर कानूनी कारवाई भी होती है दंडे भी किया जता है और अभी 2019 का जो आया हुगा है इसमें ज्यादा कुछ महत्मों परावदान भी रखे गए हैं जिससे अगर कोई इस तरह का मतलब हिरपिर करता है तो उसे कई तरह के दंड भी दिये जाएंगे इससे क्या होगा कि आपकी जो भी आपको सुगदा मिलेगी जो भी सर्विस मिलेगी वो क्वाइल्टी वरी रहेगी और एक मतलब भरो से लाइक भी रहेगी बाजार में सोसर कई रूपों में होता है उधारण के लिए कभी-कभी ब्यापारी अनुचित ब्यापार करने लग जाते हैं जैसे दुकान दा रूचित बजन से कम बजन तौलते हैं या फिर आप ब्यापारी उन सुलकों को जोड़ देते हैं जिनका बडन पहले ना किया गया हो या फिर मिलावटी या दोस्पूर बस्तुएं बैची जाती हैं आप सोची है अगर इस तरह से आपके साथ कोई गट ना गट रहे है कि कम तौला जा रहा है या फिर आप से अच्छी क्वाइटी नहीं दे जा रही है या फिर मिलावट दे जा रहे है तो आप किसी के पास नहीं जा सकते हैं अगर आपके पास नियम कानून ना हो आपकी सरकार ना बना इस तरह की नियम कानून तो आप चुप चाप या तो घर बैट सकते हैं या दूसरी दुकान पर जा सकते हैं इसके अलाबा आप कुछ कर भी तो ही सकते हैं तो इनी सबी को रोपने के लिए आप समझेए कि आपके कानून जो भी हैं आपके अधिकारों को लाए गया कि आपके साथ कोई इस तरह की गड़वड़ी ना हो, आपको हानी ना हो, समझ रहा है, वरना आप सुचिए कि लोगपाल को ही ले लीजे, लोगपाल किसली ही लाएगा, आपकी अधिकारों को बचाने के लिए, आपके देश में मतलब आप टेक्स भरना है, पर चाहिए वो इ आपके साथ कोई मिलावट करता है, या कम तोलता है, तो आप जानते हैं कि उस पर कानूनी कारवाही होगी उससे दंडे भी मिलेगा लेकिन इसका उपयोग आप करते हैं या नहीं करते हैं आप उसे दंड दंडे के लिए रिकोर्ड लिकवाते हैं या नहीं आप उसके कलाब देसे दंड लिकम नहीं सकते हैं जिसके कंपनी बड़ी कंपनीया कर रहे हो अधिक पुझी वाले सक्ति-साली संवर्ध से चाला की पूर्वक बाजार को बेवावीत कर सकते हैं और भोक्ताओं को आकर्षित करने के लिए बेश समय समय पर मीडिया और अंडर सरोतों से गलस सूचना देते हैं उधारन के लिए एक मटनियां पिशना दावब करते हुए माता के दूसरी हमारा उत्तपाद बहतर है सरवादिक बिग्यानिक उत्तपाद के रुम में सिसूओं के लिए जैने की बच्चों के लिए दूद का पावड़ां पूरवे व्समय क्ई वरसों तक बैचा है कई बरसों के लगाता है संगर्ण के बाद कंपणी को यह सुईकार करना पड़ा कि वह जूटे दाविक करती आ रही थी इसी तरह से ग्रेट उत्पादत कंपणीयों से यह बात मनमाने के लिए उनका उत्पाद कैंसल का कारण हो सकता है नियालाय में लंभी लड़ाई लड़नी पड़ी अताहा उभोकताओं की सुरक्सा सुनिश्चित करने के लिए नियम और बीनयमों की आवस्तिता होती है आप सभी जानते हैं एक समझ आपने सुना होगा कि एक कंपणी थी मोबाईल कंपणी आपको सर्विस प्रॉबाइडर करवाथी थी कॉल करनाए इसकी एक समय देखा गया है, कि हर बैक्ति के खाते में से, यानि थार बैक्ति के अकाूंट में से, डिट-डिर रुपे काट आ गया है, एक रुपे, पचास पैसे काट आ गया है, और पूरे देर्श में यह खत ना यह खटी, उस कंपणी के इतने भी bends जलती, कि इस तरहएं की करोणों का ह sendo हो गया आप जानते हिए कि आपके देश में करोणों 125 – 30 करोड हैं अगर 85 करोड से सी ऐगर क्रोड के को भूट है तो करोड हो गया है तो इस तरह की हेर फिर हुई, किसी ने ध्यान नहीं दिया, फिर किसी बैक्ती ने एक तरह से ध्यान दिया, और जब इसका खुलासा हुए, तो मालू चला करोणों का हेर फिर हो गया, इसलिए आप देखते हैं कि अगर बटे हैं आप उभवता, तो आपके अधिकारों का कभी भी भी सुरक्षा नहीं मिल सकती आपको, समझ रहें, क्योंकि हम सोचेंगे, अरे लहने जी देड़ रोपे इस तो कटे हैं, हम ध्यान भी नहीं देते हैं, समझ रहें, तो इसलिए सेवा भी हमने अच्छी नहीं मिलेगी, और एक बात आप आपने और देखी हमेसा, आपने कोई भी सिगरेट करीते हैं, या गुटका करीते हैं, उस पर क्या लिखा रहेता है, इससे कैंसर का कारण हो सकता है, लिखा रहेता है या नहीं रखा है, अब तो आप हर चीछ पर देखते हैं, तो एक बास सोची अगर कानूनी कहरवाई ना हुई होती, और आंदूलन नही खड़े हुए होते इसके सामने, तो आप समझ सकते हैं कि इस तरह के उत्पादों पर अपने उत्पाद को कोई बदनाम कभी न करता है, आज आप देखते हैं कि सेगरेट एन भले फिर भी पी रहे हैं लोग, फिर भी गुटका खा रहे हैं, लेकिन कम से कम उस पर चेतावन मेचने की छूट नहीं देनी चाहिए, यह पूंजी बादी है, अब बात करते हैं अब बोगता अंदुलनों की, जो आपको अधिकार दिये गए हैं भी फिर चाहे 1986 का हो, फिर चाहे अभी 2019 का हो, जो भी अधिनियम आया, सरक्षण अधिनियम, यह आपके ऐसा नहीं है कि अ हम लोग बात करेंगे, अब बोगता अंदुलन का कारम अब बोगताओं की आसंतोस की कारण हुआ, क्योंकि विक्केटा कई अनुचित बेवसाहिक बेवारों में सामिल होते थे, बाजार में बोगता को 160 से बचाने के लिए कोई कानूनी ब्यावस्ता उपलब नहीं थी, आ से संतुष्ट नहीं होता था, तो सामानता उस ब्रांञ्ड उत्पाथ को खरिप्ना बंद कर देता था, या पर उस दुकान से खरीदारी करना बंद कर देता था, यह मान लिया जाता था कि अभुगता की जिम्मेदारी है, आप ब बात आप लोगा वहशचित सोचीएं सास् मैंने देखा है कई बार गाओं में क्या करते हैं कि जिसकी डेट निकल जाती है यानि कि पुरानी हो जाती है उन्हें भी गाओं को लोग देखे अनपढ़ होते हैं जालू कम रहते हैं तो वे डेट मेट कभी नहीं देखते हैं तो कई मतलब जिनकी डेट खतम हो जाती उनके बाद भी भेंशती रहते हैं, कई प्रोडेक्ट ऐसे भी रहते हैं। तो उनके अधिकारों की ये सुरक्षा के लिए ये कानून लाए गया है। आप सुची इस तरह के कानून ना होते तो वो पीते रहते, वो मीवार पढ़ते रहते, कोई मतलब देखने वाला ही नहीं होता, समझ रहे हैं। बारत में सामझी गवल की रूम में उभोक्ता अंदूलन का जनम, आनेतिक और अनुचित वेवसाय कारियों से उभोक्ताओं के हितों की रक्षा करने और प्रोसान करने की आवस्क्ता के साथ हुए हैं, अत्यदिक, खाद कमी, जमात्पुरी, कालावाजरी, खाद पर भोक्ता अदिकार से संबंदित आलेक के, आलेकों के लेकन और विदर्षनी का आयजन का करने लगी, इन्होंने सडकों, उन्होंने सडक यात्री परिवार में अथिक भीभाड और आसन दुकानों में होने वाली अनुचित कारियों पर नजर रखने के लिए वो भोक्ता जरूक हो याना फिर भी आप डरता है कि मिलावट करने सी, जमाथ पूरी करने सी, काला वाजरी करने सी, कम से कम आपको उन्हें डरतो है, उनके अंदर कि अगार कोई एक वी ब्यक्ति इस्तर के तयर सिकायद करता है तो उन्हें बहुत-बड़ा भुकतान करना पड़ेगा, और हो सकता है जेल की अबावी खाने पड़ें अगर इस तरह की नियम ना होती है तो मैं बार बार ओलाओं कि बहुत बुरी हालात होती है हमारे इंडिया की क्योंकि हमारा इंडिया अधिक्त जनसंकिया यहाँ आप देखते हैं वारत में जागरुकता का आवा हो है ठीज है ओभोकता इंटरनेशनल 1985 में सह्युक्त राष्ट ने अब भोकता सुरक्षा के लिए सहुक्त राष्ट के देसाने देशों को अपनाया यह आप भोकताों की ब्लिए यह अप भोकता इंटरनेशनल 115 से लिए देशों के 220 संस्थाओं का एक सरक्षत संस्था बन गया एक समय आप लोगों ने देखा होगा कि 1947 की इस्तिति आप अपने देश की देख लिजे हमारे यह जो भी नीचे मतलब सूथ थे या पर आप कह लिजे एक टी एसी थे जंजाती आदिवासी समझ रहे हैं जो पिछड़ावर्क के थे या पर इस तरह की जो भी जातिया होती थे उनसे बहुत बड़ी बहुत बुरी तरह से बाताव किया जाता था बेदभाव किया जाता था कोई उस समय रोपने वाला भी नहीं था अगर राजया बेदभाव करता है तो आप उसके खिलाब जा भी नहीं सकते हैं आपकी आदद थी कि आप चुप-चाप घर में बैठ च कि देखते हैं किसी के भी अधिकारों का अवलगन हो रहा है तो वहां मानव अधिकार तुरंट पहुंच जाते हैं कार करता या प्र आपका आयो और वह संग्यान लेता है उसके बाद कारवाही भी करता है तो लोग अप डरने लगें समय रहें आज से कई साल पहले या आप गया तो उनकी अंतिम संस्कार करने के लिए जगह नहीं दी जाती अभी भी आप देख रहे हैं तो आप 1947 के पहले देख सकते होंगे अभी तो कम से कम आपके पास हजार इतरह के कानूं है अगर आपके अधिकारों का हनन्न किया जा रहा है तो आप सुप्रीम को अठाई को और किसी भी कोट में आप जा सकते हैं कम से कम कानवाई तो होगी उनके उपर लेकिन जब आपके पास कोई option नहीं होगा तो आप सूचिए क्या इस्ति होती होगी मतलब एक इंसान मतलब कोई उसकी सुनने ही वाला नहीं होगा एह रहालत देख सकते हैं इन सभी प्रयासों के प कोनों पर दबाव डालने में सपल हुआ 1986 में 12 सरकात द्वारा एक बड़ा कदम उठाए गया यहां उब्भूग का सुरक्षा अधिनियम 1986 1986 कानून का बनना था जो कोप्रा की नाम से पिसंते हैं कोप्रा के बारे में आगे हम लोग विश्तार से पढ़ेंगे यहां जो आप सी ओ पी आर ए देख रहें इसका मतलब होता है कंजूमर प्रोटेक्शन एक्ट ठीक है याद रखिए आपका मतलब भूगता सरक्षन अध रहे सक्षा अधिकारैं मेरा एक स्वस्त लड़का करल के निजीच एल में टॉपफाने के लिए भरती वह के एक ए एन टी सर्जन सामान वे till crianças निकालने के लिए ऑप्रेशन किया अनुचित वे विश्तारी में दिमाह की आसावा संता की लक्षन आगे इसकी वाइशा जीव में चेकिस्ता की गलती और लापावाही के लिए उब बोगता विवाद निवारन सम्ती में पांच लाखा पांच लाक रुपे के मुआप्टी का दावा किया राज सम्ती ने यह कह कर मामला खारिज कर दिया कि सबूत परयाप नहीं है रेजी के पिता ने दिली इस्तित राष चीडिते हैं आप कहीं जाते हैं वो आपका आप यहां तक सुनाएं कि कहीं किसी की किड़नी भी निकाल दी आती है किसी करमचारियों द्वरा बेवोस करने में लाफरवाही के कारण एक-चात जिन्दगी भर के लिए अपंग हो जाता है जब हमें गोगता की रोम में बहु दिक्राइब तो हम्हें भूद हम्हें वस्तुओं के बाजारी करण और व्रेटी की खिलाब, सुरक्षेती राहने का धिक्यार होता है, क्योंकि ये जीवन और संपत्ती के लिए खतरनाग होते हैं उत्पात्कों के लिए आवसक है कि बे सुरक्षा नेमों और बीनेमों का पालन करें ऐसी बहुत सी बस्तुएं और सिवाएं जिने हम खरीदते हैं तो सुरक्षा के दिर्ष्टी से खास सावदानी की जरूरत होती है उधारन पी पेसर कुकर में एक सेप्टी बॉल होता है जो यह दी खराब हो तो बहेंकर दुर्गटना का कारण हो सकता है सेप्टी बॉल पे निर्माताओं को इसकी उच गोडवत्ता सुनिश्चित करने चालिए आपको सारोजे ने गया सरकारी कारवाहियों को देखते हुए यह सो निश्चित करना होगा कि गोडवत्ता इका पानल किया है या नहीं फर भी हमें बाजार में निमने गोडवत्ता वाले उत्पात परात होते है क्योंकि इन नेमों का प्रिवेक चक उचेतरोग से नहीं रहा होता है और उबोकता अंदोलन भी बहुत ज्यादा मजबूर नहीं होता है एक बात और आप लोगों को बता दो आप सोचिए मैं बार बार बोल रहा हूँ कि अगर अधिकार ना होते आपके बास तो आप सोचिए हमारे देश का क्या हाल होता अभी सब होने के बाद भी आप देख रहेंगे क्या हाल है हमारे यहां के उप होता है जो जो बैखती है उनका क्या हाल है और जब किसी तरह की पावंदी ना होती तो उसके बाद समझ सकते हैं कि क्या इसकती देखने को मिल सकती है फेसर कुकर उस लिए आप बलब बात के जा की जारी कि पर उसमा कम से कम जब आप देखेंते हैं फेसर कुकर का मतलब यही होता है कि सैप्टी वॉल तो उसे दबाने के लिए कॉंग्रिस का कॉंग्रिस की स्थाहना की वे थी कि जब जानते हैं आपके उसमें अंदर जो भी दाप बनता है अगर वो बाहर ना निकल पाए तो आप समझेए कि समय के बाद कोगर भी फट जाता है इस तरह की गटनाओं को रोपने के लिए यहां उधार दिया ला रहा है बाकी आप समझेए कि देखें कम से कम एक मतलब जिम्मेदारी तो आगी है बरना आप जानते हैं जो भी कोई भी उबहुता हो आप भी अगर दुकानदार है आप भी किसी भी चीज का उत्पादन कर रह हमारे उपर पावंदी रहेगी तो कम से कम हम जिम्मेदारी से तो अपना काम कर सकेंगे समझ रहे हैं आप लोग अब बस्तू और सेवाओं के बारे में आगर हम लोग जानकारी की बात करें तो जब आप कोई बस्तू खरीदेंगे तो उसके पैकेट पर कुछ खास जानकार क्योंके बारे में निर्देश, उस दवा के ब्हुत के अनपरभावों और खत्रों से समझ कारी में पराप्त कर सकते हैं JESS जब आप बस्त करीगें, तो दुलाई सम्मंधी निर्देश प्राफ्त होते हैं, आपने कभी भी कोई भी प्रोडेक्ट आप खरीते हैं, कभी अगर देखिए, आप लोग कोई भी नॉर्मल निर्माई आप खरीते हैं, घड़ी सावन भी आप खरीते हैं, तो उस पर भी मतलब पूरी जानकारी रहती हैं, लेकिन आप जानते हैं पर भी कि हमारे देश में कमी लोग इस तरह की जानकारी देखते हैं, आकर एसे नियम क्यों बनाए गए हैं, कि बस्तू बनाने वाले को ये जानकारी देनी पड़ती हैं, या ऐसलिए हैं कि उभभोकता जिन इसकी करिबताई की खराबी होने की पर सिकायट कर सकता है, मौअब पानिया प्रवस्तु बदलने की मान कर सकता है, उधरहन के लिए हम एक उत्पात करीटते हैं, और अंतिम्तिती के पहले ही खराब हो जाता है, तो हमसे बदलने के बारे में गहसेटी हैं, य Ens रवस्तु ख तो उनके खिलाब कारवाही की जा सकती है। इसी तरह से यदि कोई व्यक्ति मूल मुद्रित मूल से अधिक मूल पर बस्तु बैचता है तो कोई भी उसका विरोध और सिकायद कर सकता है। यह अधिक्तम खुद्रा मूल यानि कि MRP के द्वारा हिंगित किया हुआ होता है। वो अस्तुता उप्भोगता विक्केता से अधिक्तम खुद्रा मूल MRP से कम दाप पर बस्तु देने के लिए मूल भावी कर सकते हैं। आज सरकार पिदत विविद सेवाओं को उपयोगी बनाने के लिए सूचना पाने के अधिकार को बढ़ावा दिया जया है। सन 2005 के अक्टूबर में भारत सरकार ने एक कानून लागू किया जो RTI यानि की Right to Information यानि की सूचना पाने का अधिकार के नाम से जाना जाता है। जो अपने नाग्रेकों को सरकारी विवागों के कारकलाबों की सभी सोच रहा है पाने के अधिकारों को सुनिश्चित करता है। RTI एक्ट के पिरवाव को निम्लिकित केसों द्वारा समया जा सकता है। या कहने का मतलब देखियें, कि आप तो रोग में बार-बार ओर बोल रहा हूं की आपके ही पैसे सरकारन चला है। इत कि अगर इस कर रहे हैं तो अपना ही हमारे ही सब के पैसे से कर रहे है। हमारा हिदी का अधिकार है, कि हम जाने काहां तक पैसा खर्च किया जा रहा है, आप समझते हैं, आपके देश में भी यह रफ़े लाए हुए, पांच बिवान, तो आपको पूरा पूछने चा अधिकार है, कि आपने कितना पैसा इस पर खर्च किया हुए है, हर चीज के बारे में जाने अगर जिसका भी आपको बोग कर रहे हैं या जो आपके पैसे से बन रही है इंतजार अमरता नाम की एक इंजिनिरिंग इसनातक ने नौपनी पाने के लिए अपने सभी प्रमापत्नों को जमा करने तथा इंटर्विव देने के बाद भी एक सरकारी विवाग में कोई रेजट नहीं परात किया करमचारीयों ने भी उसके पिसनों का उत्तर देने से इंकार कर दिया तब उसने एक्ट का प्रेव करती हुई एक प्रात्ना पत्त दिया और यह कहा कि ये कोचित समय तक पाद्याम की जानकारी पाना उसका अधिकार था जिससे हुए अपने विर्स की यूजना बना सकती है उसको ना केबल रिजट की कोश्टा में देरी के कारण हो कि बारे में सूचित किया गया बलको उसको नियुक्ति के लिए बुलाने का पत्त मिला क्योंकि उसने इंटर्विव अच्छा दिया था एक बात और मैं बताता हूँ अपने ही मतलब जिन्दगी में मेरी मतलब इस तरह कि मैंने भी किया हुए सूचना के अधिकार का यह भी मतलब होता है कि अगर आपको समय पर सूचना नहीं दे जाए तो इसके इवज में आपको मुआपजा भी मिलेगा अभी कुछी दिर पहले आपने देखा होगा कि एक दो जोती है आपके बुंदिर कंड में लोग जाना मनाते हैं ऐसे तो किसी मंदिर पर हर साल मेरे यहां एक मतलब बोच करवाया जाता है बहुत बड़ा मतलब अच्छी तरीके से तो मैंने देखा पांचे महिला है वहां बोड़ी मतलब उनकी उमर बहुत गड़ चुकी महत बढ़ चुकी मतलब इस्तिती चलने लाइक भी नहीं तो बहुत पैसे मांग रही थी तो मतलब मुझे लगा पूचना चाहिए तो मैंने पूचा तो बोली कि मेरे पास ऐसी पैंसन या इस तरह की विद्धास रम जाली कोई भी सुगधा नहीं है खाने के लिए कोई भी मुझे विवस्ता नहीं होती है तो मैंने उसके बाद वहां RTA डाली सुचना के अधिकार किता है उस तरबन से पूचा कि आखिर तुम्हारे या कितने लोगों को मतलब इद्धास हम दी जा रही कि जो पैंसन है या पर जो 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 बिद्भाएं हैं उसके बाद जावरोगों कितना दिया जा रहा है तो मुझे पता चला कि वहां गाउं में इस तरह की कोई सुचा नहीं है पता है आद लो फर उसके बाद जावरूख हुए हो लो और मतलब तब उन्होंने हरकत में आकर काम करना सुरूं किया इसी तरह आपने देखा कि आप रहा है तो मैंने वहां भी डाला उसके बाद मेरे पास कोई लाता है और बोलता है तुम्हें क्या चाहिए तुम्हें करो तुम्हें जो चाहिए ले लेना तो आप समझ सकते हैं की विच्ट आचार तो है कहीं लिख और या तो आप दव जाओ या मतलब आप अगर पैसे दे रहा है तो चुप-चाप बेट जाओ उनका सोचन हो नहीं दीजे समझ रहे हैं तो उसके बाद मैंने देखा कि कापी हद तब उस वहाँ बदलाओ भी देखने को मिला और जो मैला है थी उस तरह की कोई टेंसन वाली बात नहीं है देखी याद कितने दिन जी होगे आप अगर मुर्दा बनके जिन्दा लास बनके खड़े हुए और हां में हां मिला रहे हो तो कितने दिन 200 साल जी होगे कोई याद नहीं रखेगा गलत हो रहा है कहीं तो आवाज ठाईए क्या बिगड़ता है हमारा कम से कम अगर हमारी वज़े से दूसरों को खुशिया मिल रही है तो ठीक मिलने दीजिए ना तो यह हल है इसका उप्यूग करते रही है समय समय पर आप लो अब बात करते हैं चैन की अधिकार का उप्पोल लेगा पैसे लोटाई रहा है अंसारी नगर के अभी रामी नामा की एक चातरा ने दिल्ली में विसाओई पाठक्रम में पढ़ने के लिए एक छेतरिये कोचिंग सास्थान के दो वरस ये पाठक्रम में नम? पाटकरम में भाग लेने की समय पूरे दो वर्स के दिन के लिए करीब आपके 61,020 रुपे जमा किये लेकिन उसने यह पाया कि पढ़ाई का इस तरवाण ठीक नहीं है इसलिए उसने साल के अंत में पाटकरम को छोड़ दिया नेका निश्चे किया जब उसने एक साल का पैसा अधिकार है संस्थानों में पुना राजयोग भोगता आयो में अपील की राजयोग भोगता आयो उन्हें जिलाने अले की अनिश्देश को सुरक्षित रहते हुए आंगे संस्थानों को बेकार की अपील करने के लिए 25,000 का दंड लगा है उसने संस्था को 7,000 रुपे मॉ अधिकार का जितना जानद से जानदा प्रयोग करिए बहुत बड़ा मजा भी आता है इसमें समझ रहें आप लिए आपका सरपन जी अपकर सेकेटरी अगर धमंग है तू बचके रहना क्योंपि वह आपसे बदला भी रह सकता है हम इस गड़ना से क्या समझते हैं किसी भी वोगता को जो की किसी सेवा को प्राप्त करनता है या चाहे हो किसी की किसी भी आयू या लेंग का हो और किसी भी तरह की सेवा प्राप्त करता हो वसको सेवा प्राप्त करते हुए हमेशा चुनने का अधिकार होगा माल लीजे आप एक दंत मंजन खरीदना चाहते हैं और दुकानदार कहता है कि वैकेबल दंत मंजन तभी मैठेगा जब आप दंत मंजन के साथ एक ब्रस भी खरीदें अगर आप ब्रस खरने के इक्चुप नहीं है तब आपके चुणने की अधिकार का उलगन हुआ है ठीक इसी तरह कभी-कभी जब आप नया गैस कनेक्शन लेते हैं तो गैस डीलर उसके साथ एक चूला भी लेने के लिए दबाव डालता है इस पेकार कई बार हम कई बार हम क्या करते हैं कि उसे खरीद भी लेते हैं उन बस तुम को खरीदने के लिए दबाव डाला जाता है जिनको खरीदने के हमारी इच्छा बिल्कुल भी नहीं होती है तब आपके पास चुनाव के लिए कोई बिल्कल नहीं होता है इस तरह के आप भी कई बात देखते हैं और याद रखे चुनने का अदिकार यह मतलब है कि अगर आपके साथ इस तरह का कोई भेदभाव हो रहा है जब अजस्ती हो रही है तो आपको देखे एक आप यार तो करवानी होगी अब आप सुचे हैं आपके घर में बैठकर आपको बगता का फूब जो भी सनक्षन मिले हुए हैं जो अधिकार मिले हुए हो बो मिल जाया है यह संभव नहीं है हमारे देश में अभी भी तो आपको जाना तो होगा पता है मैं ऐसे एक वकील को जानता हूँ जो अपनी जिन्दगी में इसी तरह के केस लड़ेते थे अगर उनकी साथ कभी भी केस तरह का हो रहा है इस तरह की मामले आगे वो उस दुकांदर को कोट मेंगे सीट देते थी उनका पूरा खर्च मैंने देखा रहे कि जिन्दगी वह वी जिन्दगी जीते थी और पूरा खर्च इसी तरह के मामलों से अपना निकालते थी इसमें अच्छा पाइदा भी रहता है काफियत तर इस तरह ये कुष्टन से ने देखते रही है हमेसा इन उभोकताओं को नियाय पाने के लिए कहां जाना चाहिए आखिर इनके साथ अगर इस तरह की विद्भाव होते हैं तो आने आखिर इनने जाना कहां चाहिए रैजी गटित होती रहती है इस स्तिती में इन उभोकताओं को नियाय पाने के लिए कहां जाना चाहिए अगर आपके साथ इस तरह ही गटना गटित होती है तो आपको आखिर जाना किसके पास चाहिए उभोकताओं को अनुचित सौदेवाजी और सोशन के विरू छती पूर्थी निवारन का अधिकार है यदि एक भोकता को गोई चती पहुंच जाई जाती है तो चती की मातरा के आधार को उसी चती पूर्थी पाने का अधिकार है इसका आपको पूरा करने के लिए एक आसमान और प्रभावी जन परणाली बनानी की आप सकता है और भोकता उपयोगत ओवोगता केंद की सम्मोक अपनी सिकायद राज करा सकता है सुआम किसी बकील के साथ अधवा वकील को की सेवा भी ले सकता है और नहीं भी वो अपने आप भी जा सकता है आप जाने के लिए एक चुक होंगे कि कैसे एक पीड़बेक ती अपनी चतिपूर्थी द्वारा चतिपूर्थी पराप्त करता है अब हम स्री पेकास के मामले को लेते हैं इन्होंने अपनी बेटी की साधी के लिए अपने गाउं गाउं एक मनी ओर्डर बिजा उनकी बेटी को जब इन पैसों की जरूरत थी तब पैसे नहीं पराप्त हुए यहां तक की माहिनों बाद भी नहीं पहुँचे पेकास ने नहीं दिल्डी की एक जिलाइस्तर के उभोगता दालत में मुकदमा दर्श किया उन्होंने जो कदम उठाए हैं वे सभी विस्तार से नीची दिये जा रहे हैं इसको देखिए अपनी बेटी के लिए पेकास मनी ओर्डर भेजने पोस्ट ओफिस जाता है दूसरी पेकास को यह पता चलता है कि रुपे उसकी बेटी को नहीं मिले है तीसरी गर्टना पेकास ने पोस्ट ओफिस में वनी ओर्डर कि बारे में पूश्टाच की पोस्ट ओफिस द्वारा पेकास के पिसनों का संतोष जिनक जवाब नहीं दिया गया पेकास चित्री और भोकता संदक्चर परिस्याद में सला लेने जाते हैं पेकास जब एक नजडिकी ओभोकता अदालत में मुकदमा दर्ज करने जाते हैं और अदालत के ओपिस से रजिस्टेसर भाम लेते हैं अदालत दूसरे पक्च को नोटिस बेशती है बे अदालत में मुकदमे पर स्वहिम बहस करते हैं अधालत कि जद दस्तावेजियों का सत्यापन करते हैं और पीड़ित पक्ष दूसरे पक्ष दोनों की दिलिल सुनते हैं जद अधालत का फैसला सुनाते हैं यह आपका फैसला है एक बार आप लोग ने एकसर इस तरह की चीज़ें देखी होगी कि आप बैंक में जाते हैं कोई भी नेता हो आप लोग कभी उससे इतना भी ही बोल दीजिए कि आप लिखके दे दीजिए कि मेरा काम आप नहीं कर सकते हैं या बैंक में आप जा रहे हैं आपका अकाउंट नहीं खुला जा रहा है तो आप सामने अगर आप में हिम्मत है तो आप इतना ही बोल दीजि कि आप इस पर लिख दीजे कि मैं आपका अकाउंट नहीं खोलूगा और इसके विना तो उसमें इतनी हिम्मत नहीं होगी ति वह अपना जिलास तरह का या पिर कोई भी अधिकारी हो आप इस तरह का कभी अजमा के देखिए बस आपके अंदर में बता रहा हूं कि थोड़ी जिग्यासा होने चाहिए और समझ रहें हैं बारत में उभोकता आंदोलन ने बिविन संगठनों की निर्माड में पहल किये जिनने सावनता उभोकता अदालत या फिर उभोकता संगठन परिशत की नाम से भी हम लोग जानते हैं ये उब्होगताओं को मारूप दर्शन करती हैं, कैसे उब्होगता अदालत में मुकद्मा दर्श कराएं, बहुत से आउसरों पर ये उब्होगता अदालत में विसेस, ब्यक्ति विसेस का पितिने दिद्ध भी करते हैं, ये स्वायम से भी संगठन जन्ता में जागरूपता पैदा करने के लिए सरकाल से दिये सहयो भी प्राप्त करते हैं यदि आप एक आवासी एक आलोनी में रहते हैं तो आपने निवासी कल्यार संग का नाम पट अवस्य देखा हो यदि उनके किसी सदस के साथ कोई अंचित वेवसाय कारवाई होती है तो उनके तरफ से संस्था मामले को देखती है कोपरा के अंतरगत और भोगता वैवादों की निप्टारे के लिए जिला राज और राश्टी स्थर पर एक त्री स्थरी नियायकतंत की स्थापना किया गया है जिला स्थर पर नियालाय जिसे हम लोग जिला केंद भी कहते है 20 लाग रुपे तक के दावों से संबंदित मुकदमों पर विचार करता है राज इस्थरी ये अदलालत जिसे राज जायो कहते है ये आपका 20 लाग से 1 करोड रुपे तक और राश्टी स्थर की जो अदलते हैं 1 करोड रुपे से उपर की दावेदारी से संबंदित मुकदमों को देखती है यदि कोई मुकदमा जिला स्थर के नियालाय में खारिज कर दिया जाता है तो उभोकता राश्टी स्थर के नियालाय में भी अपील कर सकता है यह उसी तरह आपने दिखा होगा कि जब आप पर कोई केस हो और आपकी जमानत अगर पहले आप लोग निचले कोट में जाते हैं हो भी आपकी रद कर देता है आप हाई कोट में जाते हैं हाई कोट रद कर देता है तो आप सुप्रिकोट जाते हैं तो यही रहता है अगर आपका निचले का कोई तंत खारिज कर देता है तो आप राज्यायों में जा सकते हैं या फिर राज्यायों अगर इसे खारिज कर तो आप इसके लिए राष्टी इस्तन की नियाले में भी अपील कर सकते हैं इस प्रेकार अधिनियम ने उभ्भोक्ता के रूम में उभ्भोक्ता नियाले में पिती निदित्ति का अधिकार देकर हमें समर्थ बनाया है यानि कि सक्तिसाली बनाया है जागरूपता उभ्भोक् कि रूप में अपने अधिकारों के पिती सचेत होगे तब हम अच्छे और बोईप में फरक करने तथा स्रिष्ट चुनाव करने में सक्चम होगे एक जागरू को गोगता बनने के लिए निपोड़ता और ग्यान प्राप्त करने की जरुवरत होती है हम हम अपने अधिकारों के पिती सचेत कैसे हो नेमलिकित पेस्ट के बिग्यापन को देख कर आप क्या सूँचते हैं कोपरा अधिनियम ने केंद और राज सरकारों में बखता मामली के invite को इस्थाबित करने में मुक्क भूंक्या भी अधा किया आप जो भी विग्यापन देख चुके हैं वह है एक उधारन ने जिनके द्वारा सरकार कानूनी पेकरिया के बारे में नांगरेकों को आउगत कराती है जिसका विप्रेयोग कर सके हैं आपके आपने टेलीविजन चैनलों पर भी ऐसे बिग्यापन आवस्त देखे होंगी हमारे गांदी बात करते हैं ISI और एग मार्क ये भी आप देखते रहते हैं अक्सर विविन वस्तु हैं करीदते समय आपने आउरन पर लिखे अक्षरों ISI या फिर एग मार्क या फिर हॉ लोगों को अवस्त देखा होगा जब भोगता कोई वस्तु या फिर सेवा खरीटता है तो ये सब्द चिन लोगों और प्रमाड़क चिन उन्हें अच्छी गुर्वत्तन से उन्हें चित कराने में मदद करते हैं ऐसे संगठान जो अनुवीक्छा ने लिखिया फिर प्रमा तो उसका लोगों लगा रहता है कि कहीं कोई नकली इसका कॉपी बना कर ना बहचने लगी इसलिए आप ADDAS का खरीते हैं जूदा तो उस पर भी आप देखते हैं और भी बहतर क्वालिटी का जो भी आप खरीते हैं उसका लोगों लगा रहता है आप फौन भी करीते हैं तो उस पर भी आप देखते हैं कि यह लोगों कम से कम लगा रहता है ठीक है? यानि कि एक तरह से धब्बा है उस कंपने का थक्का आप कह सकते हैं कि उस कंपनी ने कॉपिराइट का उसे अधिकान लाग गए एक तरह से या कि पी एक संगटन बहुत से उत्पादों के लिए गोडवत्ता कमांदन बिक्सित करते हैं लेकिन सभी उत्पादकों का इन मांदन्नों का पालन करना जरूरी नहीं होता है फिर भी कुछ उत्पादों उत्पाद जो उप्भोकता की सुरक्षा और स्वास्त को प्रवावित करते हैं या फिर जिनका उप्यूप बड़े प्रमाने पर होता है जैसे के एलपी की सिलेंडर्स खाद रंग या उसमें पेउट सामगरी सेमेंट बोतल बन पेजल आदी इनके उत्पादन के लिए अनिबार होता है कि उत्पादन इन संगटनों से प्रवारबत प्राप्त करें अन्यमी देखते रहिए चलसे अब बात करते हैं हम लोग उभोकता अंदुलन को आगे बढ़ाने के संबंद में 24 दिसंबर को भारत में राष्टी उभोकता दिवस के रूम में मनाया जाता है 24 दिसंबर को जो राष्टी उभोकता दिवस मनाया जाता है इसी ही मनाया जाता है कि हमारी हमें अपने अधिकारों से जागरूपत हुआ हम इसके भी थी और भोगता जो भी रह रहे हैं जो भी उभोगता है वो जागरूपत हुए 1986 में इसी देन यानि की 24 दिसंबर को भारतिय संसंद ने उभोगता सरक्षा रदीनियम पारित किया और भारत उन देसाँ में से एक है जहां अभोगता समदी समस्याओं की नेवारन के लिए विशिष्ट नैलाय है यानि किसके लिए स्पेसल नैलाय भी बनाये गया बारत में उबोक्ता अंदूलन सी संगटित संभूँ की व्याक्या उनकी कारविधियों के मामले बने कुछ तरक्की की है आध्यस में सासों से अधिक उबोक्ता संगटने जिन में से केवल 20-25 ही अपने कारियों के लिए पूर संगटित और मानिता प्राप्त है प्रवी उबोक्ता निवारन पिक्तिरिया जटिल खर्चिली और समय साथ साबित हो रही है कई बार उबोक्ताओं को बकीलों का साहरा लेना पड़ता है ए मुकद में अदालती कारवाहियों में सामिल होने और आगे बढ़ने काफी आधी में काफी समय लेते है एसी इस्तिति में परवारपत जोटाना आसान नहीं होता है इसके अलावा वाजार मेडिकांज खरीदारिया छोटे फुटकर दुकानों से होती है आप समझे आप लोग अगर 20 रुपे की भी कोई वस्तु खरीद रहें तो आप तब भी रसीद मांग सकते हैं और और रर्फी याजन झाल जेग new गणोनाके लेकिन अधीक्तर आप लोगं देखते हैं हमारे वारत में इस तरह कोई शुब्धा नहीं रहती है आप दुकामदार के पास जाते हैं वह भी कभी रसीद नहीं देता है तो यह तरह से आप समझ सकते हैं उम्हेद इतना जानताम कि हमारे आगर इस सरकारी संगटन, साहिकारी संगटन ना बनाये जाते आपकी अधिकारों के लड़ने के लिए तो हमारे देश का और बुरी स्थित ही हो सकती थी आप देखते हैं मजदूरों का एक संगठन होता है, किसानों का भी संगठन होता है समय समय पर वो लोग काम करते रहते हैं, आंदोलन करते रहते हैं इसलिए काफी हद तक इन सेवाओं में मतलब सुधार होता रहता है आपका दो स्विप्त उत्पादों से पीडित उभोकताओं की चतीपूर्ती के मुद्दे पर मौजूदा कानूं भी बहुत इसपश्ट नहीं है कोपरा के दिनियम की 25 बर्स बाद भी बारत में उभोकता ग्यान बहुत देरे देरे फैल आ है सेमकों के एतों की रक्षा के लिए कानूनों की लावू होने के बाप जूद खास्तों सिर्थ आसंगित चेत्र में एक कमजोर है इस पकार बाजारों की कारण करने के लिए नेमों और बी नेमों का पुरा पालन नहीं होता है पिर भी वो भोकता वो भोकताओं को अपनी भूमिया और अपने मयात की समझने की जरूद थे या अकसर कहा जाता है कि वो भोकताओं की सक्क्रिय वाग्यदारी सही और भोकता अंदोलन प्रभावी हो सकता है इसके लिए स्वेक्षिक प्रयास और सक्की सान्यदारी से एक संगर्स की ज़रुएत पड़ती है याद रुखिए अगर आप लोग अलग-अलग हैं एक वोई कहानी हमें द्याद आती है जब 20 तरह की बात होती है कि एक बाप की चार बेटे दिपांच उसने मतलब सबको अलग-अलग लकडी दी तो समने तोड़ दी उसके बाद उसने बंदल बना की दिया तो किसी भी बेटे ने नहीं तोड़ पाया तो उसका समझाने का इतना मतलब था कि अगर आप अलग-अलग रहते हैं तो आपके अधिकारों को आप आराम से हनन हो सकता है आप अगर एक संकट्र में रहते हैं और एक साथ जाते हैं तो पेसर भी डालना जाता है सरकार को और आपकी बातें भी मानी जाती है अगर आप ली सोचिए कि अके लिए आप जाईए कहीं धर्णा पितलसन कीजिए कोई आपकी बात नहीं सुनेगा वहीं अगर दस-पचास जार लोग एकट्टे हो जाते हैं तो सरकार हेल जाती है समझ में है यह भी आपके questions है यहने भी देखते ही और एक बात तो याद रखी आप बच्टा है आपका जो 2019 में आया हुआ है उसे भी आप लोग सुन दीजे इसमें आपका एक तो जो परिभासा भी दी गई है जो बिल आया हुआ है इसमें भी ब्हुक्ता की परिवासा लाइखक जो अपने के लिए कोई बस्तू क्रेνता या शिवा प्राप्त करता है इसमें भी व्हअब बेकती सानल नहीं है जो बबारा बेंचणने के लिए किसी बस्तू کو हांसिल करता है या commercial उद्देश के लिए किसी बस्तु या सिवा को प्राक्त करता है इसमें electronic तरीके टेली सॉपिंग, multi-level marketing या पर सीधे खरीद के जरीए किया जाने वाला सभी तरह का offline और online lending भी सामिल है कहने का सीधा सा मतलब है कि इसमें बोगों को सामिल नहीं किया गया है जो एक बस्तु को खरीद रहे हैं दूसरे को बेंचने के लिए यानि कि ब्यापार करने के लिए एक तरह से दुकानदार को ले सकते हैं ओभोगता की परिवास हमें दुकानदारों को कभी नहीं रखा गया है याद रखिए, क्योंकि वो एक बस्तू को लेते हैं, दूसरे को बेंच देते हैं, लाव कमाने के लिए वो काम करते हैं इस तरह के अगर हम लोग जो भी विदेयक अभी आया है, इसका अगर लाग की बता है, लाश्ट में हम लोग कि उभोपताओं के इससे क्या-क्या लाव होगे तो बरतमार में से कैतों के निवार इन के लिए उभोपता के पास एक ही विकल्प था जिसमें अधिक समय लगता था, के अंधरिय उभोपता संरक्षिन प्राधिकन के मात्यम से विदेयक में तुरित ने आया की विवस्ता की गई जो अभी आपका 2019 में आया हुआ है इसमें तुरित ने आया यानि की बहुत जल्दी आपके फैसले का निक्टारा होगा आपका जो भी समस्या हुई जो आपके भ्रामक बिग्यापन देखते हैं आप लोग चलते रहते हैं इनके कारण उभोगता में अगर भ्रम की इस्तिति बंदनी रहती है तता उत्पादों में मिलावट के कारण उनके स्वास्त पर पितिकूल प्रभाव पढ़ता है यानि कि उनके स्वास्त पर कोई खराब प्रभाव पढ़ता है तो ब्रामक, बिग्यापन और मिलावट के लिए कटोर सजाथा प्रावदान भी रखा लिए जिससे ताकि इस तरह की मावलों में कमी है अगर इस तरह के कोई भी ब्रामक, बिग्यापन चलते हैं उसके आपके स्वास्त पर कोई प्रभाव पढ़ता है नकारात्मक तो इसमें जो भी चला रहे हूँगे उनके खिलाब एक मतलब कटोर प्रावदान मर रखा लखा गया दोस्पूर उत्वादों या सेवाओं को रोकने के लिए निर्माता हूँ के लिए जिम्मेदार होगा तो आप सोचे कि अगर कोई दुकान्दार जा रहा है कहीं से दूद ले रहा है तो वह भी चौक एगर कि वहां ही चो रावदार कर रहे है तो वह भी सबकुछ जाने कर दोढigी या नहीए यानि कि स्ताधारन टिक्टिया बनाईगी आपकी आयूत तक पहुचने की वालत मारुक बोगता बाजार के मुद्धों आपके लाव है बाकी आप लोग याद रखिए जो भी करेंट टॉपिक होते हैं उन पर हम लोग बात करते रहते हैं उन्हें जाकर वहां से देख लें ठीक है पूरा आपका बित्ताज से बताएगा यह जब भी अधिनियम बन जाएगा तब हम लोग एक बार फिस्ते से देख लेंगे इसलिए तो कहा जाता है आप से कि आप तो करेंट से जोड़े रही है ठीक है सभी प्रड़ी अब आपकी टेलिए आप पंडलीवें वहां से डाउनलोड करकी इन्हें पड़ते रही है जो भी आपको दिया रहा है तो यहां जाके आपकी जो कप्छा दस्वी की आर और अभी तक आपकी कप्छा चटवी से लेकर कप्छा दस्वी तक की कप्छा नोवी तक की तो सभी बूक्स कंप्लेट हो mins दस्वी की वितीन वोगतलेक्ष कंप्लेट हो चुकी है लोकतन तट्रेक राजन अन्टी सेगर देगी शम्काली महारा सेगर आतियो विझास की सम अब आगे हम लोग बात करेंगे भारत और समकानी इन्विस से, सेकेंड के नाम से वह आपकी बुक्स है, उसके बारे में हम लोग विज्दात से पढ़ेंगे